हेलो गुद मॉर्निंग हम के तेहरियों जो सी एंस चूट की बुक्लेट है थाटी के तेहरियों की उसकी रिवीजन प्लस कुछ एडिशनल के तेहरियों नुक्टरम सुला उनका रेवीजन च्च करने जा रही है इसकी हम ने दो रिवेजन स्टाट करने जारिए इसकी हमने दो किरा रहे हैं यह रिवीजन इस क्लास को YouTube पे अपलोड कर रहे हैं नीचे आपको link में मिल जाए ठीक है यह 30 case scenario हमने 5 घंटे में 5 घंटे में cover करा रखी है आपको तो मतलब एक case scenario में around 10 10 मिनाट के आसपास लगा या उससे थोड़ा कम लगा फिर इसके लब जो एडिशनल के सेनर्यों 10 और फिर आटिपी में 22 नवंबर 22 में 23 नवंबर 23 में 24 के दो हैं तो यह टोटल मिलाकर होगे 16 तो यह 16 case scenario यह भी फिर हमने आपको around 3 hours में करा रहे हैं ठीक है तो इसकी दो classes रिवीजन आईए स्टार्ट करते हैं मस तरीके से हलो गुड मॉर्निंग हाजी हम करने जा रहे हैं रिवीजन के सेनर्यों बेस एम सिक्यू सीए फॉइनल इंडारेक्ट टेक्स के लिए पर अपने website पर आपको अपना registration number डालना है डेट बर्ट डालना है फिर अब login करके देख सकते हैं कौन से mcq और कौन से case scenario आपके पर applicable हैं इंस्ट्यूट वही पुराने वाले amendment के साथ update करके डाल रहा है तो हम मानते हैं कि जब वो complete कर लेगा तब वो यही case scenario ही डालेगा तो हम दो revision class लगा रहे हैं case scenario based m से क्यूंकि इसमें एक piece case scenario जो एक file दी थी थी इंस्ट्यूट ने उसकी class लगा रहे हैं May 24 अटेम्ट के लिए दूसरा 10 additional case scenarios जो पहले कभी डाले थे अब इंस्ट्यूट ने हटा रहे हैं लेकिन अच्छे है उसमें कुछ case scenario based m से क्यूंकि प्लस प्लस लब होता है एक बर मैं दिखा दू जैसे हमारा पहला case scenario यह RTP November 21 का है इसमें पहले कुछ seven points दे रहे हैं और फिर इसके नीचे हमने चार्ड दिया यह चार्ड इंस्ट्यूट नहीं देता इसके बाद यह पांच यह चार कुछ एमसी क्यों पूछ रखे होती है आपके पास चार ओप्शन होती है उनमें से एक सेलेक्ट करना होता है answer एंसा होता है आपके पास case scenario based m से क्यों अब इसमें वह क्या-क्या पूछता है एक थोड़ा सा मैं idea दे दूं आपको अपको ध्यान से month आपका mind बिल्कुल fresh होना चीए मन्त और डेट को आपको ध्यान से पढ़ना है ऐसा हो सकता वो कुछ जुलाई मन्त की डिटेल दे कुछ अगस्त मन्त के लिए पूछ दे कि बताओ ITC कितना बनता है तो अब इसमें कोई अगस्त महीने का credit होगा तो नहीं लेता है यह ध्यान रखना है अब अगस्त महीने व बढ़ना आए टी थी माइनस करके कि नेट पूछ आए और कभी कभी नेट जीस्ती ना पूछ के वेल्य ओ आउट्वर्ड की टेक्तिमल सप्लाई पूछ लेगा तो आपको ध्यान से पढ़ना गयल्यू पुछ ए कि जी एस्ट पूछ आए या फिर यह दिखो नेट जीस्त चीर के लिए करेंगे का और क्या घ्यान से पर ना सुख में घ्राजार वाला आपको टेक्स को करना कश में करना में जो ले तो आपको question को बड़े ध्यान से पढ़ना होगा अच्छा फिर इतके बाद में अगर किसी question में प्रीवेसर के टर्णवर मिल जाए तो आप देखना वो registration limit से ज्यादा है या कम है registration limit से ज्यादा है तो हमें से बोलते हैं बड़ी बिजन सर्विस का point आप पूछा होगा अगर चोटी बिजन सर्विस तो माफ होगा तो आपको यह देखना अच्छा रिवर्स चार्ज के यह कुछ स्पेसिफिक वांट लीगल सर्विस का security का गोवर्मेंट या एले ने security या रेंटिंग की सर्विस दी या रेंटिंग और मोटर वहिकल है sponsorship की सर्विस है जीटिया वाली है रिकावरी है यह वाले point आपको पहले से पता होने चाहिए पुछता है इतने के बाद हम चलते हैं आगे जो case scenario based mcq है इसके लिए आठ पॉइंट को बाद में पढ़ना पहले आप क्या कर ले इसके लिए जो mcq पूछे हुआ है उनको पढ़ लो उससे एक idea लग जाएगा कि हमें पढ़ना कहते है जैसे पहला इसमें पूछा taxable value of supply जी एसके नहीं पूछा और वो कह रहे है परचेद करिया जो हमने ऐसा तारा सुसेट्स में कौन सी commodity x की हम कई commodity में deal करते होंगे सिरफ commodity x के लिए हमने जो परचेद value हुआ हूँ पूछी है क्या निकलेगी जुलाई महीने के लिए जुलाई महीने के लिए जुलाई महीने क फिर इसके बाद time of supply कुछा है AI based platform का फिर इसके बाद net gst payable in cash मतब forward charge वाला भी reverse charge वाला भी जो cash लेजल से pay करना है वो हमें देखना है यहांबर इसका मैं meaning अभी बताता हूँ क्या है और अगस अगस महीने के लिए बता रहा है और पांचवाँ ITC कुछ हुआ है जुलाई म कोई credit होगा तो इसमें मत लेना ओके तो इतने points के बाद अब मैं आपको करूंगा मैं हर case scenario का जैसे हम पहला कर रहे हैं तो मैं इसके जो specific points के मैं short में revise करा देता हूँ कि क्या इसमें चीज़े पूछी जाने वाली है जैसे gst payable in cash पूछा थाना net net तो कैसे निकालेंगे हम forward इसमें से ITC minus करेंगे हमरा पूरवर्चारज वाला cash वाला जो लेजर से pay करना होगा है अब रिवर्चारज वाला टेक्स लिखेंगे यह तो cash लेजर से ही जाता है इन दोनों को add करके बता देंगे कि यह हमारा total cash लेजर से pay करना बनता है हलाकि हमारे question में जो हम करेंगे सिर यह तो आपको ध्यानी होगा reverse cash लेजर से pay करते हैं और आप credit भी लेजिते हैं तो यह ध्यान लगना है फिर इसके बाद जो इसमें चीज़े यूज होने वाली है OIDAR सर्विस इसका एक means part होता means part की दो शर्ते जो internet के माध्यम से या IT inclusion technology के माध्यम से दी जारी है plus इसके बिन यह IT के बिना यह देना संभव नहीं है यह वाली सर्विस वह OIDAR सर्विस है इसके लबाद जो include part है यहाँ पर ABCD डिदी गेम खिले हो online यह ऐसे हमने याद किया था अब यह A4, B4, C4, D4 यह क्या था यह ऐसा हमने किया था अब इसमें ध्यान रखना क्या मूवी देख रहे हो, music देख रहे हो, download कर रहे हो, software आप download कर रहे हो किसी website से OIDAR सर्विस के इस पार्ट में आता है जो जो use होंगे आगे आने वाले questions में सारा एक ताज बता देता हूँ इसमें तो एक software आप आजाएगा, इसके लावा कोई और question में cloud service जैसे हम से कुछ बच्चे गूगल ट्राइव वाली classes ले रखा है 15GB तो free हो तो उसके बाद भी अगर हमें उसमें upload करनी है कुछ classes data उसमें तो हम उसके लिए cloud service यह गूगल ट्राइव वाली सर्विस ले रखी है कि उसको कोई misuse ना कर पाए मैं इसका कभी वी access भी करता हूं तो digital data को store करना तो कुछ companies है यह provide करते हैं सर्विस यह से पी cloud, IBM अच्ट्रा, online gaming यह की OIDAR service है, digital content को आप online आप देख सकते हैं movie, television show को, यह OIDAR service है, internet पे जो advertisement हो रही है, यह OIDAR service है, अब इसकी खास बात सुनू यह OIDAR service आपने इंडिया वाले बंदे से लिए supplier थे, तो forward charge है, अगर आपने foreign country का supplier जहने Netflix, supplier है Australia, यह USA में है, ठीक है, recipient है, CS student, India, यह NTOR है अगर, तो supplier है बहार, इस Netflix ने अपनी website पर यह क्या upload करका है, movie और TV show, इसे बोलते है, digital content को upload करका है, आप इसका subscription लेके आप इसको द database को access या retrieve कर रहे है online, तो इसे हम बोलते हैं, यह है हमारी OIDAR service, अब supplier है बहार, recipient है इंडिया में, तो यह कौन से service होगी, import of service होगी, import of service है, वैसे तो reverse charge होता है, लेकिन यह NTOR, मतलब जो DSC में registered नहीं है, यह definition amend होई है, OIDAR की definition amend होई है, तो मैं amended बताई है आपको, तो यह NTOR मतलब जो unregistered बंदा यह service ले रहा है, ऐसे तो इंडिया में कई सारे बंद्य होंगी, जो netflix का subscription लेके बैठे हूँ है, तो क्या इस import of service पे इन पे reverse charge में डाले, बड़ा मुश्विल हो जाएगा यह control करना, इसलिए यहाँ पर आपने section 14 IGST में पढ़ा था, supplier जो बाहर वाला है, netflix, इसे इंडिया में registration कराना पड़ेगा, और IGST पे करना होगा, क्या हर state में registration कराना होगा, नहीं, ऐस हमें बढ़ा था, एक single registration कराना है, netflix को और इंडिया में IGST पे करना है इसे, इस पर, ठीक है, तो वैसे import of service में reverse charge होता है, लेकिन अगर यह कितको दी है, NTOR को, तो फ लेकिन अगर यह business entity receive कर यह, जैसे हम receive कर रहे हैं, registered business entity receive कर रहे हैं, तो यहाँ हमें खुद, वही import of service में reverse charge में GST देना होगा, इसके बाद, LOSPS same state तो intra होती है, different state तो inter होती है, और इसके लब इंपोर्ट भी क्या होती है, इंपोर्ट यह export भी interest rate supply होती है, फिर इसके बाद, हाँ जी, अब, अब, जैसे import of service में reverse charge है, reverse charge है, हमें reverse charge में GST देना है, अगर registered business entity receive कर दिया है तो, तो उसमें time of supply अगर हमें निकालना होगा, तो क्या formula होता है, date of payment यह 61st day from supply and date of invoice, whichever is earlier, और date of payment का formula क्या है, जी, books में entry है, bank में debit, whichever is earlier, ओके, इसके अलावा, हाजी, derivative security है, और security न गुर्स होती है, न सर्विस होती है, त लेकिन इस derivative की transaction को जो facilitate कराता है broker, उसकी commission पर GST लगीगा, last point, value में, आपने valuation की जपने बढ़ा था, section 50 में 5 चीज़ एड़ होती थी, एक उसमें थी taxes सभी परकार के एड़ होती थी, GST को छोड़ कर, तो बस यही points इसमें यूद होने वाले हैं, आईए, जी, जैसे, इसमें पहला case scenario है, इसमें हमें, बोलता है, यह हम SRS, ते राजितन में, हमने नीचे चार्ट में लिग लिए, SRS, ते राजितन में, फिर हमें जुलाई मंद की detail दी रहा है, जुलाई मंद की, जुलाई मंद की, हाँ जी, इसमें, हमने commodity X पर्चेश करी, 5 लाग की, 1000 पर्ट, copper market में value में, इसी से related to MC क्यों था, हमने पर्चेश value निकालनी थी, यही 5 लाग है, नहीं, CNSuit इतना तो थीधा नहीं है, कि सिरफ इतना ही आंतर पूछ ले, तो इस point का link CNSuit ने यहां नीचे 7th point में दिया, कि इस X commodity पे एक मंदी टेक्स भी लगता है, 10 पर्टन, तो यह 500 तन था, 5 पांच लाग प्लस, यह 10 पर्टन, पांच जार, तो कितना हो गया, पांच लाग पांच जार, तो हमारा पहला MC क्यों था, X commodity जो हमने पर्चेश के लिए value बताईए, पांच लाग पांच जार, इनमें select करना पांच लाग पांच जार, यह आपर DN तर हो, ठीक है, अच्छ ज इसमें फिर हमें इसे hedge करना है, एक derivative की sale transaction करी है future contract में, यह अपने SSM में पढ़ा होगा, यह 1 July को करिये, हाजी हमें लगता है कि यह जो हमने community X purchase करी थी, इसका future में rate गिर जाएगा, तो हमने sale का derivative future contract वाला enter कर लिया है, कि अगर गिर गया तो मैं future में एक मेने का enter कि 1100 पांच ही बेचोगा, और इसमें इसका link है यह पांचमें पांच से और इसकी value होगी है 900 तो derivative अगर हम GST की बात करें, यह security न गुर्ष से न सर्विस है, तो इस पे GST की बात ही नहीं, यह अपना SFM में पढ़ते होंगे, इसको square off कर देता है, और NCDX इसके लिए, इस transaction के लिए हमसे 5,000 पर contract charge करती है, जब हमने enter किया था जुलाई में, उस time के भी 5,000 और जो अगस्त में enter किया, इसके भी 5,000 चार्ज करती है, अब ध्यान रखना, यह दोनों हमारी derivative पर तो GST नहीं है, लेकिन यह जो commission 5,000 पांच जार चार्ज तर यह उस पर GST है, और यह हम credit जब लेने की इसके बात करेंगे, जुलाई मंथ में हम सिरफ जुलाई, भई एक 5,000 पर contract, यह 5,000 हमने pay किया होगा जुलाई में जब एंटर किया होगा, और अगस्त में जब हम इसको score up करें तो अगस्त में pay किया होगा, तो हम सिरफ 5,000 का जुलाई मंथ में credit लेगे, ओके, फिर इसके एक 3rd point यह होगा इसमें, कि हमने AI, Artificial Intelligence का subscription लिया platform का, ताकि हम इस X commodity के rates इंटरेशनल मार्केट में देखते रहें, और इसके लिए हमने 50,000 पर दिया है, यह हमने कहां से लिया है, यह हमने लिया है, यह हमने लिया है, यह हमने लिया है, यह हमारी import of service हो, यह OIDR service है, और section 13, 12, place apply लगेगा, place apply LOR, इंडिया लिया जाएगा, तो यहाँ पर यह हमारी import of service है, import of service, 50,000 पर हम 18% reverse charge में हीरस्टी ज़ेगे, क्योंकि हम NTOR नहीं, हम business entity है, हम registered है, तो हम यह reverse charge में हीरस्टी ज़ेगे, पर इसका हम ITC भी ले ले लेगे, लेकिन अब यह पेक अप करेंगे, जरा सुनो, invoice है, एक जुलाई का, payment कर रहे है, बीस अगस को, तो अब क्योंकि river charge में tax देना, तो time supply निकालना होगा, जी, तो एक जुलाई में supplier के invoice, एक जुलाई को बना था, इसमे 61 days add कर दो, और बीस अगस, दोनुमें से जो earlier होगा, वो हमारा time of supply होगा, उसके बिसमें हम एक हमारा question भी था, एक हमारा question था, एक हमारा question था, time supply AI based platform की, हाँ जी, एक जुलाई में हमने 61 days add के 31st अगस ता रहा है, और date of payment दोनों में share ले रहा है, बीस अगस, यह हमारा time of supply, तो अगस महीने में हमें GST pay करना, अब ध्यान दीजिए, यह जो river charge में GST pay कर रहे हैं, अग जुलाई महीने के लिए, इसमें हम इस वाला credit को नहीं लेंगे, import service के credit को, क्योंकि वो अगस में pay कर रहे हैं, तो अगस में ही credit, जुलाई वाले महीने में credit नहीं लेंगे, फिर इसके बाद, अब इसके बाद, और कुन सो point बचा जी, हमने first कर लिया, hedge वाला कर लिया, third वाल मंक लिये हैं, तो हमारी invert supply है, इस फ्रम GST पे कर देंगी, वो हम ते forward charge में GST चार्ज कर लिगा, इस वालाई हमारी, okay, 500 पांट हो चुका है, 6 पांट हो चुका है, 7 पांट ये भी हो चुका है, हमन्ट डिटेक्ट वाला, बस जी बात खदम हो, अब हमारी अगर हम सारी जुलाई महीने की थी, एक ही अगस्त में हम ये पे कर रहे थी, इस AI-based platform पर 50,000 का 18 पातन हमने reverse charge में रिएस की निकाला था, इस पर आप यहां पर यहां ते चार्ट में देखना चाहें, नहीं तो हमने यहीं से पहला कोशिन यहीं से कराने की कोशिश किया बिना चार्ट की, इसमें हमने परचेज किया था, पांच लाग का, पांच हजार क इसमें मंडी टेक्स था, तो पांच लाग पांच जार पर हमें यह जूलाई महिने का ही है, पिर तो अगला security वाला था, फिर यह जो अगला third point है, यह अगस महीने भी पेच किया है, तो इसका credit जुलाई महिने का इसको नहीं से खिना, फिर यह रेंट जो है, यह जुलाई मह के पांच पर बश्य इतना ही है जी हां कितना ही है तो हमने देखेंगे यह आईटी से जो लिया आ यह किसी किसी केस सेनेरियो में आप साथ में चार्ट बना ले चार्ट में हम सिर्फ था था अगर अलग अलग दे रखी है तो फिर तो बड़ा सिंपल तो अलग अलग कर ले तो फिर आसान हो जाता उसे करना हम हमारा पहला तरीका क्या जी पहले हम से क्या पढ़ लेती है क्या question पुछे गए यह जो file है आपको नीचे link पुछ है इसने value of taxable supply पूछा है सेल एन पर्टी तो फोरेंग करंसी फोरेंग करंसी परते सेल के रेक्षन में वेल्यू रूस थी तो याद करना पड़ेगा नंबर दो वेल्यू प्रेस्ट रिसीवड और उसमें रिवर्ट चार्ज में टेक्स देना बनता हो सेप्टमबर महीनिय के लिए वो भी कौन सा पूछा है जिसमें फोर्वर्ड चार्ज में टेक्स पेगन हो उसकी सिरफ वेल्यू बताने है जी एस्ट निकारना और वो भी कौलकटा ओफिस के लिए फिर इसके बाद में प्री डेपोजिट कितना करना होगा और मैक्सिम परनेटिर सेक्शिन 122 में कितनी लगेगे और आ स्चेनरियो 2 और इसमें मैं आपको याद दिला दू रूल 32-2S आपने पड़ा हुआ आर्बिया का रेट चल रहा है मान लिए 73 आप डोलर परचेज करनेगे उसने आपको 74 में दिया तो अगर उसने कमीशन कमा ली आपने दरजा डोलर लिया तो 74 सेलिंग रेट मैंस आर्ब 1000 डोलर से अगर उस दिन का रेट अवलेबल ना हो फिर हम यहां पर वल्यू कैसे निकाला करते थे जितने में भी उसने हमें यह डोलर दिया मान लो 73 पर 20 में दिया पांचा डोलर हमें उससे लिए इंटुमें 1 पर से यह हमारी वल्ली होते है ऐसे निकालेंगे नमबर दो हा कि एक एडवेकर ये एडवकेट की फिर्म दे रही है किसे अगर यह बड़ी BUSINESS ENTITY को दे रही है बड़ी BUSINESS ENTITY की मतलब क्या कि तरनोंर में %4 में रयस्तेशन लिमिpt से ज्यादा है मत इसके जो भी बड़ी BUSINESS ENTITY है तो उसकेस में को को रिवेर्ट चार्ज में बड़ी बिज्नस एंटिटी हम अपनी लेंगविज के लिए एक्षां में या या तो फिर चोटी बिज्नस एंटिटी को दिया या बिज्नस एंटिटी ही नहीं है को करता है बिसन करता है कि जो उसे आप तो को हमारे बढ़ी बिभी बिच्टि अट्रिया चोडी बढ़ी ज़ोड़ी ओदिया था या यह थो थी पिर यहाँ तो दिया तो माघ उता है एक और यह आप जहान करें अधर देन बोडी परेपेजियर कोन सा नॉर्म उसके बात तो रिवर्क चाज जे तो इस पोइंट के लिए पूछता है तो यहां पर सेक्री रेजिस्टर तो रिवर्क चाजे फिर इतके बाद Insurance agent ने Insurance company को service भी by reverse charge होता है. Lekan ध्यान रहे. Insurance agent हम section 210 वाला वुरियों है जिसमे ज्हरली इंडयूटी इन्डव्विज़वर होता है. टॉक है, hirm एक 210 बी भी है , इसमे 요 insurance agent अपाएंट होते हैं, जेनली जैसे company है, bank है यह अपाएंट होते हैं तो इसमें रिवर्चार्ज नहीं होता है हलाकि हमारे क्वेशन में C&C ने कंपणी लिया हुआ और अच्छार्ज रिवर्चार्ज रिवर्चार्ज में लिया हुआ पिर इसके बाद रिकवरी एजन्ट अगर बैंक को सर्विस देता है यहां पर इंडिविजल कुछ नहीं देखना बस रिकवरी एजन्ट अगर सर्विस देता है तो रिवर्स चाहज होता है फिर इसके बाद आपनी एक्जमिशन में पढ़ा होगा बिजनस एक्जिबिशन अगर आउट्र अपना प्रोडक्ट वहां पर इशू कर पाएं तो जो बंदा यह अरेंग कर दे रहा है यह सब सर्व से क्योंकि बिजनस एक्जिबिशन आउट्र इंडिया है इसके हमें एक्स्पोर का उटर मिल सकता तो इस बिजनस एक्जिबिशन के रस्पेक्ट में जो और्गनाइज क अगर विजन इंडिया होगा तो माप नहीं होगा रूल 33 प्योर एजन्ट के तरह अगर आप ते कुछ रिकवर किया गया है तो वह उस पे घियस्ट नहीं लगेगा अगर चार कंडिशन फुल्फिल होती है जैसे इसमें एक है कि CNA कमपनी का रस्टेशन करा के दिया तो आर से पी के पैसे अलग से बिल में रिकवर किया है तो फिर यह प्योर एजन्ट की तरह है यह चारों कर्डिशन फुल्फिल होती है यह हमारी वल्ल्यू में इंक्लूड नहीं होगा हाजी एक प्वैंट और प्री डिपोजिट के लिए ध्यान कीजिए अगर ऑफिसर ने ओडर पास कि ढूले के पास दिए अगर आप सिरफ सीजी एस्ट के बाद कर रहे हैं तो आप जितना एड्मिट करते हैं करते हैं जो उसमें सिरफ CGST है उस CGST का 10% अपर लिमेट आउस पर 25 क्रोड विजाविज लेस इतना ही SGST में भी तो अगर आपसी IGST मांगा गया तो यह 25 क्रोड हो जाएगा हम फिर इसके बाद last point हाजी section 121 अगर आपने टेक्स कलक्कर के जवाणी कर आए तो 3 पे से ऊपर हो गए 21 वहाँ पर section 122 में यह कि जो point है उसमें यह point यह है कि text छेक्स कलक करकर जवाण नहीं कर रहाएं तो 10,000 whichever is Principal घृ यह आपकी की पेनल्टी लगेगी तो आई ये बस इतनी चीज़े यूज है और हम चलते हैं अपने केस नर्य उपर हाँ जी इसमें दिशा एंटरप्लाइज बोलता है कॉलकटा की कॉलकटा वेस्टमंगोल मुंबई में इसकी ऑफिस है हो हर जगा हमने रस्टिशन ले रहा है फिर इसके मतलब हमारे पास question में अगर कोई legal service दे रखी है तो इसमें RCM के बाद आएगी ठीक है फिर इसके बाद इसने हमें बताया है कि हम दो प्रकार की सर्विस दिया करते हैं banking insurance वाली और advisory वाली किस्टेंबर महिने के detail दी है इसमें यह हमारी यह transaction आउट वर्ड की है यह दो इनवर्ड की अगर question में सीजा-सीजा पता लग रहा है कि आउट वाली है फिर आम इस चार्ट बनाने जिरूत है ख़ला कि इसमें छार्ड बना है लेकिन इसमें फिर हमें चार्ट बनाने कोलकटा ने 10,000 डॉलर पर्चेस किया है RBI का रेट चल रहा है सिहस्तर का हमें उसने दिया 74 में तो उसने एक रुपय कमिशन कमानी वन इंटू में 10,000 यह हमारी वेल्यू आजए नेक्स मुंबाई ओपेस ने 500 डॉलर बेचे हैं अब हमार पस यह MCQ था यह जो MCQ पहला पहला था value of taxable supply यह सेल परचेस कोलकटा और मुंबई ओफिस निकालने थी हमने यह निकालने यह निकालने यह निकालने यह निकालने यह निकालने यह वापस आते हैं तो अब हम पढ़ रहे थे यह point अब first अब देखो यह मुझे कैसे इस में यह निशन हम क्या थे हम कंपनी तो कंपनी को अगर अगरे इंशुन तो है तो फिर फोरवर चाज होता है लिकिन सिसाइब समय लिया को के रिचोट करेंग यह THIS ने इनटींत आपे रिच irrigation होटे Dalese दिशार ला पर हंपक्वें ही इननग को हुआ खुआ में आउटवर स्पलाइब है हमें dwa इसमें प्रोफेशनल पी रिसीव करी है इसमें पिर बता रहा है 80,000 के रहे हैं रफफर नौट टू हमने कंप्री फोर्म करके दी है तो एक बार देखती हैं नौट टू में बताए कि 80,000 में 15,000 इंक्लूड है जो हमने क्लाइंट से रिइंबर्स कराए है रोटी फी जो और हमने इन्वाइस में सेपरेटल अलग लिग दिया है तो यह प्योर एजन की तरह रिकवरी ही यह 15,000 हमारी वल्लू में आड नहीं होगा यह 65,000 हमारे और इसमे पर इसमें पर चार्ज होगा पार्टिस्पेशन फी रिसीव कर यह है यह रॉष्या में हडूरा इसके लिए रखा है यह जो 50,000,000 है यह हमने 10 इंडियन कंप्वी जो फॉरं कंट्री में एक्जिबेशन हड वही थी रॉष्या में उन्ते लिए है तो अगर फॉरं कंट्री में exhibition held हुआ तो उसके लिए जो participation भी ली होगी उस पर जी ही एस्निमाफ होगा फिर अगला बोल रहा है यह चन्नाई में held हुआ इसके लिए टेक्सिबल होगा इसके लिए टेक्सिबल होगा इसके लिए टेक्सिबल होगा ठीक है नेक्स लीगल फीस में यहां पहले केस में हमारा कॉलकटा ओफिस है यह सेक्योटी की सर्विस हम अजर्वर्ड चार्ज करें हमी नहीं देना रिवर्ड चार्ज में यह वाला दगर देखें एक्सन कंपनी से हमने लिया है यह अजर्वर्ड बोडी कोर्पेट से है लिगल सर्विस और यह आपका यह अगर हम मुंबई ऑफिस की बात करें तो यहां पर यह सेक्योटी सर्विस में देना ओके फिर पहला पॉइंट हो चुका है थर्ड पॉइंट हो चुका है और पॉर्थ पॉइंट है चोड़ा सेप्टेंबर को ज्वैंट कमिश्ट में 600 करोड की डिमांड निकाली है और हम इसमें कुछ अगरी निकरी इंटरस्टेट सप्लाई है अब आप अपील में जाना चाहते हैं आप लथोटी के बात में प्री डिपोजिट करना पड़ेगा 600 करोड का 10% 60 करोड और 50 करोड क्योंकि IGST है इंटरस्टेट है और 50 करोड वि लकटा ओफिस ने एक लाग रिसीव किया था अपने ध्यांग किजिए टाइम उप सप्लाई आपने में पॉइंट बताऊंगा आपको उसमें हम सर्विस के केस में एडवांस करा ना होता है तो हमें एडवांस रिसीव हुआ था इसमें में जिएस की जमा करा था अप्रेल म और अब हमारा सप्टम्बर मंद के रिटेल दे रहा है तो अभी तक हमने जवा नहीं कराया है तीन मेने दो पर हो गए तो इन दोनों पर एंचे को हैं जरा देख लेते हैं हाँ जो हमारे पास एंचे क्यों है एंचे को नुमबर फॉर यह हमारे जो आपको फाइल दे रखी है इसमें हमारे पेज नंबर सिक्स पर है मैक्सिमम प्री डेपोजिट पूछा है कितना करना होगा हम 20 निकाल चुकि हैं नेक्स पांच मैक्सिमम पेनलिटी पूछिए सेक्शन 12 में जो टेक्स हमने जमा नहीं करा था दर जरो टेक्स में अब हमारे जो एंसे क्यों बाकी बची हैं जरा वो कर ले क्योंकि हमारे जो भी सब हमने पढ़ी लिया है जी कह रहा है कि बच जी अब फटा-फट से निकालो अब इसने प एक पंद्रा लीगल फी वाला पच्चिस कोंते वाला सेक्योर्टी वाला जो अधन बोडी कॉर्पेट से रहा है तो हमने यहां पर डिटेल में एक्स्प्लेइन करके आपको दे रहा है फिर इतके पाद वेल्योप टेक्टेबल आउटवर्ट सप्लाई और कोलकटा उप्रि इंश्न कंपनी वाली यह रिवर्ट चार्ज में ले रहे हैं नेक्स फॉरवर्ट चार्ज में यह डिएस से वाला है क्योंकि हम कंपनी थे इंडिविजल डिएस से नहीं है तो यहां पर 9048 और फिर यह प्रफेशनल फी अगला तो आर्टे में बैंक दे रहा था था ना यहा हमने प्योर एजेंट वाला हटाया था तो देखेंगे 90 यहां पर हमने यह 90 लिया 48 लिया 65 यह 28 अटा रहा है इसमें 90 अगर हटा दे तो इंस्टीट के आंसर से मैच हो जाएगा तो अब चूकि यह MCQ है इसमें आप इस 90 को हटा कर यह 178 आजाएगा यहीं तो कि इसमें आप हम क्या करते हैं पहले महिने के लिए चोथा इसने आउपड़ सप्लाई पूश है जुलाई महिने के लिए और पांच मौश कैश लेजर से क्या पे करना होगा जुलाई महिने के लिए तो अब हम इसे करने से पहले एक बार आपको रिवाइज करा देते हैं कि से रिवाइज के कुछ कंसेप्ट क्या हाँ ओएडियर स्टोरेज यह कुछ कहीं कहीं यह आ सकते हैं तो इनको ध्यान रखना है कि हमारे किसमें आते हैं और अगर यह एंटी ओर रिसीव करें अगर यह सप्लियर बाहर है तो हमें नहीं देना होता है अगर हम रिजिस्टर विजिस एंटी रिसीव करें जैसा हमारे कोईशन में होगा तो हमें रिवर चार्ज में देना होगा है फिर इसके बाद डैरेक्टर ने अगर जो डैरेक्टर एंप्लोई नहीं है यह अगल आए प्यजिस्टार बिजिश द्री में एंप्लोई ने एंप्लोई को सर्विज यह सप्लाई नहीं है इस पे सप्लाई नहीं है इसमें लगता है लेकिन सिटिंग फीपर सब्सक्राइब अगर केसे नहीं को दी तो सब्सक्राइब का आताव कंपनी फर्म को दीट लेकिन अगर अगर प्लेशन के इंड्वीजर को दीए तो हमें फूर्वर्ड चार्ज में दीना होगा अब प्लेई ऊप्लेइश की सप्लाई मा थन लोग कंसल्टैजिती की तव यह निकालती हैं सप्लियर रिसिवेंट 2-0 एंडिया अगर यह डिस्टेड परसन को दी तो परसन का प्लेस अगर अन्रिस्टेड परसन का प्लेस देखनें अगर अगर पास यही वला यूज होगा हम रिस्टेर परसन को दी है फिर इतके बाद इवंट मेनेजर अगर सर्विस देता है तो 12-7 है इसके लब स्पोंसर्शिप पॉला पॉइंट भी है फिर तो यही पॉइंट यूद है हमारा next वेल्यूशन के जफ्टर में आपने पड़ा होगा section 15 में पांच चीजे वेल्यू में अड़ होती है अगर उसका कोई रेलेशन नहीं होगे नहीं हाइड यह हमारे वलूमें अट नहीं करेंगे भले हैं प्राइवाट वालोंने कोई। फिर इसके बाद हमने इतरी के चप्रेट में पड़ा हुआ life insurance campaign इंशरूंस का क्रेट ब्लॉक है अगर इसका क्रेट तभी मिल सकता है एम्प्योर को यह वाली सर्विस देना लोज और अब्लिगेट्री हो या इंवर्ट आउट्वर्ट सप्लाइज सेम और लास्ट पॉइंट इसी उटलाइज कैसे करेंगी जी हम पहले आईजीस्ट का क्रेट आईजीस्ट के लिए अगर ब अब हम बढ़ते हैं एक बार केस साजरीयों पढ़ने के लिए इसमें पहली तीन ट्राइक्शन हमारी इन्वर्ट की हैं अगले इसमें बना यहां से देख से लिए क्या स्पैर सुलिशन प्राइविट लिम्टेड है यह मैल्टीब सर्विस दिया करती है तक हर या नाब पह तो आप सेक्शन 15 ने पड़ा होगा आपने पांच जी आड होती है उसमें सभी परगार के टेक्स एड होता तो यह हमारा है 2% जो हम से लिया यह भी आड होगा 50 लाग पर 2% लगाएं तो एक लाग है 51 लाग हम से लिया होगा क्लावश पर हमें जीस्ट हमें देना में कमपनियां बनेस एंटिटी रहे हो यह हमें एक पहला क्षेशन को की पूछा था इस्ट लेविट आउसका चुलॉचिन के लिए हवे प्लाव सर्विस के लिए हमें निकाला यह निकाला यह यहां में देना होगा अच्छे फिर इसके बाद वापस आएंगे अगला सेकिंड पॉर्ट है एक लाग पर हमें रिवर्चार्ड में कंप्री को पे करना होगा दो ड्रक्टर को हम सेलरी दे रहे हैं दो लाग इस पर सेक्षिन वन एंटी तू में टीडियस कटता लिगा हुआ इस पर जाएगा सप्लाई नहीं है लेकर एक लाग पर हमें रिवर्चार्ड में जाएगा फिर इसके बाद अगला थर्ड पॉंट है यह लाइफ इंटरनल पॉलिसी की वज़ा से हम करा रही है कंपनी अपने एंप्लोई का हेलो लोडर अब्लिगेटरी नहीं है तो इस ला अगर हम से कोई ITC पूछे और एक लाग पर एठार पर लगा देंगी और एक लाग पर एठार पर लगा देंगी यह ब्लॉक्राइट जातो करें बिलना फिर हमारी आउटवर्ट सप्लाई चिग हो गी अब नेक्स हमने कंसल्टेंज के सर्वेस यह जूम करपरेशन बैंगल है यह क्यों देती है कि इसका एम है अलश्यवल कंपनी भारत में घ्रो करें अरे ग्रोकरे वह ठीक है कुछ हम से परचेज किया नहीं कोई व्ल्यू से रिलेशन है इसका नहीं पर यह जन्रल सबसेटी है जी कोई बी कंपनी इसको एसा द्रोक राने के लिए लिए करते हैं तो इसका वेल्यू सप्लाई से कोई रिलेशन ही यह हमानी कोई वेल्यू मैड नहीं होगा नेक्स स्पॉंसर्शिप की सर्विस हमने प्रोवाइड करी है मिस्टर एक्स इंड्विजल को अगर कंपनी फर्म को देतो तो कंपनी फर्म रिवर्ट चार्ज में देती लेकिन हमने तो अगर इसने प्रोवाइड पर हमें जी एस ती देना और पांच लाग पर जी तो कह रहें कि कोई आपकी करेंगे पहला हो गया था दूसरा भूगया थीसरा कि आई टीसी बताईए दो ही थे एक याउन लाग पर 18 परसेंट नुग लाग पर अठारा अठारा और एक यह अगर इसने इंटर इंटर सोचने की ज़रूरत थी हलाकि मैंने इंटर अलग यह क्वेश्चन में सोल करके दिखा रहे हैं लेकिन निकालने की ज़रूरत नहीं है उसने पुछा सिधा टोटल था हम टोटल निकाल देंगे बात था ओके नेक इसने आउटवर सप्लाई अब इसने GST कैश लेजर से पुछा आप जिरा ध्यान दीए यह फोरवर्ड चार्ज पर हम GST देगे इसमें इसमें से आइड़ी चाना से देगे और जो हमने रिवर्ट चार्ज में कोई था हमारा इंपोर्ट वाली था हुई इसमें रिवर्ट चार्ज में GST देना था यह हम और लिखेंगे ठीक है यह हम और लिखेंगे हमारा पास क्राइट है नोलक अठारा आजार IGST का और अठारा आजार हमारा कुन सा है यह सीजिएस्ट इसमें किया हुआ है अब जिरा ध्यान से तुनना कि जो 35 लाख है 35 लाख इस पर हमने यह 30 लाख पर 18 वसन निकाल लिए हाला कि यहां पर भी अलग यह नहीं निकालना मैं फिर भी एक बार आपको निकाल कर दिखा रहा हूं क्यूंकि हमारी इंट्रस अपाई नो पर नो पर नो यह हमारी आउर्वर क्राइट पहले हम तो 9 लाग 8 जार में से 5 लाग 40 जार पहले हमने ऐग स्षे लग तीजार भुए तुम्हर तो इस ने पूचह था कैस से क्या करना वह लेकिन रिवर्चर वाला नल रा चलते हैं हम इसके बाद आगे अब के सेनरियो नूमबर फोर पर हाँ जी अगें हम सबसे पहले क्या करेंगे इसके हम पहले पढ़ेंगे हम से क्या पूछे गए इसने वेल्य आप टेक्सेबल सप्लाई पूछा बहली एक्च्चो के लिए फिर इसने वेल्य इनवर्स पूछा बिहार पावर प्लांटे तो हमें ध्यान से पढ़ना है वेल्यू कुछ यह जी इसके नहीं कुछा हुआ इसने वेल्य पूछे टीडियस तो इसके प्रोविजन टीडियस के पता होना चाहिए और वह भी सिरफ स्टेश्ट्री मार्ट को जो हम पेमेंट करें उसकी वेल्यू पूछे एक बंदे के लिए कुछ हो जा हूँ इस बंदे को पेमेंट कर रहे हैं और एक हमारा स्क्रैप क आप दिला दू क्या का जी के स्नेरियो फूर इलेक्सिटी पर जीएस्टी है नहीं जी एंट्रस्ट अगर कोई एंप्लोई आप कहां से छोड़ के चला जाता है उसमें मोन भराता शुरू में कि मैं नहीं छोड़ के जाऊंगा इसलिए भरवाय था कि जो जो नौन जैनुएन एंप्लोई हैं जो नौन सीरस एंप्लोई वह जोड़ के जाए तो इसलिए हमने उससे बरवाय था इसलिए हम जो रिकावर करें नहीं है इस पर टक्स नहीं लगेगा फिर गोवर्मेंट की हलाकि हमारे हाँ पर सिरफ यही बला यूज होना है अगर गो लेकिन मैं एक बर बता देता हूं गोवर्मेंट की चार सर्विस माफ है इस बाकी सर्विस से पोर्वार चार्ज में अगर इंजिन गोवर्मेंट तो गोवर्म लें खुद निए इक रेलवे वडा वर पॉइंट आगे जाता है और पीटी के बागी एनी सर्विस में रेंटिंग को अलग बताया है और बाकी सर्विस को अलग बताया है रेंटिंग अगर रेंटिंग अगर रेंटिंग को दिया तो रिवर्चार्ज फिर इसके लाव बाकी एनी सर्विस में बिसन्स एंटिटी को दिया तो रिवर्चार्ज और तो फिर पर से अगर्छेट करता ho Caesar घर कोई अगर तरह क्विश कर्ता है पर 20ile जाया है इसके अलावा हम कोई विप करते हैं उसके इसके बाद इसके बाद करने का सेंट्राइब पर Ee को दिया या फिर सेंट गोर्मन defence करने का सब्सक्राद कर एब इस फिर नेर्ट करेंगे अगन गर सब्सक्राइब सब्सक्राइब किसे तो जितनी पेमेंट कर रहे होंगी उस प्रेमंट पर यह ढाटाठा यहाँ पर हमारा यह वाला यूज होगा नोटीवट परसल में पीएस्ट वहार होती है तो पी पीस्ट चुछ जो पेमेंट कर रही होगी अगर कॉंट्रक्ट के वल्यू धाई लाग से उपर है excluding GST यह value देखने है excluding GST और यह जो यह आपको यह value जो पेमंट करनी है यह भी excluding GST तो अगर excluding GST भाई लागत ऊपर contract की value है तो आप TGS कार्ट लेंगे payment करते से हैं जितनी payment करने हैं 2% बस इतना कुछ use है अब हम आते हैं question पर हाजी A B से एक PST बता दियो इसका company का registration हर स्टीट में है जहां जहां हमारा office है head office देली में है पार्प्रांट बिहार और इस अच्छा त्रिक्रा सज़गा यह फर्वरी मंत की हमारी डिटेव है अब electricity पर GST है बैंक इंट्रस्ट पर GST माफ है जो हमने अपने employees से हमने घर किराई पर दे रहा है तो यह किराई पर GST माफ है रेंट क्लेक्ट किया हमने बैंक एट्यम से यह टेक्स्ट किया है इसने जिए अब ध्यान दीजिए वैसे जिस्ट को छोड़कर बाकि सब टेक्स को एक करने की बात करें के इंकम टेक्स के नहीं होगा एक क्वेश्ट था हमारी औरी अप्ला बेची है उसकी बदू बताओ बनाले जारी जाहिए वापस आ जाते हैं फिर इसके बाद हम यहां तक आचो के से अधर इंकम में धाई लाक में बता रहा है देहली अच्छो इसके दिये बता रहा है कि एक एंप्लोई जल्दी छोड़कर भाग गया इसलिए उस दो साल से पहले छोड़कर भाग गया इसलिए मुझे भाग गया यह बॉंड पाइल कर सब्सक्राइब के लिए इसके बाद बोलता है स्टेश्ट्री आइटम हमने परचेज कि है नहीं से स्टेश्ट्री मार्ट को कॉंट्रेक्ट दिया तीन लाग शप्तिस हजार का इसमें जी एस्ट इंक्लूड है बारा पसंट हटा लो अंडर्ड बाइव बंवन टोल करकिं क तीन लाग आगे धाई लाग से ऊपर की वेल्यू टीडियस की बात आ रहेगी अब टीडियस भाई यह तो तीन लाग का हमें कॉंट्रेक्ट मिला एक्स्क्लूडेंट जी एस्ट अब हम थोड़ा थोड़ा उसको सप्लाई करते रहेंगी अब हम यह च्वालीस आट्सों का बिल बना कर दे रहे हैं उसे स्टेशनरी बेच रहे हैं इसमें भी जी एस्ट इंक्लूड है एक्स्क्लूड कर लो वैल्यू पर चाटेगा तो यह एक ही बिल बनाया ना इस बिल को एक्स्क्रूड इसी के ऊपर में हाँ यह थर्ड टीडियस के स्टेशनी मार्ट को प्रेवन कर रहे हैं फिर इसके बाद नेक्स पॉइंट सेक्ट पॉइंट ओडिसा ने ओफिस फरनीचर प्रकेज किया अन्रेजिस्टर इला से सेक्शन 9-4 अन्रेजिस्टर बंदे से अपने प्रकेज किया हर केस में जी एस कर रहा है अन्रेजिट बंदे से असी परसंट से कम अगर प्रकेज करते हैं 9-4 में आपने पड़ा होगा तो बिल्डर डोल पर नहीं आ तो यहां पर यहां कोई जीस्टी नहीं बात कर दो बोर्ड मीटिंग हुई यहां पर सिटिंग फी पे करी गई इसको कोई कुशन है न प्रिबर चार्ड तो पीएस्टी बिदेंस एंटिटि तो हमने एपने इसकेस में स्टी तो फिर इसके लावा हजी सेट्य प्राइवेट वाली अगर उससे हम सर्विस लेते हम तो प्राइवेट कंपनी दे ले रहे हैं यह अगर बोडिकर नहीं तो इसमें रिवर चार्ज ह तो अच्छा जी फिर इसके बिहार प्लांट ने यह अन्रिस्टर से पर केस करी है अन्रिस्टर केस में 9.4 में हर केस में रिवर्चाज नहीं है इसलब बिल्डर डोलरपर के लिए यह तो यहां पर हमें कोई GST नहीं देना बात खतब अब इसमें को से कोशन पूचा है बिहार प्लान को बताओ किस वाल्यू पर यह वेस्ट प्लान को यह हमारी इनवर्च सप्लाई है यह ना ऊपर तो हमारी सारी आउट वर्ड सप्लाई थी दो भी हैं यही दो पर आर्खे में जीर से जीरा है तो हमारा एक M.C. क्यू था यह हमारा कौन सा वेल्यू ओफ टेक्सिबल इनवर्ट सप्लाई जिसमें बिहार को देना जी 10 लाग पर बात कतम जी अब पहला तो सब्सक्राइब क्या पूचा है तो इसके मतलब यह वाली नीचे वाली ट्रांजेक्शन नहीं देखनें यह तो नीचे वाली सारी परकेश की थी हमें यहां ऊपर वाली ट्रांजेक्शन देखना है तो हमारे पास देहले के लिए क्लिए पूचाजी देहले के लिए हमारे पास यह हाउश नहीं त्विया करें ग्राइट होचुका है थर्ड हमारा हो चुका है और ला हो चुका है और पूर्द हो चुका है हॉझी अब आफ आएंगे next case scenario यहां हमें चार्ट बनाना पड़ेगा हला कि मैंने चार्ट सभी के बना रहे थे क्योंकि चार्ट आपको साथ में मिलते नहीं यहां आपको चार्ट बनाना पड़ेगा ताकि आसान हो जाए हमें इस question को solve करना तो case scenario 5 में पहले हमारा काम क्या होता है एक idea रग जाता है कि हमें पूशा क्या गया है total GST liability net of ITC alpha limited के लिए पूछा राइट ITC minus करके total GST liability बताना है मतलब हमें reverse charge वाला भी add करना है forward charge वाला भी ITC minus करके बताना है फिर इसके बाद उसने पूछा ग्रोस आई जी ओहो ग्रोज जी एस्ट नहीं ग्रोश रफ हम PGST भी देना है हमारे को यह वह लगाने लिखके दे रहा है यह में इंक्लूड नहीं करना ग्रोस आई जी एस्ट लेविट बदाओ बही जो में forward charge में ग्रोस आई जी एस्ट देना है और ट्रेनिंग का कोई खर्चा हम नहीं किया है उस पर बताना है और फिर इसके बाद जरा देखियेगा हाजी वेल्लिव में हम एड करते हैं पांस चीजे इसमें पहला टैक्स से सभी प्रकार की आप करना होता है इसका पांट बता तुम क्या है फिर इसके बाद वाटन ता 15-2 बीवाट इस सुपर नुवा लिम्टिट ने इस ऐल्फा को बोला तुम होम डिलिवरी कर दो टूम इसने क्या किया ट्रक वाले के घड़ा अब ट्रक वडगे खड़ा ऑगया कैता है इसमेरे पैसे वाल नहीं काम करो मुझे देनी थे न ट्रांस्पोर科 पैसे त अब सवाल यह है कि क्या दो हजार हमारी वेल्यू में होगा यह हमारी वेल्यू में एड होगा और हमें फिर पूरा आईटी से मिल जाया करता है फिर इसके बाद आईटी से यूटलाइजिशन कैसे करते हैं यह अभी मैंने आपको बताया ही था नेक सेक्शन 10.1 अब यह क्या अगर हम बाहर करने करने के लिए जहाँ अगर हमें रहाँ स्सेद्ध बाहर कवंगा सछन प्र है यह है अब यहाँ पर अगर अगर हम अपने इंडिविज्व को बहार भेजने लिए तो इंडिविज्व की फिजिकल प्रेज़न जरू ही है थाटन फ्री बी के यह साफ से प्लेस निकालेंगे इसके लिए क्या निकल गाएगा जहां सर्विस परफोंग अभी ध्यान देना पांच टेस्ट लगते हैं इत बागद हो अब इस पर न पर हैं इंटर हैं में इंटर ऑंटर हो एक्सपोर्ट नहीं है यह मर हम पैसे तो गृटिंट लेकिन इंपौर्ड के लिए अटियर के समय हुआ इंडिया में इंडिया में लेकिन प्लेस्टिफ इंडिया होना चाहिए अगर आगे उसमें अगर गुश्रब भार भेज रहे हैं रिपेयर के लिए दो तो वहां पर भी प्यूस क्या लेती हैं जहां बाहर सब्सक्राइब तो उस केस में भी टेक्शन लगेगा अभी तो हमने अपने एंप्लोई देना ट्रेइंग के लिए इस पर जी आश्टी नहीं क्योंकि सप्लाइर भी भार का प्लेस अप्लाइब नहीं है फिर इसके बाद एक और परणड बता दूं हैजी इंप्लोई के लिए प्लेस अप्लाई हम निकालता है जब सप्लाइर इसक्ट अग्यां यहां यह बिल्डिंग लोकेटी है मुंबाई आगी अब थो से और महरास्ट्राज क्याज किया होगा बताएं क्या गुजरात वाली कंपनी महारास्टर जीस्टी करे लिपाई नहीं तो अगर इंट्रस्टर्स अप्लाई किसी दूसरे स्टेट की है हमास्टर नहीं तो इसके बाद एक प्वेंट और है हमारा लास्ट प्वेंट की जो इवंट मैनेजर अगर रज़स्ट्रेट ब यहां पर चाहें इवंट फिर कहीं भी है लिए लिकान हमारे केस में रेजिस्टर वाली बात है तो एस लिम्टे रेजिस्टर गुजरात में पन इवंट से हमने कोई सर्विस लिया इवंट हूँ अपना केस सिनेरियो है अब यहां से देखेंगे मैंने रिचार्ट बनाकर सुपनोवा एललसी एक जपान की कंपनी है यह क्या करती है इसकी दो सबसीडरी है एक गुजरात में है सुपनोवा इंडिया एक इसकी सुपनोवा इंक सिंगापूर में है अब सिंगापूर वाली जो सबसीडरी है यहां पर इंडिया में एक कंपनी है एलफा लिंट उसको को माल बेशती है मतलब यह इंपोर्ट कर रही है यह करती है इसके एलफा की इनवर्ट सप्लाई होगी जो इंपोर्ट किया यह इसकी सेल आउटवर्ट सप्लाई है इंडिया वाली आगे सेल करती है जितने की भी महीने की 6 और 8-14 लाग की सेल करिया है इसका 20 परसंट इसे कमीशन देनी पड़ती है मतलब यह इसकी इंपोर्ट हो गई सर्विस इस में रिवर्ट चाज में देना हो इसके लवाट ट्रेनिंग के लिए सिंगापूर में एंप्लोई भेजिए हैं इस पर घीस लगे जाने हैं अभी हमने बात करने क्योंकि सप्लाइर भी बहार और ट्रेनिंग भी बहार दी जा बहार दा क्योंकि हम कहां के हैं जी तुपर नो हम गुज्रात के हैं और हमारे एंप्लोई जा रहे हैं महराश्टरा में मुंबई में तो मुंबई वाले जो जी सी जीस्ट चार्ज करेगा उसका मियाग ठीशिए इवेंट मनेजिमेंट के लिए भी यहां पर हमने बता दिय इस पर पहले बाकी को सोशल वेलफिर सरचार्ज लगता ना वह भी अगर कुशन में यह ना भी बताता तो भी हम इंपोर्ट पर सीधा आई जीस्ट ही लगा रहे हैं कोशन साइलेंट होता कोशन में खुद ही बता दिया कि इस पर यह नहीं है बाकि आप आई जीस्ट ले सकते हैं अब ज्यान हो आपको भी सीधी का क्रेड़ नहीं मिलता सोशल वेट पर सचार्ज क्रेड़ अब इन के ऊपर जो कोशन थे हो पहले दिखालता हूं ट्रेनिंग जो बाहर हुई इस पर कोई जीस्ट नहीं होटल जो मंबई में जाके हमने रुके उसका हमें कोई कर नहीं और इवेंट मेनेजमेंट के लिए सप्ले गुजरा तो आईए जरा एक बार यह कोशन देख लेते हैं पहला यह थर्ड कोशन है कि जो ट्रेनिंग के खर्चे हुए सपनवा लेंटेड के नों जीयस्ट क्योंकि दूसरे स्टेट के इंट्रस अप्लाइब हमारे को कैसे मिल जाएगा तो घुजरात के हैं लिएक वुजरात हैं तो नेक्स्क्वश्टन है कि इविड्स जो मेनेजमेंट के सरविज दिये ibn लिमिटेड ने सुपर नोवा को बताईए क्या प्लियसप्लाई क्या होगा वही हम गुजरात के ते तो गुजरात क्योंकि हम रिस्टर थी हमारा प्लियसप्लाई घ्यरस्ट्याजट्स होगत इसके लबाभा दो लाक रुपय हमने ट्रांस्पोर्ट के इसको बोला है तू हमें देने थे ट्रांस्पोर्टर को हमने वह उसको तू पे कर दे हमें तो इसने एल्फा लिम्टेड ने इसको किसको बोला सुपर्वा को तूपे कर दे दो लाख रभा उसने दे दिये ट्रांस्पोर्टर को देने किसको तो यह भी सेक्षिंट फिप्टिन टूबी में वेल्यू में आड़ जाएगा टेक्स हमारे बारा जाएगा तो दस लाक और मारास्ट्रा के उमें गुर्ट पूंक्ट आने गुजरात में इंट्रसेट के हिसां पर जब अब इंपोर्ट पर हम यह. ग्रेंगे एक लाग स्टी आजार और इंटरसेट पर तेज यो थी दू लाग की इसका हम क्राइगे यह हमारा दो लाग तो लाग तो आई-गे एस्ट पे करना और ती जीएस्ट यह से दिनन हमारा आंसर आगया इसके बाद इसने सेकेंड पूछाए ग्रोफ आई-जीएस्ट लिखा है किसका पूछा है विदाउट एनिया इंडिया का अब देखिए इंडिया ने दो सेल करी थी हम गुजरात के हमने राजय सान में सेल करी है हमने गुजरात से गुजरात में सेल करी यह तो इंट्रास्ट अप्लाई है तो यह नहीं लेना हमें आंसर में तो हमने यह 6 लाग पर 18 पर इसके अलावा जो यह 14 लाग पर हम 20 प्रसंट कमीशन दे रहे हैं इंपोर्ट अफ सर्विस हैं यह 14 लाग पर 20 प्रसंट और 18 यह 15 लाग प्रसंट यहां हमारा यह वह लाग के सेनरियो भी प्रदम होता है फिर हम आते हैं अगले भी के सेनरियो इसमें हम पहले क्या पढ़ लेती हैं एक आईडिया लग जाता है हमें एंसी की पढ़ने से क्या पूछा लिए जिस पर जीस लगना है फिर दूसरा उसने है और है औरन कौंसी सिर्टर बिंट से सही है कंब एसट उसके बाद करें फिर इस नेetes पूछ है कौन सी सप्लाईप पर आर्फ़ नहीं लगई और फिर पुछा IITC बताईए यह होटल वाला ही पॉइंट है वह हम कोई बाहर जाके महराष्ट्रा में जाके रुक रहे हैं हम कोलकटा के हैं हमें प्रेव मिलेगा है तो वापस आएंगे हम अपने question पर हमने इसका भी चार्ट बनाया हुआ है लेकिन जरूरत यहां पर हमें नहीं पढ़ेगी कहीं कहीं जरूरत जरूरत पढ़ जाती है याथे पिछले में पढ़ेगी एक बार मैं आपको इस concept रिवाइज करा दू क्या है अगर लोकल अथोर्टी ने यह गोवर्मेंट नी रजिस्टर बंदे को बिल्डिंग किराय पर दी है तो रिजिस्टर बंद तो फिर उसने अगर इन साथ बंदों को सर्वेजी तो यह साथ बंदों को सर्वेजी और रेट होगा पांच करते हैं और अगर उसने रिजिस्टर बंदे को सर्वेजी है अगर वह जिस्टर नहीं है लेकिन वह FCSBP है F for factory, C for cooperative society, F for society, B for body corporate, people partnership यहां एक और चीज बताता चलूँ हलाकि हमारे केस में सिरफ इसना ही यूज हो रहा है कि जीटे ने रजिस्टर बंदेव कराई सर्वेज दिया है और जीटे एक फोरवर्ड चार्जमें नहीं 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 दिला अगर जीटे नहीं है जीटे कुन होता है जो यहां पर टर्नवर उसकी परिवसर में कम है तो यहां एक्जम्ट होगा एक्जम्ट होगा अगर आपने घर किराएपे दिया है रिजिस्टर पर के लिए अगर आप अन्रिस्टर बंदे से कोई और बूस्ट सर्विस पर कर रहे हैं तो जीएस्टी नहीं फिर इतके बाद यह सक्षिन अठारा अठारा एवन एफ आपके टर्नोर दश्ट भी चर्श्ट लागते अब आप रस्टीशन ले लिया तो आपको जीएस्टीशन ना जो भी माल पड़ा हुआ है तो क्या उसका प्रेट भी मिल जाएगा जी हां अगर आप वलेंट्रेश्ट लेती हैं जो आपके बाद पड़ा को जाता है पर कंपड़ा को जाता है इंपोर चैनल में चाहला इससे पहले वाले जिस्ट होगा उसका हमें क्रेट मिल जाएगा और एक साथ पुराना चाहिए तो करें नहीं मिलिए ऑक फिर इसके बाद कमशन के लिए याद कर लीजी हृए प्रैज कर लिए प्रीवें तो आप कमिशन कीम ले सकते हैं लेकिन अगर आप सत्नम वाले स्टेट में हैं तो फिचत कलर सत्नम का मदर क्या जी अच्छा इसके अलावा इसका फायदा क्या जी फायदा यह है कि अगर अधर ट्रेडर है तो इक परसंट देना पड़ता है लेकिन अधर ट्रेडर है यह इस क्या थोड़ी से सर्विश दे सकते हैं जी जितना जितना यह टर्णोवर इनकी है प्रीवेश के स्टेट की टर्णोवर उसका दस परसंट और पांट लाख विचे विजह सकते हैं फिर भी कंपिशन के में रहेंगे ध्यान रहें यहां हमने 10-1 10-2 की बात कर रहें हैं यहां पकिछ लंगते हैं तो इसके बाद अगर हम ओर बताएं इन्ट्रस गेस कि माफ है और यह कहट ए को बता दिया किसी दूसरे स्टेट की इंट्रा से सप्लाइगा आपको नहीं मिलेगा तो आए जरा अब हम देखते हैं इस पर कुश्चन अजी अशोक ये एक स्टेश्ट्री आइटम कोलकटा में हैं इसके दुगाने हैं ओकी ये इसने मिंस्पल कोर्परेशन से कोलकटा मिंस बिल्डिंग किराये पर ले रहे हैं इस पर आर्थे में टक्सी नहीं होगा अब प्रीवेश्ट्र इसके बाद हम डुप्लेक साउस है हमारे पास में ग्राउंड फ्लोर लट आउट अच्छा इसमें अब हमने क्या किया कि हमने बैंक के एंप्लोई को किराये पर दे रहा है अब बैंक्क खुद और नोब प्रील को दिला टॉ नोब प्रील की बाद उसके बाद की सेलक यह में अटर नूब आप्रिल से पहले वल दिन आठ पड़ा है है यह stationery का श्रक्रां का की अवीर ऊंग हो इसने इतने प्रदा हम सेल सिरफ सिरफ सप्लाइव करते हैं इंट्रास थे लोग हम तो लोग एहल आया लिजी बरे परचेज हम डेली मंबई तो थोड़ी सी दे सकते हैं हमार पास सर्विस है एक इंट्रस के इंकम उसमें रेंट जो हमने रिसीव किया है यह हम सर्विस में करेंगे हम दे सकते हैं तो अभी मैं इसके बारे में बताता सुनो आप हम अगर बात करें स्टोक का क्रेंट हमारे अठाप्रायल वाला ले रहा है पहली यह क्लिर है स्टोक के बाद हमने ऊटवर्स अप्लाई जो नह अप्रेल उसके बाद करिया हमें रिजस्टिशन कम मिला वहीं बोला किस देट से? नो अप्रिल के बाद वाली जीज़टी देना यह पहले पुरानी पर लीगल फी पर भी हम रिवर्ड चाज में देंगे नो अप्रिल के बाद वाली का ठीक है फिर स्टेश्ट्री आइटम हमने रेजस्टर से पर्टेज करें पर दें पर फॉर्ड चाज ने जाएं नेक्स यहां पर नहीं है यह यह रेंट जो हमने लोकल अफोटी को भी है रेंट रिसीव किया है आजी आउटवर्ड अप्लाई हमारी पहली दो थी इतके बाद सारी इंवर्ड थी दो सेल थी और फिर यह दो लास्ट वाली आउटवर्ड तो आपको यह अलग निकाल लेना या तो चार्ट बना लो आगे चार्ट बना हुआ अगे नहीं तो आप यह अलग लिख लो यह आउटवर्ड है इसमें बैंक आर्टि में देगा तो अगर हमसे आर्थी में पूछे तो आर्थी में सिर्फ यही दो जो रेंट हमने उसको दिया है को यह वाली अमांट इंक्लूद ही क्योंकि 9 अप्रिल के बाद रेस्टेशन जो हुआ उसी में हम आज के मिलेंगे तो 1.20 और 1.50 यह 1.70 पर हमें आर्थी में देना है एक कोशन था ना हमारा जो देखें वेल्य ओप सप्लाई जिसमें हमें थर्ड क्वेशन था रिवर्श चार्जम देना है तो यह 270 हम नीचे निकाल कर दे रखा टोटा तो 270 और हमारा कुछ रहा क्या और हमारा बज्जे अब तो रेट दे रखें हमें रेट दे रखेंट और बारा परसेंट है तो आई अब सू ने अब्वर्श में अउठ्सान में अंष्यम पूषण को जीएस टी आउट्वड सप्लाई ऐसे और घृषण सब्सक्राइब हैं ho win व और ध्यान रहे एकप्रेल नहीं लेणा तो इस डेट के बाद ही जिए अच़्ा एको 27 Hilf बंक हीशन में इस हमारे प्रिजिए कौन से सही है वो निकाल ही है अशोक यह नीचे दे दिया अशोक कैनोट प्रक्राइब कर रहा था और इसके प्रक्राइब अशोक को रिवर्चाज में धीचे देन होगा नाइन पॉर में हम बिल्ड़ पर नहीं है हमने कोई अंदेश्टर परसे साथ टैक्सी नहीं है तो यह इंकरेक्ट रिवर्चाज की बाद छोड़ फिर इसके बाद value supply हम हो गया हमारा next fourth point हाजी कौन सी इन्वर्चाज पर रिवर्चाज नहीं है अजी दिवर्चाज एक शोप रेंड पर था और यह ट्रांसपोर पर बाकी दो जो बची यह दो ही तो आर्थियम दे बाकी दो आर्थिम नहीं और यह लीगल फी वाला पर इस पर हमने चोटा सा चाट बना लिया है यह यहां पर क्या है जरा देखेंगे इस में एक बार क्वेश्चन अगर आप पढ़ना चाहें पर सकते हैं पहला क्वेशन है आउट्पूट टेक्स पेबल बताना बिना आईटी सी के डुडल इंडिया का जन्वरी महीं देखेंगे मंस का और यह देट का ध्यान रखना होता है नेट जी एस्टी लेविल्टी पूछी है डूडल इंक की डूडल इंडिया नहीं डूड अब हम एक बर पहले इसके आपको रिवाइज करा देते हैं कि सेक्शन तेरा दो पर्मोशन और मार्केटिंग की सर्विस हम दे रहे हैं या कॉल सेंटर के सब्सक्राइब यूससे वाली एंटिटी को ध्यान देजिए सप्लाइर रिसीप्ट डोन में से एक बहार का सेक्शन 13 में हम प्लेस अपलेई निकल रहे हैं तो हमारा इंडिया का बहार फाली गूगल कंपनी को औरे हाल है यूससे वाली यूससे कल रहे हिए उस्टेट कर रहा है यह पले हैं फोचल और यह हमारी export of service बन जाएगी यह हमारी export of service बन जाएगी कैसे जिरा देखें एक्सपोर्ट of service के लिए पहली कंडिशन है इंडिया गोना की है हम इंडिया के है रिसीपेंट आउट्सेंट इंडिया को नहीं चाहिए गूगल बाहर की है यह जिरो रेटेट होती है और इसके रिलेटिट पर्चेजिस का हमें पूरा क्रेंट मिल जाता है जिरो रेटेट का मतलब क्या है सो और इस खटीएश्ट देघ्रक कर सपियुआगर ऑफ您 के बांड इसेटेशा क्रोंड्यूट फिर एगवने हम्ने चाहिए और वैसे भी मंट्वर्ड से सब्सक्रेट है है आप बॉंड एलुटी में ही एक्सपोर्ट करें इस तो पर हम सीधा सोला तीन महीं मानते हैं एक्सपोर्ट को हम क्या मानते हैं इसके बाद बाद तो मैंने आपको बताई दिया जी यहां पर यूद होगा मैं एक बार फिर दिखा देता हूं यहां हमारी क्लाउडो सर्विस क्या ह्यां यह ओ डी अ 1 इसके अलावा यह अगली बार बता दू हुआ है हमें गूगल बहर की कंपनी है दोल U.S.C कंपनी है यह अटीवार को स्रविश दे रही है बस इस केस में ही सप्लायर अगर बिजनस एंटिटी से रिसीव कर रही है तो बिजनस एंटिटी वर्ट साथ में देती है अब हम देख लेते हैं इसके उपर में जो क्वेश्चन है हाजी डूडल यूएस से ने से लिए इसे के लिए ही सिर्फ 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 इसे जीए अब डूडल इंडिया से हमने कुछ सर्विसे सब्सेटरी कमपनी है हमने कुछ सर्विस रिकरिया ओनलाइन स्पेस लिया है इंटरनेट पर यह हमारी इंपोर्ट अप्सर्विस है इस पर हमें रिवर्ट चार्ज में जीएस्ट देना होगा यहां पर डूडल यूससे को कुछ नहीं देना डूडल यूससे को जो अब जो हमने पांच क्रोड का स्पेस स्पेस किराए लिया था यह आगे हम बेच रहे हैं आट करोल में अच्छा यह इसके लाव हम एक्सपोर्ट करें इसी यूससे वाली सर्विस पे लिए हम एक हैल सेंटर को रखा है और यह प्रमोशन मार्केटिंग के सर्विस दे रहे हैं इसी इस यह ययूज़ से वाली सर्विस ययूस्ते वाली सब अपनी सब होल्डिंग कंप्प्नि यह यह महरी कैसे और इसमें फोर्नेक्शेंज भी रिसिव होगा अब जिए इस हैल्ट सेंटर के कुछ खर्चे होती है इस इस प्रमोशन मार्केटिंग को खर्चे होती हैं ज यहां पर 55 लाग और 50 लाग खर्चा हुआ होगा हमारी इंडिया का पूछा ना डूडल डूडल इंडिया का पूछा ना डूडल डूडल इंडिया का हमारी आउटवर्ड सप्लाई एक तो यह है यह करोड पर आठ करोड पर 8 करोड पर 8 करोर पर 8 करोड पर बाकी तो दोहिस में नेक्स इसने पूछा नेट GST लाविटे बताईए डूडल इंग का डूडल इंग को तो सिरफ एक ही एक ही आउटवर्ट सप्लाई परगाई जो इंडिया का इंपोर्ट पर हमने इसके अलबा यह हमारी इंडिया वाले खर्चे हुए थे इसका हमें करेंड मिल जाएगा तो हमारे चार क्रेंड मिलेंगे एक तो दो इंपोर्ट वाली दो हमारी सर्विस हैं खर्चे हुए हैं इसके लिए हमने सब्सक्राइब करके चार्ज किया है तो हमारे खर्चिव तो 525 लाग 55 लाग पांच करोड पांच करोड पांच करोड 25 लाग 55 लाग बचाइब यह हमारा क्रेंड आज यह ने पुछा कॉंसे सेट्मेंट सही है ऑनलें एडवरिजिसन सेज्ट जो हमने डूडल इंड ने अगला गनेश फ्लोर वाला एक बर आप इसके केस सेनर्यों के M से क्यों पढ़िए फिर हम इसके उपर बात करते हैं कि क्या क्या पूछा हुआ है देखें पेज में 27 पर क्या पूछा जी वेल्यो टेक्सेबल आउटवर्ड सप्लाई पूछा है फिर इसके बाद इसने एंट्रस का पूछा है और फिर इसने पूछा देता हूं कहां से चार्ड बनाया हुआ है मैंने उस से समझा देता हूं हम केस सेनर्यी नंबर 8 की बात कर रही है कि सेनर्यी नंबर 8 है वेल्यू में आपने पढ़ा हुआ पांच यह आड़् होती है इसके लाब सबसीडी में जो गौवर्मेंट वाली सबसीडिय य फिर इसके बाद आपने पढ़ा हुआ है रेंट अगर आप घर किराये पर देती हैं अन्रेश्टिट परसंट को तो माप होता है इंट्रस्ट आपका लोन एडवांस डिपोजिट का एवडी का माप होता है हाजी लिक्विडिड डेमेजी सप्लाई ही नहीं है टेक्स नहीं तो रिवर्ट चार्ज होता है अच्छा फिर इसके बाद अगर कंपनी देगी तो फोरवर्ट चार्ज होता है लेकिन अगर आपने अगर सेक्योर्टी की सर्विस हमने अन्रजिस्टर ते ली नाइन पूर नहीं लगेगा नाइन पूर तो सिर्फ बिल्ट डोलपर के लिए तो सेक्योर्टी से अगर हमने अरिस्टर ली होगी हम अगर वह कंपनी होगी तो फिर कोई रिवर्ट चार्ज भी नहीं तो दिखा देंगे नेक्स पंट यह हमने एड्वोकेट वर्ड आपको बताई दिया अगर बड़ी बिजिस एंटिटी को दिया जिसके टनौर तुई प्रविजिट लिम्ट से ज्यादा तो रिवर्ट चार्ज है और छोड़ी बिजन एंट्री को दिया तो माँप है फिर इसके बाद स्पॉंसर्शिप की सर्विस अगर कंपनी फंप को नहीं दी तो फरवर्ट चार्ज है फिर अब टाइम और सप्लाई का पाण्ट हाँ जी इतने दिन में इश्यू नहीं किया तो फिर देट प्रोविजन उप सर्विस और देट पर जाएगा जी फिर इसके बाद हाँ जनरल डिसिप्लिंस के लिए बता दू अगर आपका पांच हजार से कम का अमाउंट इन्वोल्ड है टेक्स का लजन पांच तो इसके लिए पैनल्टी नहीं लगती छोड़ सकते हैं लेकिन एक्जेक्ट पांच आर हुआ जैसे इस कुश्चन में है फिर पैनल्टी लगी फिर पैनल्टी लगी ठीक है अच्छा फिर इसके सब्सक्राइब व्युश्चन है और इसके ट्रांस्पर ना हो तो बाइप जैसिए तो सब्सक्राइब और सेक्योर्टी वाला मैंने आपको बताई है अभी वहां पर यूज होगा स्पॉंसर्शिप बता चुके हैं स्पॉंसर्शिप के केस में अगर फ़र्म या कंपने को दी जाती है तो रिवर्श चाज होता है अब हम आते हैं जरा कुष्षन देखते हैं हमने गनेश फ्लोर कंपनी वेस्ट पंगॉल की है किसे लिएट कर रहे हैं हम क्या करते हैं वीट को पर चेस करते हैं इस पर यह सुझी इस से फिर माटा मैदा सूजी इनको बेशते हैं यह सब्सक्राइब हमारी हमारी साड़े साथ सब्सक्राइब हमने कोई लीगल सर्विस ली है उस पर आत्यमा में अलग थी यह हमने अलग चार्ट में पना कर लिख ली है अच्छा अब इसमें आउटवर्ड के लिए नोट दिया इसने कि ऊपर जो टोटल सेल ती है गनेज भोग आटा की यह पहला-पहला पांट था इस इसमें एक लाग की हमें 10 पर केजी सबसीडी मिले रिया द जग की सब्सक्राइब किसे स्टेट गोवर्मन से रेस्मंगोल की गोवर्मन से अब आप जानते हैं कि हमारी साट लाग में से एक लाग भाटाकर 59 लाट पाजी इस लिए यह स्टेट गोवर्मन वाली इसके पाद एक पॉइंट है इसमें कंप्री ने कॉंट्रेक्ट दिया था कंस्ट्रक्शन का किगी को उसने तीन मैंने से लेट कर दिया तो हमने उसे चाल जाव जब पैनल्टी लिए तो यह सप्लाई ही नहीं है जाएगा यह सप्लाई नहीं है फिर एक और होगे अग्र तरह टेक्ट के कित नहीं को घुर कर यह की आपने टेक्स फराइन जमा करा हैं ह네 अगस्त महिने का 28 सेप्टंबर को अगस्त महिने का अगर मंक्ली टेक्स जमाओ तो 20 सेप्टंबर तक जाने चाहिए आपने आर दिन का डिले ती है तो इस पे दो तिन पांच यार ना एक से पांच अर्थे कम होगा तो मैंने लगेगी क्योंकि यह माइनर बीच अरे माइनर बीच फिर फिर इसके बाद नो पेनल्टी लगता गलत बार तो सिरफ यह पहली स्ट्मेंट करेक्ट वापस आते हैं नीचे मैं एक्स्प्रेंड करके दे रखा अब हमारे पास यह हमारी आउटपूर्स अप्लाई होगी इस हमारी इंवर्स फिर इसके पास अन्रजिस्टर्ट ग्चेया नहीं है फिर पार्ट्शिप फंस ने तो हमारी यहां रिवर्चार की बात आएगी लेकिन इसके लिए स्टार लगा रहा है कि इसमें इसमें एक्स्क्लूड कर लेते हैं एक लाख इसमें में आर्थे में तक लिए नेक्स एंडियन चेंबर कॉमर्स को हमने स्कॉंसर्शिप के लिए पेमिंट करें उसने हम कंपनी थे चींडिया कंपनी तो कंपनी फंक को सब्सक्राइब पूछता रिवर्चार वाली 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 तेक्स बताओ यह मता देंगे एक लाख पच्चेजार और तीज़ार अब जिदा ध्यांकि सुनिए इस में मैंने अलग-अलग आउटवर्टि दुद्ध लिया तो क्या फायदा हुआ अब होता गया कि रिवर्चार हम वहारा बी लग डीटेटे करदेमें से दो झीकषिंद कर रही होंगे तो इन्वर्ट सप्लाई में हमारे एक लाग पच्चिचार और तीज़र आहा है ता हम फिर इसके बाद अगर हम देखीं यहां ते कम पहुंच गए थे कंप्री ने एक मेंट्रेंस का कॉंट्रेक्ट दिया पावर इलेक्ट इसके टाइव अप्लाइब करना था हमने कंप्लीट किया आज दिले को यह देट प्रोवाइडिंग तर्विश इन्वाइस इच हुआ पांथ सप्टेंबर को क्या सीजिन नहीं हमें काट जाती दिलेक्ट यह तो अब डेट पेमन्न दे रहे हैं 15 सप्टेम्ब्स हमारा टाइम सप्टेंग तो अब बस हमारा हो गया कुश्चन कंप्लीट हमने पड़ भी लिया और इसने पहला पूछा है वेल्योप टेक्टेवल सप्टेंबर में लिए अगला तो एक्जम था 59 लाग और इस पैंतिसों नेक्स सेकेंड हो गया हमारा थर्ड हो गया है हमारा फॉर्स हो गया ओकी अब अगले की सेने रिपराईगे इसका भी मैंने एक चार्ड बना है इस कोशिचन में एक चूट की जलती है कि अन्सकार वोग सर्विस है तो हमने चार्ड बना कर आपको दिया है कि हम जोब सर्विस दे रहे हैं और दूसरा आपूर सप्ली ट्रांसपर पर अलग लिख लिख लिए इसकी भी लिख लिख ल की हम फॉर्वर्ट याज में नहीं तो हम जिसे दे रही हैं पहला वो रॉस्टर पर साथ बंदे रहे हैं वह वही रॉस्टर परसन और अप अब जो जो बाव सर्वी तो उसके में आपर सप्ला यहां पर एक पॉइंट है एक बर इससे रिटेड़ कंसेप्ट यूज हुए है एक बर वह दिखा दिता हूं क्या-क्या यूज हुए हैं देखेंगे हम कर रहे हैं क्या हम कर रहे हैं के से नेरियो नंबर नाइन तो जो रहतकर हुए हम वने interrogate दाव इविए एपकोडान है और यूच कर सर्वीund अब क्राइब ऑल यही अगर ये संप्लाई अगर हम बात करें तो अगर सच टीजिन में नवाई एचीऊ हो गया तो अगर नहीं हुआ तो डिटो प्रोवाइइंग तो मतब एडवांस पर GST जाता है और एडवांस फ़ल पॉइंट है जी नेक्स ब्लॉक क्राइट है जी अगर फ्री सेंपल देते हैं इस पर GST जाता तो इससे लिए पर चीजिन का रिवर्स करना पड़ेगा अगर आपने ले रखाया नहीं तो लोही मां सेक्शन 13-2 प्लेश सप्लाई अलोरलिया करते हैं अच्छा सप्लाई हाँ अब मज़ेदार पॉइंट तेरा तीन से लिटर है सप्लाई इंट्रा इंटर होनी चाहिए ना अब सुनो अगर बुट्स आफ फिजिकली बाहर भेज रहे हो सप्लाइ सप्लाई बाहर के इंटरनेट के माध्यम से हमारे यहां और बहुंत रहे हैं अब यहां पर हम इंडिया से मशिनरी बाहर भेज़ने रिपेयर के लिए तो सप्लार बहार इस पर नहीं नेक्स अगर गूड्स असंबल इंस्टोल किया जाते हैं कस्टमर की साइट पर तो जहां असंबल इंस्टोल के और जीटे के वह ने बता दिया अगर तो यही पॉइंट अब यहां पर यूज है जिर हम आते हैं आप कुश्चन पर हाजी तो हम जीटे की सब्सक्राइब हम फोर्वर्ट या कंपनिया हमें कोई आउट्वर्स अप्लाई की बात ने हैं अब इसमें इसने पहला क्वेश्चन क्या पूछा है इससे पूछा है नेट आउटवर्ट GST बताईए इसने कुश्चन पूछा और अगले कुश्चन उससे पूछा है पहले ITC बताओ तो हम इस तरफ दो काम करते हैं इधर वाले काम का तो ट्रांसपर को रामें क्रेट मिलना नहीं क्योंकि हम GST लेए नहीं जो यह जोबवर्वर्वर्वर्व नहीं यह अपका थर्ड पॉइंट यहां से पढ़ा देता हूं क्या है मशिनरी पर्चेज करी है बोडी जो हम यह लगाया करते हैं बसिस के ऊपर में वह उसके ऊपर में हमने एक मशीन पर्चेज करी है उसको लगाने के लिए वह पचास लाग तो हमारी प्रिमाइस पर एक सुए लिमिटेड जो यहां देख कःमने लिगा वे लिमिटेड रजसान की एकस यजकाट म की हमने पुचास लाग की प्रचेज को अब लेगन कहा झांनी हिए इसने की माहराा स्था किये माहरास्टा किये JOSH को बोला कि तू इसके प्लेस पर आ पहुचा और वहां पर इंस्टोल भी कर के आए अब इंस्टोल कहां पर करिए इसे बेची बी को लेकिन इसमें कुछा है कि सी लिमिटेट जो सी ने बेची है उसके लिए प्लेस अप्लाई बताओ टेक्स चार्ज बताओ अब हम आते हैं जरा वापस अपनी चार्ट पर अच्छा जी तो एक इसकी कहानी मैंने आपको बता दी हमें आइटी सी निकालना था एक्स वेजड के लिए इस काम का तो हमें आइटी सी मिलना नहीं था इस वाले काम का देखो जो वर्क वाला काम है इन्वर्ट सप्लाई 50 लग पर केड़ लेंगे नेक्स हमने इंजिनरिंग सर्विस इंपोर्ट करी है तो इसने इंटरनेट के माध्यम से दी है इसमाम लिए है लेकिन थार्ड पंट हमने रिप्यर की सर्विस लिए है इसके लिए जए इस वाली इंप इस पर गशायर चाहिए तो हम क्रेट लेंगे किसका 50 लाग पर 18 और इंपोर्ट 15 लाग पर 18 और ये 5 लाग पर 18 पर फिर पांच पर नो नहीं पांच लाग पर तो जी एस्टी देना हैं पचास पंदरा और नो देखेंगे हमारा सेकंड क्वेश्चन था अब इसने पहला क्वेश्चन थोड़ा गलत पूछा वे से ग्रोज जी इस लिए नहीं कुछ नहीं कुछ नहीं देखेंगे पांच लाग की और दस लाग का एडवांस रिसीवा था सर्विच के लिए तो पांच लाग पर आठार पसन निकाल देंगी यही हमारा अंसर अगर हमसे नेट पूछता हलकी ग्रोस होना चाहिए क्योंकि आंसर नीचे नोट दे लिया अब इसके बाद थर्ड लियूमनेस इंक को क्या रिस्टेशन कराना है हाँ जो उसने जी अच्छा लिविनेस इंक से हमने दो सर्विस लिए इटली वाली कंपनिया ना इससे इंपोर्ट नें जी ने कराना आख इंडिया में वह क्यों कराई की इंपोर्ट पर हम रिवर्चार्ज में देंगी दूसरा जो रिपेर की सब्सक्रेशन नहीं है तो ल यहां पर लिवने सिंग को नहीं कोई GST लेटी नहीं है निल है तो हम ने नीचे डिटिल एक्स्प्लेइन करके आपको दे राखा ओकी नेक्स GST लेटी ट्रांस्पर गुष्ट वे बिसी लिम्टेट यहां जीट यह दे नहीं रही तो हम अम कंपनी है हमें हमें रिवर्स अनी और रजिस्टर पॉष्टन पहले एक बर केस चैनलियों 10 km से क्यों पढ़ लेते हैं हम से क्या पूछ हुआ है एक तो ITC पूछा है दिसंबर महिने का और पहला क्या पूछा था पहला उसने वेल्यों इन्वर्स अपलाई रिवर्स चाज वाली पूछी है फिर इसके बाद इसके बाद पैनलिटी अगर हम सर्टिफिकेट अपनी पर नहीं डिस्प्ले करते हैं तो एक बर मैं इसके रिलेटेड एक बर क्वेश्चन आपको जो कंसर्प्स होने वाले हैं वो जरा दिखा दू आपको क्या के सेनर्यों 10 के कर दो नाइन फोर में आपको पहले बता चुको और रिवर्ट ने से पर्चीज करता है तो सीमें ब्रिक्स यह यह पर यहां पर यह पर इस पर यहां पर इस नहीं है इतना आइडिया का फीज है तो नाइन फोर के केस में हर अर्श्ट उससे पर्चेज करें उसके जीएस्ट रिवर्ट चार्ज में नहीं है फिर जीटे का पंड आपको बताई चुका हूं जीटे पांच बारा फुर्वर्ट चार्ज में चार्ज कर सकता है अगर उसने चार्ज नहीं किया उस लीगल सर्विस का भी हम बता चुके हैं अगर लीगल सर्विस बड़ी बिसनस न्टीक हो दी गई जिसके टर्णोवर पीरसे में रश्ट से ज्यादा है तो रिवर्ट चार्ज नहीं है अब यह एक पांट और रिवर्ट चार्ज वाल अटक्स हम कहीं कई बात को चुकि फिर हम इसका ITC लिए अच्छा फिर इसके बाद ब्लॉक्राइट गुट्स लोस हो गया स्टोर्ण हो गया राइट ओफ हो गया अगर गिफ्ट दे दिया है उसका में क्रेडिट नहीं मिला करता है अब एक मस बात क्या हो आपको अपनी प्रिंसिपल प्रिंसिपल प्रिंसिप्र जो आपको र्जाना होता है और जो भी आपने बोर्ड लगातें कंपनी का उसमें आपको रिखना होता है अगर आप ये नहीं करते तो पच्छेस में पैनलिटी प्च्छिस हजार तक की लगतकी है ठीक है और अगर आप देखी हमारे पर चोधा क्वेशन था यही था पैनल इसने हमें आउटवर्स अलग दे अलग देए इनवर्स अलग देए अब इसने हमारा को प्रीवेश सेर्ट अवर्शेट दो करोड दिया मतलब बड़ी बिजनस एंटिटीट अब इनवर्स अप्लाई में हम ढूंते हैं हमारा कौं सा यह सीनेर एड्वोकेट को में फीपेकर इंट्रा। बंक पड़े देवाते हैं। हम नंगी रखेया हमें, रजिस्टर से पर चेथ परचेथ करम हैं। एंट्रा पर्चेथ करें, हम ब regular 포 dispatch करेंने राखे हैं। सब्सक्राइब और हम हैं तो कशेर्टी अदर थो कंपनी से ले रहे हैं सब्सक्राइब नहीं है नाइन फॉर हर सर्विस उस पर नहीं लगता तो नाइन फॉर नहीं लेबर को लोडिंग पर नहीं है तो यहां पर नहीं है तो इसके पाद अनलोडिंग के दौरान हमारा पैसटेज़ा का गुष्ट जो है न वो रॉस्ट डाइस का में इसका हमें इसके रिवर्स करना हो था तो यह तो लाक और यह 30,000 और यह तो यह तो फूर्ट करना हो तो यह दो लाग 40,000 होगे नेक्स कोशिन है टोटल आइटी थी बताईए वह एक तो दो लाग 40,000 का क्रेड में लेका मारको इन पर हम जी एस्ट निकालते हैं के दो लाग 30,000 और यहां पर हमें अलग अलग निकालने इडित नहीं है सीधा आप 18-18 पसंद लगा सकते हैं रेट सब्सक्राइब करें 30,000,000 इस पर हम जी एस्ट लगा देंगे 18-18 पर फिर हम रिस्टर डीलर वाला चार लाग 30,000 और फिर तो नो जी एस्ट है फिर यह तीन आर्थियों वाले और आपके दो तीस और दस आर्थियों वाले यह जी एस्ट दोगे रिवर चार्ज में और क्रे इसने यह तो टोटल आईटी सी पुझा देना तो तीस पर और यह चार पर हमने यह जी एस्ट लिख दी ठीक है फिर यह अलग लग निकालने की जो इतनी है हमने तो अपना कंश्ट चुली आपको क्लियर की यहां पर सोल करके दिखा रहा है फिर यह ट्रांस्पोर्ट वाला और यह आपका शोप्रेंट वाला और यह रिवर्ट वाला बस जी इनको हमने एड किया है एक आईटी से हमने रिवर्ट कर दी है जो डेस्ट्रोई हो गया था यह हमारा टोटल की एच्छे सच चोबिस था हमारा अंत्रा है एक कोशन दा ग्रोज जीस्ट लाविटे कि इसमें जीए स्च लिए फोर्वर्ट 4 वाले जीए फोर्वर्ट वाला हमारा अउटवर्ट अपलया यह बारा भारा छे लाख 28 लाग और चालाऊ पर इन दोनों को आड़ कर देंगे यह टोटल जीस जीतार दो नेक्स पेनल्टी वाला पाड़ हम कर चुके हैं आगे बढ़े जी जी हाजी नेक के स्नेरियों के स्नेरियों करते हैं जी इसमें पहले हम इसके एंसे क्यों पढ़ेंगे सबसे पहला कुशन कुछ है कितना इंट्रोफ का क्रेट क्रेड लेजर में जाएगा को जाएगा में स्ысुन करना है कीट्ष सेथा समसे करना है क्लेट करना है मेशिन रिवाई के लिए और पांचवां अप्रेल इकिस का कोमन क्रेट कितना है और फिर कोमन क्रेट एक्जम सप्लाई की क्या ट्रेटमेंट होगी वापस आ जाते हैं क्वेशिन पर पेज नमर थाड़ एट पर और इसमें पहले एक बार इसमें जो कंसेप्ट यूज है उसे हम डिसकस कर लेती हैं के सिनेरियो नमबर 11 की बात कर रहे हैं जी रोल 43 आटी सी के जप्रेट आपने पढ़ा होगा मशीन जिनका यूज सिरफ एक्जम सप्लाई या नोन बिजस पर इस होता है लेते ही नहीं है तो मशीन ड्री वाई अगर ऐसी होगी जिसका हम सिरफ एक्जम पर यूज करें होंगे हम क्रेट लेंगे ही नहीं अगर सिरफ टेक्सेबल या जीरो रेटेट यूज पूरा ले लेंगे यह तो आपने गलत किया सब्सक्राइब करें नहीं अब ही आप काम करें रुके मशीन की लाइफ हम मांते हैं पांक साल तो एक साल में 12 महिने पांक साल में 60 महिने आप एक काम करो एक महिने का निकाल लो कैसे स्टेट की यह अगले पांस साल तक निकालते रहेंगे और हर महीने इस एक्जम्ट कराएगा आप आउटपूट्स लेडिमें एड करेंगे आपने ऐसा पड़ा होगा मान दीजिए कोई मेशिन आपने दो साल पहले पर चाहिस करी थी तब वह एक्जम्ट में यूज होती थी तो आप नहीं लिया होगा अब दो साल बाद वह टेक्टेबल में भी यूज होने लग दी तो कोमन में आ गई मतब यहां सी में कवर होगी ज यह तो गलत हुआ दो साल अगर पहले एक्जम्ट थी अब तीन साल की ही लाइफ बचे रही है टेक्टेबल वाली में यूज होगी तो तीन साल का क्रेड लेना चीजिए नहीं आप पहले पूरा ले रहो अब वो दो साल का पर क्वाटर 5% के हिसाब से 8 क्वाटर होगे दो स बस इतना ही यूज है अगला पॉइंट एक और भी होता है वो हमारे इतने यूज नहीं है तो हम भिस्कत नहीं कर रहे हैं आते हैं जरह अपने क्वेशन पर अब हमारे पास वरून एसोसेट यह दो प्रोड़क्ट बनाता है A और B और C भी बनाता है किया प्रोड़क्ट A जो है यह टेक्सिवल है प्रोड़क्ट B एक्ड़क्ट सी यह टेक्टिवल है और इसे हम एक्सपोर्ट कर रही है तो एक्सपोर्ट से रिलेटेड पर चेस का क्रेट आप ले लेगे देगे। अब एक सवाल उतने पूछा था पहला सवाल था यह एक अप्रेल 18 को हमने मैश सब्सक्राइब करें तो पहला क्वेशन था 18-19 के लिए बताओ किसना क्रेट जाएगा तो अगला क्वेशन था कितना क्रेट लाज़ में नहीं जाएगा बई 18-19 के लिए में लेना सा जो 19 था यह सिर्फ एग्जेम्स पेज हो रही है तो इसका क्रेट नहीं बलेगा तो 15 लाख एंटू में अठारा परसंट थो राट यह नहीं लेंगे बाकी सब में तो लेना था इसलिए नोट क्रेटेट इनको इसने question में आगे बोला है कि 1 April 21 से ये जो machinery y थी machinery y इसे हम product a में भी use करने लगेगी मतलब common use हो गया तो 1 October 19 से लेके 31 March 21 तक जितने भी quarter है उतने quarter के लिए एक्जम्ट में यूज होती रही है तो अब पहले क्या काम करें एक अक्टूबर 19 से 31 March 21 तक ये एक्जम्ट में जो पहले काम तो करो इसके उपर में पूरा लेड़ लेड़ो इसके बाद में जो एक टूबर 19 से 31 March 21 तक की quarter बनते हैं वो छे quarter बनते हैं उसका आप 5% पर quarter के हिसाब से अपनी अप्टूबर इस लेविल्टी में आड़ करते हैं ठीक है उसने एक क्वेशन पूछा था एक अक्टूबर 19 से अक्टूबर टू दिसंबर जेन टू मार्च ये दो quarter होगे फिर एक अप्रिल बीस से 31 March 21 तक ये आपके चार quarter होगे तो 6 quarter टोटल होग तो ये अप्टूबर 19 से 31 स्माज जेन टा 6 quarter होगे इसका क्योंकि आपने पूरा क्रेड लिया ना वहीं पूरा क्रेड ले लिया तो आप एक काम करें 6 quarter का जो एक्जम की होती रही 15 लाग इंटू में 18% देख हमने निकाला ये थर्ड क्वेशन ये ही कुछ आगा था कितना पंद्र लाग इंटू में 18 प्रेजंट ये आपका दूसतरा है इंटू में पांसे इंटू में 6 वाट लिए एक 81,000 ये आपके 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 इसके बाद इसके बाद इसने कोईशन पूछा था कितने टाइम पिरिट तक कॉमन क्रेड आप ये कैल्कुलीट करते रहेंगे म अब कब तक करते रहेंगे एक अक्टूबर 19 जो 29 की रेटेश में पांसे लाइड किजिए आया 30 सप्टंबर 24 तो 30 सप्टंबर 24 तक आप ये कैल्कुलीट करते रहेंगे अगला क्वेशन इससे पूछा कोमन करेड बताई ये आपके रिल किस था यही तो है बही एक ही तो मे पूछा नहीं है अगर पूछा होता तो वह भी निकाल देते बस इतना पूछा हुआ कि जो कोमन क्रेड आप निकालोगे एक्जम सप्लाइवाला इसके ट्रेट्मेंट क्या होगी इसे माउट पूठ अग्ले के सिनर्यों पर आते हैं ये फर्म औप एडवोकेट की बात कर पहले पढ़ लेते हैं पहला क्वेशन पूछा है कि वरांता इंडिया प्रफ्लिम्ट को जो हमने सर्विस भी है क्या एक्जम्ट है दूसरा अगर नहीं तो क्या रिवर्स चार्ज है दूसरा ताइम आप सप्लाई बताई है जो हमने अधिस सलोनी को सर्विस दिया सभी के और ध्यान डिजी अकरिँर रिवर्स एटाइम सफप्लाई के क्या होगा में अ यह पहर है यह पूछा हुआ यह को आपने नहीं पर आते हैं अपने क्यों से रेलेटड जो यूज हए है है वह में बता दीता हूं जी आपको ध्यान हो हमने लीगल सर्विस के लिए पढ़ा ही है क्या लीगल सर्विस अगर बड़ी बिजनस एंटिटी को दी तो बड़ी बिजनस एंटिटी का क्या मतलब होता है जिसकी टरन ओवर प्रीवेस एर में रस्टेशन लिमिटते ज्यादा प्रीवेस्टीयर में लेक्राइब क्या इस प्रीवेस्टीयर में उसे स्टीशन लिमिटते कंच हिए तो घर थे कर लेद ब्रीवर्ट सर्विस आई अगर बड़ी बड़ी पेंटीटी अगर आपको इंट्रस रिसी हो रहा है इस पर आपको जी कब देना होता है अगर लेट फी या इंट्रस या पेनल्टी के नाम से कुछ भी रेकावर हो रहा है यह आपका डेट रिसीप्ट होता है और आप जानते हैं इंट्रस सेक्शन 15 में पांच चीज़े जो वेल्ली मैड ह होता है इसमें गरूल 33 में यूज़ होगा अगर प्योर एजन्ट की तरह आपने अगर कुछ खर्चा रिंबर्द कराया होगा तो आपकी वेल्ल्यू में एड नहीं होगा फिर इतके बाद अगर हम बात करें अगर आपकी प्रीवियस एर के टरणवर डेड करोड से कम है तो अगर आप सत्नम वाले स्टेट में हैं तो 75 लेक्स से कम होना ची सत्नम हमने बात करिया एस पॉर्सिक्टिक्री में फोर नाचल पर एक एक पर फिर्टन आप अब इसके बाद सेक्शन 10-1-10-2 में अगर आप कंपिसंट स्कीम ले रहे हैं तो यह मैनिफक्च्चर को मिलता है अब स्टेट में फॉर्स्टिक्ट के लिए तो एक एक परसिंट है लेकिन फ्रावा यह सिरफ एक ही एक ही रेस्ट्रन सर्वीश प्रवाइदर को 10-1-10-2 में बिले सकते हैं बाकी सर्विस प्रवादर के वह यहां लिया करते हैं लेकिन फ्रेक्ष आप इन कई सारी condition लगों में से केंडिशन है किए अगर आप Wars अगर हैं पर यह हैं कई कुछिन है इन ज Works अब आप से अरही में लेना चाहते हैं तो यह इंस एम ऐसे आपने हैं हुआ है अब एक बार एक बार क्वेश्षन देख लेता है हमारा सब्सक्राइब क्या दाए गोपी नरेंट एक पार्टनेशिफ हम एडवोकेट की यह मंबई में रजस्टर है यह कैलोस हो गया जी यह सर्विस दे रही है और यह कुछ सब्सक्राइब करते हैं यही पिछले साल में रजस्टर हो गई थी इसका मतलब यही आगसी अब इस पे हमारा क्वेश्चन भी था पहला उची की तक वरंस्टा को जब सर्विस देते हैं नहीं दूसरा क्या रिवर्स चार्ज में जी यहीं बड़ी विससे यहीं है जी अब इसके बाज इस सर्विस दी इस्ट इउक एडवरी महीने में इसका इन्वाइस इन्होंने 15 फर्वरी को रेज किया ओके जी तो यह डेट अपरेल को करिए अगर इसमें टाइम अप्रेल निकालना भी था तो इस 15 फर्वरी में एक शक्राइब अपरेल यह सैंटेंड अपरेल और हम यह पेमेंट हम कर रहे हैं पांच अपरेल को 17 फर्वरी पांच अपरेल इस एक लाग वाली अमोंट के लिए ताइम अप्रेव प्रवरी यह था यह रिसी हुए यह हमाला टाम सप्लाई होगा यह कब रिसीव रही हैं यह जी तो इसके लिए टाइम सप्लाई क्या होगा और दोनों के लिए पांच अप्रे लोगा अच्छा फिर इसके बाद आगे पड़े इसमें इसके लाव बोलता है कि हमने अटा स्टेशन इस लीगल फॉर्म ने पार्ट्रिशिप ने अटास्टेशन चार्ज़ज़ क्लाइट के बिहाब पर पेकिया और उससे रिमबर्स करा लिए यह तो प्योर एजेंट वाला स्रक्षा है हम उसके नाम से जमा करा है तो स्टूल 33 की चारों कंडिशन भूल्फिल होती है तो यहां पर हमारी वेल्यू एक लग दसजारी रहेगी तो इस पर एक क्वेशन भी था हमारे पास में कि बताएं जो सलोनी को हम सर्विस देती है उसके लिए वेल्यू अप सप्लाई क्या होगी सलोनी के लिए अटस्टेशन जालिए नहीं करेंगी और कुछ रहा क्वेशन में बाश है तो सभी लेकिन हम इंटर स्टेट अप्लाई करें यह एंटर थी एंटर थी अगली तो महारास्टा इंटर है लेकिन यह दो इंटर होने की वज़टो से हम कम्रीशन इनके हैं धियान रहे तो 10102 में तो रेस्टरन सर्विस प्वैटर अलाओ हो सकते हैं लेकिन इंटर अब अगला कुशन देख लेती है हमारा अंत्री कुछ था कौन सा इसने बोला इन में से स्टेटमेंट करेक्ट जो है वो बताइए पहला गोपी नारेंट कंपूशन स्क्राइट के लिए तो यह इनकरेक्ट सेटमेंट है तीसरा यह 10-2A में नहीं क्योंकि इंट्रस्ट अप् इसमें धूनना था हमें कौन सी है यह सेकेंड और थर्ट सी पॉइंट आ रहा है हमने यह नीचे आपको पूरा सोल करके दे रखा है चलते हैं अगले केस सेनेरियो पर केसे सेनेरियो नमर 30 इसमें देखेंगे पहला इसने आंसी को कुछ है एक्जम्ट आउट्वर्ट सप्ल कौनसी सेट्मेंट ट्रु है कि हमें डिलिवरी गूर्स के लिए हम वैन पर चीज़ कर रहे है उसका क्रेड मिलेगा कि नहीं मिलेगा रेट रेणोवेशन का खर्ची का क्रेड मिलेगा कि टी-षर्ट डिस्टिवर्ट प्र इसके उपर में कितना जाएगा फिर कॉमन क्रेड कितना होगा जी यही चार question पुछे हुए हैं तो हम एक बार फटा-फट से इसके उपर में जो concept यूद हुए हैं हम जरा इन्हें discuss कर लेते हैं case scenario no.30 यह तो पूरे GSP law में हमें पता यह definition होती है लेकिन IITC के chapter में section 73 या rule 42-43 के exam supply के कुछ चीज़े add और लेस कुछ हैं बता हुए है उनमें से एक point बता दिता हूँ जो यहां use है security अगर आप shared venture sale करते हैं उसकी sale value नहीं उसकी sale value का एक percent आपकी exam supply की value वाने जाते है अच्छा जी non-textable में आपका अगर आप जो GSP के दाइरे में नहीं है जैसे पांच प्रेटर में प्रक्राइब कर यह आपकी exam supply है यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि इन exam supply price related purchases का आपको credit नहीं मिला करता है फिर इसके बाद section 17 5a में आपको passenger vehicle 13 से कम यह 13 तक के वाले अच्छा एंजी works contract service अगर आपने capitalize कर रखी है तो credit नहीं मिलता है लेकर अगर आपके गुष्ट लोग फ्टोलन देस्ट्रेट राइट ओफ डिस्पोड ऑफ गिफ्ट या free sample है जिसने यहाँ पर gift या free sample की बात है तो हमें gift free sample देके तो GST जाना नहीं तो इसकी purchases का credit हमें नहीं मिलेगा अब पढ़ते हैं question हाजी हमारी हम इसमें हमारी एक्जम सप्लाइब 15 लाग किया करते हैं तो इसके लिए जो परचेज कर रहे हैं वह इंड्वर्ट सप्लाइब की रिटेल दे रहा है कि रहा है एक क्लोड तीस लाग का इसमें 20 लाग सिरोफ एक्जम सप्लाइब से हमने 20 लाग सिर्फ एक्जम सप्लाइब से लही का रखिया इससे यह वाली परचेज का 20 लाग का क्रेंड नहीं मिलेगा नेक्स 46 लाग इसमें 15 लाग इंक्लूड है जो सिरफ प्रक्सेबल के लिउस है तो इसका मदा 46 में से 15 माइनस किया जो बाकी बचा वो कोमन होगा वो क इसको हमने डेविट किया है तो इन सभी खर्चों का हमें क्रेंड में जाएगा नेक्स थर्ड पॉइंट हमने टीशिट परचेज करिया और इस हमने गिफ्स दे दिया कस्टमर को तो यह वाली परचेज का हमें करने मिलेगा हमने शेयर सेल करें 10 करोड के और यहां पर 10 का हमारा एक्जम्ट सप्लाई लिया जाएगा जिसमें इसमें ऑटोमेटिक बता रहे थी 15 लाग और यह नीचे आमने निकाला है एक परसंट ओप 10 क्रोड यह हमारा 10 लाग है तो 15 लाग हो गया अब सीएंस चुट की चलाकी देखो यह वाली लाइंट उपर लिग देता तो इसका क्या जाता भाई यह कहता धूलो गई यहां तो इससे खुद ही बता देना पंदला अगला कुश्चिन है कि बताएं कौन से सेटमेंट ट्रू है हाजी वीरा को वैं परकेज का क्रेट मिलना था क्योंकि गुट्स रही करें गुट्स के लिए गुट्स के लिए ट्रां क्या क्या जाएगा हमारी अगर हम बात करें यह इंवर्ट सप्लाई थी एक करोड तीस लाग में से 20 लाग हटा दो अब जो वैल्यू आएगगी इस पर गुट्स के लिए तो एक क्रोड में से 20 लाग हटा देंगे 46 लाग का पूरा क्रेट क्योंकि 15 लाग सिरफ टेक्सेवल का नहीं लेगा बस तो हमने यही लिख दिया पहला एक करोड तीस लाग में से 20 लाग हटाया असी लाग सी जा फिर आपका यह अगला टेक्सिबल सप्लाई पूरा 46 लाग ले लिया गुट्स वेहिकल का एक सत्तर और यह जो डेविट की है रिपेर की खर्से यह लिए टीश लिए फंद्रा लाग का वो हटा दिया बकि यह सेम आम लिए यह नम्बर कोटीन पर अगर आपको कहीं फास्त लागे था अप लूट्वे क्लास यूट्यव पर है आप रोख के खु़्ज पढल लो पूरा मफटाबट करा रहा हूं आपको अब case scenario 14 में हमारा पहला पूछा value of supply जो quick वेंकट जो service देता है quick tour को यूरो में amount निकालना रूपित में नहीं तो यूरो में amount दे रखाऊगा वहीं से निकालना है दूसरा aggregate turnover पूछी है फिर तीसरा इसने value of supply वेंकट ने कमत को जो service दी है अगर कमत beta होता भाई ना होता तो value बताओ अब ध्यान दीजिए related person में beta आता है भाई तभी आता है जब आप में dependent rule तो rule 28 के relation में value के बारे में पूछी है place of supply पूछा जी एस्ट ट्रेणिंग के लिए इतने सवाल है इसके तो जरह हम देख लेते हैं क्या एक बार इसमें जो concept use हुए है एक बार मैं आपको recall करा देता हूं जी क्या value में add होता है क्या-क्या value में incidental expense add होते हैं तो इसमें incidental expense का point है और फिर इसके लो पर में आपके taxable supply आती है एक्जम supply आती है एक्सपोर्ट आती है अपनी दूसरी इंट को ट्रांसपोर कर रहे है वह आएगा और इंडिया बेसिस पर जितनी भी आपके इंट्स है और इंडिया में उन सभी का total देखना है इसमें से क्या हटा देना है GST एक चीज़ और बताता चलों यहां पर रिवर्ट चार्ज में अगर आपने की इंडिया नहीं बेटा डिपेंडेंट हो या नहीं इंडिपेंडेंट भी तब भी रिलेटेड माना जाता है फिर इसके बाद रूल तो 28 में अगर बेटे को आपने गुड़ सेल करें है या सर्विस दी है उसके लिए वाल्यू ने काल लिए तो सबसे पहले ऑपन मार्केट वैल्यू नहों तो फिर लाइक करें बस इसना है यूज है बाकी यूज है नहीं तो इसको करते हैं अगर आप ट्रेनिंग की सर्वि देख रहें को सप्लाई ही नहीं माने जाती है क्योंकि शेडियूल वन में चार सप्लाई बिना कंसेशन की सप्लाई माने जाती है वहां रिलेटीटीट के लिए बात नहीं है तो बस इतने यूज है आईए जरा अब देखते हैं क्वेश्चन वैंकट एक सीय है रिजस्टर इतने जाना पड़ता है तो उसके इंसीडेंट लख्ट्रिमेंट हुए पांच हजार यूरो यह मुझे रिकवर कर लें जिसमें वैट में इंक्लूड है वहां कुछ लगा होगा तो तो हम तो यह सब उससे इंसीडेंट टू सी में एड होता है यह एड करते ही इसके अलाव जाओ पॉ muito लेट पेविंट पांच हजार और यह पांच हजार यह एक लगाज पॉत तो से फोब्त नहीं किया'M हमने जो रिकवर किया उने की बाते आएंगी हमारी वल्ली मैट होने की तो 95,000 प्लस 5,000 प्लस 5,000 इसने पहला कोईशन पुछा था बताईए जो क्विस्टूर को आपने सर्विस यूरो में एक लाग 5,000 आजाएगी अच्छा अगर इसे इंडियन करंसी में कनवर्ट करना देना होगा नेक्स हम रिटर्न फाइलिंग के कुछ जो गरीब लोग है अन्रेलेटिड है तो फिर हमारी कोई वैल्ली ने कोई सप्लाई ने तो वैल्ली मैड होना ने नेक्स वैंकट ने अपने भाई को सर्विस दिये वह आई टी प्रोफेशनल है इंडिपनेंट है इंड पिचस्तर एजार की सर्विस देते हैं औरों को लेकिन इसको हम नब्बे परसेंट डिसकाउंट देकर पिचस्तर सुर्पे ही चार्ज कर रहे हैं अन्रेलेटिड के लिए सेक्शन पंदवा में जो ट्रांजिक्शन वैल्ली है प्रिशत्तर तो ही हमारी वैल्ली बाट होगा ठीक है नेक्स इसके रहां दमदम इलेक्ट्रेकल ने एक एप्रोच किया गुहाटी वाली फिर्म में हमें ट्रेनिंग देने के लिए अब वेंकट रजिस्टर परसन को रजिस्टर गुहाटी असाम में इस सब्सक्राइब लेकिन इसकी वेल्यू हमें नहीं दे रखी है सब्सक्राइब में हमारा 85 लेक्ट अगला फ्री उप चार्ज है तो यह वेल्यू लेनी है 85 लेक्ट करना है 35 लेक्ट और यह 75 लेक्ट यह आ गया जिमाई गया अगला क्वेशन पूछा है वैंकर ने जो कमत को सर्विस दिये जो उसका भाई था कि अगर भाई के जगा यह बेटा होता तो फिर हम औरिजनल वैल्यू ओपन मार्केट वैल्यू यह 75,000 वैल्यू तो हमारी 75,000 वैल्यू होती है नेक्स जो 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 सर्विस दिये यह बेचे हैं पैकेट बेचे हैं उसका जेन महिने का और मार्च महिने का अगला पूशा है गुट्स ट्रांस्पोर्ट की सर्विस जस्कर ने बाहुबली को दिया उसके पर GST निकाल के बताओ तीसरा पूशा 500 पैकेट प्री गिफ कस्टमर को दिया है दिवाली के ओकेजिन पर बताओ सप्लाई है मिसप्लाई है क्या है नहीं है वेल्यू अप सप लेकिए इसमें क्या कंसेट यूज है यह फाइल आपके पास यूट्यूब पर अप्लोड है है के सेनेरियो नंबर फिफ्टीन कंपोजट सप्लाई आपने डेफिनिशन और मिक्स अप्लाई पढ़ी है कंपोजट सप्लाई तो या दूसरी यदा टेक्स अप्लाई होती है लेकिन मिक्स अप्लाई एक दूसरे पर dependent नहीं होती है अलग-अलग mix तके हैं हमने packet में आपकेट जैसे हमने all चोकलीद है इसका एक packet बना दिया इन्डेपेंडेंट्ट ली बिस्ते इनमें कोई प्रिंसिबल सप्लाई नहीं है सारी प्रिंसिबल सप्लाई है एक प्रिंसिबल सप्लाई है तो यह पैकेट ट्वाए बलूं का यह तीन चीज़े बेची है अब इसके लिए अगर हमने सिंगल प्राइस कर ली तो यह मिक्स अप्लाई है और इन तीनों में जो GST के रेट हाइस वाला होगा उस रेट से हम पूरी वल्यू पर टक्स लगा दें सेक्शन 8 के अकोड़ी दूसरा है इंट्रस्ट लेट पर यह पैनालिटी आपकी वैल्यू मैड होती है और इस इंट्रस्ट लेट थी क फिर इसके बाद अगर ठ्रांस्पोर्ट की सर्विस अदरदन ऎरधन जीट यह दे रहा है पकों हलासे आपका भाई पर से अगर और वो independent है तो तो अगर आपने फिर उसे फ्री में सर्विस दियोगी वो सप्लाई ही नहीं मानी जाएगी अब जिर आप क्वेश्चन देखती है इसने क्या-क्या पूछा हूँ है जस्करन देहली का है और यह कुछ ट्रेक्सेबल कोट्सन सर्विस दिया करता है जैन मंग की अब इसमें 20,000 पैकेट 30 रुपाय का एक जिसमें इस पैकेट में दो चोकलेट दो फूश फ्रूट जूज बोतल और एक पैकट ट्वय बलून का अगर इनकी अलगलत प्राइस लिखी होती तो मिस अप्लाई नहीं होती हमने तीनों को 30 रुपाय इच एक पैकट का एक पैक पैकेट निकाले चोकलेट रुट जूट पोटल और ट्वय बलून ये नीचे दे रखे इन तीनों में 18% हाइस तो ये 18% लगेगा जी हाजी अब ये एक इंटरस्ट पैनल्टी की बात कर ले इसमें इंकलूडिंग जी एस्ट माना जाता है तो दर्जा हमने रिकवर कर रहे लेकिन ये जो इंटरस्ट पैनल्टी दिसी हो रही है तो मार्श में इस पर घेस्ट जाएगा तो हमने जन मंत के लिए निकाला ये आपका एक चेला किंटूब 18% और इंटरस्ट के लिए मार्श महिने में निकाला ये आपका 8475 इंटूमेट अगला अब अगला कुश्चि तो ये सप्लाई नहीं है अना शेडूल वन में आपने चार सप्लाई बेना सप्लाई के सप्लाई पढ़ रहे हैं बी ए आर इंपोर बिस्नेस जिसका इटी सी ले रखा यहां इसने लास्ट लें में देजिए हमने इन गुर्ष का इटी सी नहीं ले रखा अब हम प्री दे के तर अच्छा इस पर कुश्चन भी था कि आपने यहां पर फ्री जो कस्मा को दिये हैं यह सप्लाई ही नहीं है इसके बाद अगला कैट्रिंग के तरद जो हमने अपने भाई को दिया है फ्री और को दिया इसके बिसनस फंक्शन के लिए उसकी मतर्वाइब है इन्डीट सप्लाई ही नहीं है और फिर इसके बाद अगला पॉइंट था जी इसमें लास्ट पॉइंट एक ओल्ड कस्कमर्था जस्करन का बहु बली उसने परचेज किसी और से करी है यहां हमारी शहर में आया हुआ था हमें उसने बोला आप ट्रांस्पोर्ट अरेंज करके दे दो हम उस ट्रक वाले से बात करा दी रिंद्टा करेंगा तो अब हम तो सिर्फ उसको अरेंग करा करें हमने कोई इस बाहु बली को जो सर्विस दिये यह इसको कोई स्टिक बात आएगी अरे नहीं आएगी हम अनुसरफ घ्यू नहीं है लोग इसके पासपर थ रोट सर्विस वैस case scenario no.16 पर इसमें हमारे पास इसने जो MC की कुछ ही है पहला पूछा है बताएं कि value of outer supply जो exempt है GST ते अच्छा ये वाला case scenario जो अपने booklet निका ली थी तीस case scenario उसमें से यह वाला हटा ही रखा है फिर भी मैं करा रहा हूं एक इसमें गलती भी है वो बता दूँगा फिर इसमें सेकेंड पॉइंट है प्लेस अप्लाई तीस case scenario में 16 नंबर हटा रखा है अगर आप देखें कि तो लिए प्लेस अप्लाई आप ट्रांसपोर्ट ऑफ हाउसोल्ड गुर्स के लिए पूछ रहा है जी जो यह सर्विस दी गई है मतब गुर्स ट्रांसपोर्ट की बाते हैं एग्रिकेट टनवर पूछी गई है और फिर ईवेबिल की वैलेटिव कुछी गई है जो कोप्रेटिव सोसाइटी ओ दी गई अगर फिर नहीं है तो फिर कोप्रेटिव सोसाइटी इसमें कोप्रेटिव सोसाइटी की एक बात है हां अगर इनके अलावा को यहें रिवर्स चार्ज को प्रिया है जिसे इंत्री टुवेर्स चार्ज schemes वाली है दो हूँ होता है चलिए यह बात हमनें यहां अब पहला अपने पड़ा होगा जीटिये अगर ये गुड्स ट्रांसपोर्ट करती है एग्रिकेल्चिर प्रोड्यूस की जीएस्ट माफ होता है रिलीफ मेटरियल विक्टिम क्योंकि अगर प्रकरतिक आपदा आई है इंडिया में तो उनके माल को करता है इस माल को ट्रांसपोर करें इस पर जाए ने अंश्चन के जटर ने कि अगर ये student faculty staff के transport की service देरा preschool या school को ये एक्दम करता है educational institution TCS ऐसे अपने पड़ा होगा transport की service receive कर रहा है तो माफ होता है तो इसमें हम ये बात करें है preschool school के लिए माफ होता ही है अब Mr. B को ये ट्रांस्पोर्ट की service देने के लिए vehicle किराए पे चाहिए कि लिए माफ होगा अब से इन चूटे question में drafting में स्टेक ये करी है कि बी ने प्री स्कूल को स्कूल को रेंटिंग लिखा हुआ कि हमने रेंटिंग वेहिकल दे दिया है तो ट्रांस्पोर्ट फूरें फगेट इस साफ लिखना चाहिए था अगर गुष्ट्रन्पोर्ट को दी जाती है तो प्लेस अप्लाई क्या होगा जहां गुष्ट एड़ोर कि और हमारे में चरी निकालने के रही अग्री की डैपिले आही थी च्टरिवल एक्सपोर्ट ये व्ल कुछ आइड करते है क्या नहीं करते हैं हम नहीं करते हैं इंट्र डिसकाउंट के इंगर हम बात करें एक होधा ओडी सी ओवर डिमेंशन कार्गो देखो न कार्गो यहां से इसकी डिमेंशन से बाहर निकलता है इस वहिकल को चलना पढ़ेगा इसकी यहां पर 20 km बीच किलोमेटर एक दिन ना होता है लेकिन अगले एक दिन या पार्ट उप 200 km के लिए अपको फिर एक और अडिशनल डे मिल जाता है तो यह इवेविल की validity की बात है, फिर TDS की बात करें, तो Central Government का Department को इसने contract दिया है, Mr. A को पोस्ट, कार्ट शापने का, अच्छा जी, ऐसे State Government के Department ने स्टेश्पी सप्लाई करने का contract दिया है, ऐसे लोगतर अथोर्टी ने स्टीट लाइट का, और ये notified person जैसे PSU ने इसे मेशि अगर एक हो, अगर contract की value धाईलाग के ऊपर है, excluding GST देखना है, तो TDS कार्ट लेंगे 2%, लेकिन, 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 अगर ये लोग वो supply करें, वो exempt है, वो अगर exempt है, जती ये exempt है, तो TDS काटने की बात है, तो हमें जो value देखने है, धाईलाग की, तो TDS कार्ट है, वो excluding GST और taxable वाला value देखना है, एक्जम्ट वाला है, ठीक है, बस इतना ही point हमारे यहां पर यूद है, तो आईए जराद देखते हैं हम, इसे इस question में, हाजी, सुधरशन's Transport Agency, इसको STEL, stall बोल रहे हैं हम, इसमें, अपने SSC को, करा है ये राजस्तान में registered है, ये goods transport की थर्विस दिया करता है, और ये consignment review करता है, मतलब हम GTA है, हम GTA है, और हमने कुछ truck troller भी maintain कर रहे हैं, अब इसमें पहला, हमने farmers को agriculture produce की ट्रांस्पोर्ट की सर्विस है, एक्जम्ट है, नेक्स हमने Harris Country School को, बस ये किराये पे लिखने की जगा, इनको लिखने हैं, हम ट्रांस्पोर्ट की आपको, तो ये भी हम exam, मान रहे हैं, इंस्ट्ट ने से exam, हम local authority को, local authority पे, TDS वाला point भी था, local authority को हम release material transport करके दे रहे हैं, अब जिरा ध्यान दीजिए, relief material transport करके दे रहे हैं, ये माप था, माप सा, transport, अब इसमें TDS की बात आजी तो TDS कटे गाई, क्योंकि एक्जम्ट है, ये क्वेशन था, हमारे पास में क्या, ये वाला, पांचमा क्वेशन था, कि टेक्स, TDS बताईए, जो हम local authority को सर विजे रहे, TDS की बात ही नहीं, क्योंकि supply आपकी exempt है, supply exempt है, वाला बताएंगी, हाजी, अब इसके बाद, कहां तक आगे थे हम, यहां तक, relief material तक में, local authority वाल है, तो आप इसका goods transport करके दे दो, हम service money money bank को दे रहे हैं, हम इसके employee को नहीं service दे रहे हैं, हम registered person को service दे रहे हैं, क्योंकि इसकी payment money money bank कर रहा है, तो हम money money bank को service दे रहे हैं, तो money money bank कहां का है, बरेली UP का, यह एरा place अप्लाई होगा, तो एक question हम से पूछा था, कि आप जो transport की service दे रहे हैं, हाउस और good की, इसमें money money bank का बरेली UP place अप्लाई हो, क्योंकि हम registered person को दे रहे हैं, हमने तोल करके detail में दे रहा है, अब इसके बाद में अगला question, है, stall ने military chem के कुछ goods, military के कुछ goods transport की है, वो exam था, exam था, transported का exam था, पहले बता दी आपको, हम cooperative society को service दे रहे हैं, हमारी aggregate tenor में तो आएगा, हमारी aggregate tenor में आएगा, लेकिन यह taxable है, यह taxable है, यह taxable है, तो taxable में अभी तक यह money money bank वाला आया था, transport का हो, और taxable में अभी यह दूसरा यह आया, फिर इसके बाद हमने petrol pump खोल रखा है, यह non taxable अप्लाई है, एक्जम्त में आता है, एक्जम्त फिर इसके बाद में पांच लाख, पिर यह धाए फाड़े पांच लाख, और यह थाड़े पांच लाख, धाड़े 5 लाख, और फिर इसके बाद में यह वाला आपका 20 लाख पेटरॉल पंप वारा, यह 35 लाख यह तो taxable वाले हमने अलग लिए, क्यों लिए है, अब हम से aggregate पूछी है तो अगला उसने एग्रिगेट टर्णोवर जो हम से पूछी थी इसमें 35 लाग में एड कर दिया साड़े चार लाग यह हमारा हो चुका है प्ले सप्लाई वारा बजी अब ईवे बिल का पूछा उसने कह रहा है कि ईवे ट्राय है क्या जी हम एक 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 है स्ब्सक्राइब करेंगे को सब्सक्राइब कसी पने कि लिए है वेटनस दे की राद 12 बजे दूसरा दिन रहा होगा और आपका यह थर्स दे शुरू हो रहा होगा तो यहां पर हमारा यह वाला भी हम आ रहे हैं केस सेनरियो नंबर 17 पर हैं एक बार आप फड़ा बढ़ते इसके एमसी क्यों पढ़िये क्या क्या पूछे हो फिर हम बढ़ते हैं शऑन पैला गुष्त की टामर का पूछा है चकरंग iç जोड हाड़ वेर के लिए दूसरा सर्विस के टाम सप्लाई पूछा है त्राट ृष रम ट्रांस्पोर्टर पुछाए वहां आउट्वरड Fraktion फूर्थ में यहां टोटल वैल्य उप पूछ श मैंख है उपर टेक्स पुछा था आउट्वर्ड र यहां वैल्य्यू पूछी ओभी टोटल जिस्प्नेल है चलिए वापस आते हैं और एक इस से रिलेटिट कंसेप्ट मैं आपको रिवाइज करा दू के सिनेरियो नंबर 17 के गुर्स का इन्वाइज कब बनता था घर से निकलते ही रिमूवल के टाइम पे आपको इन्वाइज बनाना होता था ठीक है अब तो या गुर्स की मुवमेंट नहीं होती तो डिलिवरी के अब यह हमारा लास्ट बन गया तो टाइम सप्लाई क्या होता है या लास्ट विश्वाइज विच्यवरी दर्लियों ध्यान देने वाली बात यह है यह यहां डेट पेवन हमने बात नहीं कर लिए तो गुर्स के के इसमें एडवांस पर इसकी नहीं है जी सिर्फ सब्सक्राइब होता है सर्वेस के रिवर्स साज में डेट और यह अगर बाइर आइट कर देंगे अगर हम नहीं देते पांच बारा में तो फिर रिवर्ट चार्ज में अब हम आते हैं वापस है वापत आएंगे हमें पार्टनेशिफ हम है उस्तर पदेश की और हम दो विंडो फिटिंग सेल किया करते हैं तो फिर यह गुड्स होगे अब रिसीपन बता रहा जी हम है यूपी के हमें गुड्स पहुंचाने हर्याने में इंट्रसेट पहुंचाने राना सिंह पूंचाने है उन्टस इंट्रस से अधी चरण जींग करनादका भींग्यद ये 06 자 हमें पूछाओ तो यह देट अपिन वाइस और यह लास्ट देट वाइस इन दोन में से लिए 10 अक्टूबर 10 अक्टूबर 12 और 10 विचावर दर दर 17 और 20 अर्लियर 17 18 और 19 अर्लियर 18 अब इसमें यह दो मनें रेड पैंस से लेके यही चरंजोग राना सिंग के लिए पूछे मैं अब इसके बाद इसने अगला GST के रेट दे रखेंगे अब आगे बढ़ेंगे हरी मुकुन ने 2% के डिसकाउंट दीता है अच्छा इसमें एक चीज में और बता दूँ इस कोशिशन में थोड़ा सा कंशूज करने के लिए उसने बोला है उपर क्या कि 18% GST के रेट हम रिसीव के हमने यह वाली डेट रिवर्स है जब हम गुर्ष कान काते हैं तो रेलिवट होता है वह हमारी कोशिशन में है नहीं तो यह बेकार की लाइन है इसका कोई मतलब नहीं दो परसंट के डिसकाउंट हम देते हैं अगर पेमेंट एडवांस में आजा या पंदरा दि दिसकाउंट है अडवांस में मिला तो डूर्स कॉंट मिलेगा यह 15 दिन में कब्से रिमोवल हमने यह दे अदेड़ पेमन दे रहे हैं नहीं मिल रही है कोई डिसकाउंट इसक्टूबर को हमने रिमूव किया था बार अट्वांस में बिल चुकिया है यहां तो परसंट इ तो यहां कोई डिस्काउंट ने लेए ओके आगे बढ़ते हैं तो सप्लाइज सज गुर्स रिस्टीव हमने करिया साथ लोकल ट्रांसपोर्टर खाटू शाम से जो अन्रजिस्टर है उसने हमसे एक लाग रपाय चार्ज किये हैं अजि अन्रजिस्टर है तो उसने इन्वाइ अब रिवर्स चार्ज में हम टाइम और सप्लाई जब निकालेंगे हम से पूछा है इसने 22 अक्टूबर को इन्वाइज इशु किया था इसमें 61 डेज आट कर दो यह बाइस दिसंबर है इन दोनों में से अग्यर डेट कौन सी है 22 और 27 दिसंबर 22 दिसंबर तो टाइम सप् पर में और बाकियों के उपर में गोट के उपर में 18 अब इसमें हमसे और क्या क्वेशन पूछे है पहला दूसरा तीसरा तो हो गया हमारा फोर्थ ग्रोस टेक्स लिए आउट्वर्ड सप्लाई के लिए पूछी हरे मुकुन्द हाडवर्ड की हमारी सारी आई जी आई जी पर यार में से दो परसंट मैंस करेंगे और दो सत्तर में से दो परसंट बाकि तो तीन परसंट इस पर सीज़ा आठारा परसंट इस पर जी एस तो यह हमारा आंसर लिया है अगला क्वेशन इसने पूछा है कि हमें पूरी आउट्वर्ड सप्लाई हमने टोटल निकाल के 15 एक्स देना ही है प्लस एक लाग जो रिवर्स चार्ज वाली थी जिसमें जीटिये वाला था तो उस पर भी हमें देना तो तो यह भी हमारा केस सेनरियो हो गया मजेदार्थ तरीके से तो अब आती हम केस सेनरियो नंबर 18 पर हाँ जी इसमें अगें पहले हम पर देते हैं कुछ आइडिया लग जाएगा जी हमें इसमें इसने पहला कोशन पूछा है राम एंटरप्राइज की ट्रांस्पोर्टर है इसने जो एबीस लिम्टेट को सर्विस दिया बताएं कौन डिश्चार्ज करेगा टेक्स जन्री रिवर्स आजी होता है सेकेंड ए कंपोजिशन वालों को अपनी कंपोजिशन के रेट से एक परशन से टेक्स देना है लेकिन इसके अलावा रिवर्स चार्ज वाली अगर कोई सप्लाई है जीटी है से उससे भी हमें टेक्स देना होगा कौन सी सेटमेंट विधाता फांडेशन के लिए इनकरेक्ट है कोई चैटेबल या रिलीजिस ट्रस्ट है उससे रेटिट पॉइंट है चलो बस और एक प्लियर सब्सप्लाई के उपर में क्वेश्चन है यह 10-1-b 10-1-a पर क्वेश्चन है तो एक बार हम आते हैं कहां वा सब्सक्राइब आपको पता ही है अगर आप पांच या बारा नहीं चार्ज करते और रिसीपेंट रजिस्टर है तो वह रिवर्स चार्ज में पांट करते हैं तो यही पॉइंट है फिर इसके बाद कंप्रिशन स्केम 10-1-10-2 में अबोट करें आपकी प्रीवेश सेर्कित सब्सक्राइब दो यहां पर यहां पर यहां पर यह स्टेट की रणावर का देजिते हैं तेक्सेवल प्लस एक्जम दोनों आड़ा जाते हैं लेकिन ट्रेडर जो है सिरफ टैक्स रणावर का देता है यहां खास बात एक और क्या यहां पर सिरफ एक ही रेस्टोर्न सर्वीस कावमरी का वड़ है फिर यह तीनों मिलकर तीनों की बात कर रहे हैं यह थोड़ी सी सर्विस भी दे सकते हैं प्रीवेस सेट की टार्वर का पर्षेंट और पांच लाग रिचेवरी दे सकते हैं इसके अलावा ये इंटर सेट सप्लाई ना करते हूं और अगर रस्टून के अलावा कोई और सर्विस प्रोड़र है तो वह 10-2-a में कंपर स्क्रीम ले सकता है तो कि वह हमारा क्वेश्चन यहां पर है नहीं अब जिरा ध्यांग दीजिए यह वारी टर्णोवर की डेविशन आपने वहां भी पड़ी थी ऐसी ही थी ट्रेक्टेवल सप्लाई एक्सपोर्ट और यह स्टोक ट्रांसपर सेमी यूनिट पर एक्दम पने लोरी यह सब कुछ आता है क्या नहीं आता आपका जीस्ती नहीं आ यहां हम डेट क्रोड या 75 लाग की लिमिट निकाल रहे हैं नमबर दो जब टेक्स दे रहे होंगे पर उस तमय भी आड नहीं होगा ना तो अलिजिबिल्टी के लिए नहीं जब आपके करेंगे यह चैन वाड़ पर उस तमय भी आड नहीं होगा फिर इसके बाद हाजी 10.1 यह हमारा 10-1-B वालपाइट वहीं से पढ़ लेंगे और वहीं से समझ लेंगे इतने के लिए हम पढ़ते हैं हाँ अब यूपी के हैं लख्राओं में रेजिस्टर हैं और हम जो सेल करें यूपी में ही सेल करें मतब इंट्रास्टेट सेल करें हैं कमपूर्शन स्कीम के लिए हम कुछ सर्विस भी करते है अब इसमें के लिएह हम हमप्रॉचन के लिए प्रीवेइंशन कि की अंदर बेकार गे-घी यूप यह हम के इंकम दिया यह करोड दो लाक और नंव पच्छे जारु गया है तो एक करोड गया लाक पच्छे यह यह तो इसका 10 परसेंट और पांच लाक तो दस परसेंट गर लाक पांच जाएग तो यही इतने कि हम यह सर्विस की रिटेल यहां पर इन्हों ने दी है हमने जो सर्विस दिया पचाजार की दिया तो हम एक कम ही दे रहा है तो हम अच्छा फिर इसने एक दिया है कमपनी ने सर्विस लिया राम स्केटल आएर राम एंटर्फराइज लेकिन यह चर्ण सक्वेटल है लिकिन यह सीटल राम क्राइज से लगनों में थेस्ट है तो हम हमें रिवर्च चार्ज में घेटल फोगा है एक क्वेश्चिन ता इसने पूछा था पहला-पहला बताएं कि पहला क्लिए गांने कि इसके बाद इसनी यहां चाहिए प्र्वर्ड की हमारी क्या बूर्स की टर्वर है और इंट्रस इंकम नहीं एक तो तो हमारी दो उपर वाली आउटवर्ड सप्लाई बस यहीं हमें इसके बाद तो हमारी अगली इनवर्ड सप्लाई है यह राम एंटरप्राइज को यह ट्रांस्पोर्टर था जह उन टेक्स्ट पे करने की बात करेंगे एक तो यह 10 लाग 20,000 और यह परसंट टेंगे और जो ट परचेज इंटर सेट कर सकते हैं सेल नहीं कर सकते हैं पिर इंपूर्ट सर्वेस रेसेव दे रखें की है जी से रेसी थिव है अच्छा तो फिर शिवाद एडिशिल इंफोमेशन दे रखें और गातर वाउड वीटियल जो रेसीव किया है हमने यहां इस से लिएट़ बात ठीक हुआ खिंप डिखो फिर करा ही इंस्तियक्षिन इन्स्तिक्षिन दी इसको फार मतलब इसका मतलब अब जाथ ने खाम्मैंं का अभी जाथ ने अन्स चाथ तब तो यह थर्ड पार्टी अब हमारे से अगर पूछता है बताएं इसमें प्लेस और सप्लाई क्या होगा हम मुलेंगे गुजरात होगा लोगी यूप होता है तो यह यूपी से गुजरात में सेल हो रही है और अगला अभिजात ने अगरी सेल करी है इसके प्लेस यूप होगा है तो में ज्यूपी सेल होगा है तो पहले केसमें कुझरात प्लेस अपल्याट है शेकोड में यूप हमारा पाइशन पांचमा एंसी को यही था कि प्लेश प्लेश इस बिच में पहले केस में जो आखास ने अबिचा फिर अबीजात को बेचा उज़राथ को प्र यह बस इस ही के बेच यह यह इंटरस्टीं आज गेगा यह आपको स्टीट करना है अब इंस्ट्यूट ने जो अंसर में थोड़ी सी चलाकी खेली है इसे लिखना था आखास ने जो अभी जाथ को थे बना लो तो बहुत सिंपल हो जाएगा फिर जूड़ना मिश्किल नहीं होगा तो पहले केस में हमने गुजरात निकाला था यह ग सेकिंड केस्ट में हमने निकाला था यह यूपी तो यहां आपका यूपी आपका यूपी है बसे ऐसे क्वेश्चन में थोड़ा था उससे आंसर में कंफ्यूज करने कोशिश करिए इसने अकास में अभी जात को सेल करिया ऐसे लिखना था जो ट्रांजेक्शन अभी जात हम आते हैं वापस तो हमें अपने कंसर्प के हिसाब से पहले कुश्चन को देखो तो आसान हो जाएगा समझना ओके फिर इसके बाद विधाता फॉन्डेशन को चैटेबल ट्रस्स की बात यह बाद में पढ़ेंगे घ्रेट दे रहें अब एक क्वेश्चन हमारे इसने कि इंट्रस्के देखते रहें है एक करोड़ दो लाक और नो लाक पच्चन जा है और करेंट है हुआ सब्सक्राइब कर सकते हैं यहां पर हम पूरा तो यहां पर हम एलिजिबल है अगला कॉश्चिन इसने क्या पूछा हुआ जी अगर हमने ओप करी तो जुलाई महीने की तो जुलाई में ने में ट्रांस्पोर्ट वाली सर्विस भी है ठीक है तो हमारी दो सर्विस दस बीस और नो पच्वाइब पांच्व पिचास इस पर हम एक पर संदेंगे यह रहे तो सब्सक्राइब तो तो टोटल हो गया हमारा थे जो ट्रस्ट आपने एक्विशन के चैप्टर में पढ़ा था एंट्री वन में कि जो चेड़ेबल ट्रस्ट है सक्षिन 12 डबल ए यर 12 अवी में रजिस्टर है उसकी सारी अक्टिविटी माब नहीं होती जो चेरिटेबल अक्टिविटी होती है वह माब होती है और चेटव पब्लिक की हेल्ठी करना केर काउंटलिंग देकर जो मरने वाले हैं जिनकों अच्छाइट है करने हैं रिलीजिन स्प्रिचुलिटी और योगा की एडवांस्मेंट करना मदब जैसे योगा की क्लासिज कंड़कर यह कौन 12AAB की एंटिटी तो माफ है तो इसने अगला कोशिन यही कुछ है योगा स्प्रिफिट्विटी की जो फीस चार्ज कर रहे हैं वो और यह आग्वाफ है यह तो पहले बोलाइट ऑल अक्टिविट्विटी इंकरेक्ट फिर इसन बोला कि हमने सर्विट्विट्व करी कि यह वह ए डिसकस कर लिया और यही तीन पॉइंट से हमने डिसकस कर लिया चलते हैं अब हम अगले case scenario पर case scenario number 19 हाजे GQ वाला इसमें इसने क्या क्या पूछे हैं MCQ पहला अगर आप warehouse के owner हैं और आप बताएए क्या आपको अब होगी तो कंड़क बेसं कौन सी से टर्ण में से ट्रू है फिर इसके बाद सेकेंड कुछा है किसने समय तक गुप संभाल नहीं होगी इसमें तो कोई माथा पच्ची की जरूते नहीं है सीधी बात खतम है अगर आपने जो गुट जमुना एंटरपाइज को ट्रांसफर के उसके लिए बनाना है फिर मल्टिपल कंसाइनमेंट आप सिंगल कंवेंस में भेजते हैं अलग अलग कंसाइनर कंसाइनी का माल इस ट् क्यों यह है कि एक ट्रक में कई लोगों का समान जारा सब का इवेबल बना हुआ है इंडिविजल वड़ा क्या ट्रांसपोटर उन सभी इवेबल का नंबर से एक एकठा कंसुलिटिव बना सकता है नेक्स लास्ट जी पार्ट बी जो इवेबल का होता है वो क्या अपडेट कर सकते हो रहा है अगर हाँ तो फिर कितना टैम लिमिट है वह पताते हैं हम है एक बार इसमें जो कंसप्ट यूज है मैं एक बार वह आपको रिकॉल करा देता हूं और पिर हम चलेगी आगे के सेनरियो नंबर 19 पर हाजी अब ध्यान दीजिए के सेस्शन 12े अगर अगर हम विरहाउसिंग सर्विस के लिए प्लेइख सप्लाइं सप्लाय एन phenomenonません यह है नंबर 22 कि आगर सेस्पेसैविक के सब सेक्शन में कहीं ओर प्लेख सब्लाई कुझा नहीं है 12 3 से 24 तो फिर उस केस में हम प्लेख सप्लाई कहा निकाला करते हैं यह कहता है जनरली अगर आप रजिस्टर परसंट को सर्वीज देरें हैं तो यह हमारे यहां पर रेजिस्टर परसंट वाला ही पॉइंट है रहते हैं और उसका अड्रस रिकॉड में तब भी अलोरी करते हैं अचा इसमें हम हैं सप्लायर गजनंग हमारा एक वियर हाउस है हम हम सर्विस दे रहे हैं जी कि आपको महारास्ट्रा के महारास्ट्रा नाडू के महारास्ट्रा को अगला कौश्चन है ने पता हुआ है आपने पड़ा हुआ हुगा जो एग्रिगेट टन वर 20 लाख वाली कप देखें जब आप इंट्रस्टेट सप्लाई करते हैं सेक्शन 24 में 12 केस बताय हुए हैं जब रर्स्क्रीशन करना कंपल्सरी होता है उन मेंसे एक केस THIS है कि आप इंट्रस्टेट सप्लाई करते हैं लेकिन ऊतकी लिक ये थ्रैशल लिमित मिलती है अगर आप सप्लाई करती हैं यह सब सब्सक्रे करते ज्यां और 10 लला कर देखते हैं अगर सब्सक्राइब अगर हम भले यह इंटरसेट सर्वेस दे रहे हैं हमारी अठालग पच्छे जा रहे हैं जब तक लेकिन आपने एकाउंट्स के चप्टर में पड़ा था फिर सक्षिन पचास जार से उपर है तो आपको इवेवल बनाना होता है इसमें इनवाइस की डिटेल जाती है यह अगर आप ट्रक वाले के थूब बेज़े तो आप ट्रक वाले को पार बी अलोट कर देते हैं फिर पार भी वह भर लेता आपना वहिकल नंबर भरता है डॉक्वेटन नंबर भरता है और फिर गूर्स नंसाइन हो जाते हैं पार्ट ए भरने पर एक यूनिक नंबर मलता है अभी वह बना नम्बर नहीं है अग्वन चैकर में कई तरह इक पार इसमें जा रही है बना सकता है अब जिरा धान दीजिए एक मज़े दार बाद दो केसे में बनाना ज़रूरी होता है भले ही वेल्यू कंसाइमेंट की पटाजारते कम हो इन में से पहला अगर आप जो वर्कर के पास दुष्ट को मुग करें वो इंट्रस्टेड मोमेंट है इंट्रा तो नहीं इ इवे विल्स बनेगा यह बनेगा अगर आप जो वर्कर के पास भीज रहे हैं और अगर वल्यू पटाजार से कम है तब भी तब भी और एक होता है है हैंडिक्राप गुट्स के लिए वह हम डिसक्स करने रहे हैं यहां पहानी एक आपको बुक्स कितने साथ तक संभाल के र महरास्टा के मतब इंट्रा इसके लिए तो हम 15,000 वाली चेक करेंगे लेकिन दूसरा जमुना को भीजते हैं जमुना कहां कि मध्यपदेश तो महरास्टा से मध्यपदेश भीज लें यह इंट्रस्टेड मॉमेंट है यहां वेल्यू 50,000 से कम भी हो तो भी हमें इवेबल ब सकता है तो इसने पूछा था कि यह कुश्चन अबर ने टू भी कहता सकते है जी कि अब कितने साल तक संभालेगा जी बहस्ता में तक संभाल कर रखेंगा भुक्स अबकांस थर्ड कॉश्चन जी कि यह जो इवेबल बनाएगा जम बनाएगा जिए इंट्रस्टेड मोमन कर अच्छा एक इसमें स्पीड ओफास ट्रांस्पोर्टर था क्या यह बना सकता है और इवेबल का पार्ट भी अप्डेट कर सकते हैं कि अब आईए वापस आती है अब और पढ़ लेती है कुश्चन में और क्या पुछा है कंपनी कुछ रोव मेटल इंपोर्ट करती है और गजनन के घजनन नोहरे तो लाट वह रर्म कहां कि हम है हम है हम है वाह कि माहराष्ट्रा तोपियस क्या हो सो घृल साथ हमारी अग्रेट्र अब यहां पर एक कुश्चन पहला था क्या ओनर वेराउस को रिस्टेशन कराने जरूत है इसे रिस्टेशन कराने जरूत नहीं है हाँ इसे यूनिक एंड्रॉल्मन नमपर लेना हुए यह मैं डेटेल में आपको एक्स्प्लेंड करें दे दिया है अच्छा फिर इसके बाद कमटी रिकोर्टस मिंटीन करती है फिर दर नंव और इंपुट की बाते कर रखी बाकिपांट बैसे हमने करी ली है यह स्पीडो फास्ट एक ट्रांसपोर्टर है बता रहा है घीति है इस ते इलेटेड भी लिए है करी लिए है तो चलिए बस यह हमने चाड़ बना रखाथा कि अब हम आते हैं के सेनर्यों 20 करने से पहले एक बार फड़ा फट से इसके एम से क्यों पढ़ दिजिए फड़ा फट से पढ़ें पढ़ दिया क्या करा जी जी एसपी को क्या रश्टेशन लेना अगस महीने में और फ्रेश्यों लिमिट क्या होगी दूसरा नेट जीस्टेशन अगस के लिए पूछा था दिसंबर महीने की नेट जी एसटी पेवल पूछ रहा है इन दे स्टेट ऑ महारास्ट्रा प्रोवाइड इन्स्टोल करी है यूपी अगर आप इंस्टोल करते हैं तो पीएस सेक्शन तर्डवन्डी जहां पूर्ट होता है यूपी पीएस होगा इन्सटोलेशन की इसके लिए बताइए कौन से सप्लाइए टैक्स का रेट क्या लगेगा और फूर्थ जो हमने ओडर रेसीव किया है ओटो वील से मध्य परदेश में मशीन इंस्टोल करके देनी है इसके लिए हमें प्लेस्टों सप्लाइब करना और घ्स्टी कौन सा चार् करते हैं हां जी तो एक बार इसमें जो कंसेप्ट यूद हो है एक बने मैं आपको यादे लगूँ एग्रिगेट टैनोवर का मीनिंग आप जानते ही है बताने जो है नहीं कुछ खास यूद है इसमें ओकी एग्रिगेट टैनोवर तब आप निकालते हैं जब सेक्शन 24 में कवर्ण नो यह एग्रिगेट टैनोवर का कोई मतलब नहीं है अगर सेक्शन 24 में कवर्ण है अगर अगर हम निकाले संग्षिन 10 में किसके लिए अगर गुट्स असंबल करें कस्टमर की साइट पर तो यह जहां इंस्टॉल कर रहे हैं वो प्लेश सप्लाई होगा अगर अगर इसके बाद इन में से एक जो होगी यह आपकी प्रिंसिपल सप्लाई होगी इसका मतलब क्या होता है जैसे अगर आप एसी लगवाते हैं अपने घर पे तो इंस्टोल भी वही करने आते हैं मशीन सप्लाइब अधायर क्या है तो मशीन करके आ रहे ंचीन यहां पर फिर हम हाइस रेट लिया करते हैं हाइस रेट में हाइस रेट में पूरी वेल्यू पर वही लगा देते हैं बजी इतना ही कन्सेप्ट इसमयूर है अगस्ट महीने के लिए बता रहा है कि हम बिiquer करनाठ कー time अलग जगह पर बिजनस प्लेस है वहाँ वहाँ से वाले काम किया करते हैं अगस्ट महिने के लिए हमें सेल दे रखिया हमने टोटल हिया कोई जरूरत नहीं है टोटल करने की क्यों क्यों क्योंकि इन्वर्स अप्लाई डिवर्स चाज वाली है इसका सक्षिन 24 में हमारा रस्टेशन मेंडेटरी है इसने क्यों पूछा था हम से कि बताएं क्या जीएसपी को रस्टेशन लेना होगा अब इसके बाद फिर यह अब अगस्क्वेने के बाद दिसंबर महिने के रिटेल दिसंब और में हम मशीन बेचते हैं महरास्ट्रा से देवी जेकरनाटका से मद्र पदेश से उत्राखन तमिल नाडू से और यह इंस्टोलेशन के पैसे इतने इतने लिया घरते हैं इंपुट की परचेज और इंपूट सर्विस की परचेज दे रखे हैं नीचे हमें GST के रेट द सरसर गिस्पर 9% और यह डिए सब्सक्राइब करें अब इसने दिसमबर महीने के लिए माहराष्ट्रा से से लोगी है और मशीन उपी में इंस्टोल कर गया है तो महरा यहां इंस्टोल कर गया रहा है तो यह इंट्रस्ट सफ्लाई हो तो IGST लगेगा अब वहां से हमें IGST लेकर आना है मशीन प्लस इंस्टॉलेशन पर 18% लेकर आना है फिर इसके रहां नेट निकालना तो इंपूट और इंपूट सर्विस कह रहा है इसे विजिन स्टेट पर चीज मान लेना मतब यह इंट्रा मान लेना तो सेल का तो हमने निकाल लिया IGST लगेगा तो आईए सेल पर महरास्ट्र से लोगी थी ना तो 25 प्रसीन 28 लाग पर 18 लगेगा और यह इंपूट और इंपूट सर्विस पर इंट्रा माना था तो चे परसंट पर से पर से परसंट इस ती निकालेंगे तो हमने यह निकाला 28 लग पर 18 लग पर यह पाइट जादा है और फिर हमने नीचे निकाल रखा है नौर अट साट जाठ पर से परसंट ठीजिए अब मेरा क्विशन क्या पहले इजेस्ट को अठीज होता है इजर फिर अधर किया ओर बचा हुआ एज्ट के लिए तो इसने क्वेश्चन में पूछा है कि सप्लाई और मशीन और इंस्टोलेशन यह कौन सी सप्लाई थी कंपोजेट और कौन सा रेट लगेगा प्रिंसिकल सप्लाई बात खतम हमने एक्स्प्रेंट करें नेक्स ओटो विल्स यह कहां कि मशीन हमें यह कहां पर एंटर सप्लाई होगी इस प्ले सप्लाई मतर ब्रेश बात करता है चलिए हम आते हैं के सिनरियो 21 पर हाज आए अगें पहले इसके पढ़ लेते हैं पहला क्वेशन इतने पुछा है बताएं ओपनिंग स्टोप पर नए रजस्टेशन के टाइम पर आई टी से कितना वालेगा सेक्शन एटेइं याद करना पड़ेगा दूसरा क्वेशन पुछा है कौन से सट्मेंट सही है रजस्टेशन के रिगार्डिंग में तीसरा कौन से सही है इवे बिल के रिगार्डिंग में अगर आप आई सी रिट उगलका बाद से सी पॉर पर भीज रहे हैं फिर कौन से सही है कंटेशन हैं अगर और प्र पांचमा कौन से से स्टमेंट नेपाल भूटान के रस्पस में सही है तो इच्छे लिए वापस आते हैं जी अब मैं एक बार आपको इसमें related जो concepts हैं वो recall करा दूँ case scenario number 21 में क्या section 18 में आपने पड़ा हुआ होगा कि अगर आपकी turn over registration limit से ज्यादा हो जाती है 10-14 लाग से तो आपको 30 दिन में registration के लिए अप्लाई करना होता है उससरोड इलाझ तो जिस दिन 10-14 लाग इंपॉर्ट करूद उससे पहले वाले देन जो approach हुआ अंसे जिए दिन जर्शेशन मेड़ा उसह पहले बंहरे में यह वला जुन है कि जिए जिए दिन 1240 लाग crosses हुआ है उससे पहले बाद जो स्टोग होगा उसका हमें क्रेड मिल जाएगा फिर इसके बाद एक साल से पुराना स्टोग होगा तो क्रेड नहीं मिलेगा फिर इसके बाद रस्टेशन के अगर हम बात करें अगर आपकी टरणोर 20 लग क्रोस हुए अब आप रस्टेशन के अपलाई कर माल इंपोर्ट हुआ कस्टम पोर्ट पर आया है यहां से यहां से कस्टम के निगरानी में जा रहा है तो जब पोर्ट से पोर्ट पोर्ट जा रहा है तो इवेबल की जबत नहीं होती है क्योंकि यह कस्टम की निगरानी में ही जा रहा है है रूल 33 इसमें पॉइंट है हमने कोई ग्रीन सस कस्टमर के नाम का जमा कराया है और वह हम कस्टमर से रेंबर्स करा रहे हैं तो यह हमारी वल्यूम एड्ड नहीं होगा क्योंकि हम प्योर एजन की चारो करनेशन को फुल्फिल करें लेकिन हम ट्रांस्पोर्ट के सपैसे उस करवे दे माप में और यह पहले इंड्या में माल मंगाती है वहाँ प्र नेपाल में जाते हैं यह जब एक सपोर्ट करते हैं वह भी वहां से पहले एक छोटे पे रही है दो पॉंट में बताः हुआ है कि कहानी की हमारा गुरगांव में हट आइसरी यूपी में और आइसरी देली में यहां उल्याएव भारा करते हैं आगे पुरन गंट्री में भीजाए इतनी कहानी बताईए और इनके इन्वाइस हम इन दोनों ITV से एक्षियू कर देते हैं अच्छा फिर इसके बाद अब यहां से शुरू कर रहा है यहां तक की अग्रीगेट ट्रूवर हमारी 20 अच्छीट कर रहे अगर हम ने जिस दिन जिस दिन आपलाई कर दिया कर दिया तो हमारे पास इस हमें कहां से मिलेगा प्रस्टेशन मिल रहा साथ दिसम्मर को लिगें मिलेगा अकटी सब्सक्राइब जो तीस अक्टूबर को स्टोक पढ़ा होगा उसका में इसपर के बदाया 50 लाग है इसका में पश्चन सावारा कि हमें पहले पटाइब प्राइमरे बिजनस एक्सपोर्ट का यह इंपोर्ट एक्सपोर्ट कांटेनर की है जुलाई में हम एक ओडर मिला कि अध्यों का इसरा है हम सी पोट पर ले के जाते हैं अंध्य बना रहे है यहां यह बना रहे है बनाने की जरूती है रूल 1,3,8,14 क्या कहता है इस इस जब आप कस्टम पोर्ट से आइज़ी या आइसीडी से कस्टम पोर्ट जाते हैं तो हमारे को एवैबल बनाना नहीं होता तो एक इसी पे क्वेश्चन था कि क्या यहां कौन से जर्टम करेक्ट है इवैबल के रेस्पेक्ट में हम इवैबल बनाना नहीं है एक सेक्ड़ कोशन भी करते चलते हैं अगर हमारी वीस लग क्रोस हो गई तो हमारी तीन स्टेट में प्लेस थे तो क्या तीन जगा देवी यूपी हर्याना में रजिश्चन कराना प थे करोस हो गए तो आपको रस्ट्राणा हो गए अब वापस आते हैं यहां तकहो गई अब ग्रीन हमने कस्टमर के बियाप पर जमा करा कर आया थे कर आया है एक अगले दो पहला हो गया दूसरा हो गया तीसरा हो गया फॉर्थ प्वाइंट्स चेह जिस एक्स्क्लूट और रांपोर्बोर के फिर पाँचमा नेपाल भुटाइन के रेसपेक्ट में हमारा नेपाल भुटांस के रेस्पट में एक्जम्शन ओगी इसके बाद हम आते हैं केस ुर्ख अगें अगर बीच में ठक जाएं तो class broke के लिए बाद में देख लिए यूट्यूब पर आउलेबल है ठीक है ना ओके तो आईए case scenario number 22 पर हम आ रहे हैं इसके पहले M से क्यों पढ़ने के लिए क्या दिया है जी हमने service import करिया महेश ने बताएं supply है के नहीं है दूसरा date of payment क्या होगी saving machine के लिए तीसरा महेश कंविस्टन स्कीम के लिए eligible है के नहीं है 10.1, 10.2 में और 4 टीडियत की बाद बस जी तो एक बार आप इसमें ये point पढ़िए क्या दिया मैं इससे related पहले एक बार आपको क्या याद दिला देता हूं इससे related कुछ points आपको याद दिला दिला देता हूं क्या हुआ जी case scenario number 22 family related person की reflection में आता था member of same family related person में अगर हम बात करें ये तो आप तो हैं ये आपके बच्च और आपकी वाइफ ये आपपे dependent है ये independent है रिलेटीड ही है लेकिन आपके पेरेंट ग्रांट पेरेंट ब्रदर और सिस्टर ये तभी रिलेटीड स्ट्टिया अब इसमें हमारे करेंस्ट में ग्रेंड पेरेंट और ब्रदर बोल एक तो要स आपने अपने वाग्राइड आपने बैसे सर्विस इंपॉर्ट करिए ये अगर सर्विस इंपोर्ट करिये और आपने पैसे दिये हैं पैसे दी हैं फिर ये business purpose के लिए service ली हो या other business purpose के लिए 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 दोनों ही किसी ना supply तो हमने brother से service ली एक question में वो supply होगी हमने पैसे दी रहे हैं अब इसके पाद exemption को point इसमें पूछा नहीं हो मैंने extra बताया आपको क्या कि अगर business purpose अगर आपने पैसे नहीं दिये पैसे नहीं पैसे नहीं पैसे नहीं है क्यों कि इन्डिपेंडेंट अगर यह अगर आपने नहीं दिया है तब ही supply होगा अगर आप वह आपका सब्सक्राइब नहीं है फिर इसके बाद हम बात करें में इसके बात करें यहां सिरफ एक ही रेस्टरंट वाला ही कमें में तरह सर्विस कोड़र लेकिन उसका पॉइंट है नहीं अब हम इंट्रस्टिट सप्लाई करते हैं कब्र सुस्क्राइब के लिए अब एक सेक्शन 14 आपने पड़ावा होगा जब GST का रेट होता है अब इसमें वह कुछा हुआ बाद कुछी है जो आपका डेट ओप्यमेंट होता है वह कौन थी होती है बुक्स में इंट्री या बैंक में क्रेडिट विच एवर इदर जैसे आपको चेक मिला आपने ब्यूर्स वैं इंट्री कर लिए बैंक में प्रेड़ होगा तीं-चार दिन बाग तो दोन में जो अध तो आपका डेट पेमन का फर्मुला यही रहेगा लेकिन अगर पांच जुलाई के बाद आपके बैक में क्रेट हो गया तो तुमने जान बुछ कर बैक डेट का चेक ले लिया होगा 30 जून का या उससे पहले का और बाद में जमा करा होगा तो हम इस केस में अगर तुमने ऐस में अथा किया है ध्यान रहे आपने बैक डेट का चेक ले लिए लिया टिका अम मतलब हमने बोक्समर्त में इंचरेंड में इस कुष्चिन में बैक डेट में ड़िएंस रिट में След करेच इन हुआ तो हमारा एडिटो पेमंट का फॉर्मला बुक्स में एंट्री अमें में क्रेट ही रही तो फिर इसके बाद TDS वाला पॉइंट आप जानते हैं क्यों इसने बोला हमें गुट्स डिलीवर करने हैं तो एल्व लव दौन के इसमें गुजरात आ रहे हमें ईलीवर करने हैं तो एल्व ज़ यही थी रॉइन रिसीपेंट जो है वह देली और है और चाता है गुजराट वाले घेस्ट काहते हैं वे लेगा तो इस ही पॉइंट पर कुश्चन है चलते हैं हम आगे तो महेश एक परसन है गुजरात का और इसने डिजाइनिंग की सर्विस लिया अपने ग्रैंड फदर से डिजाइनिंग की सर्विस लिया इतका मतलब इसके पापा इंडिमेंडन और वैसे नीचे दिया भी आई तो हम अब हम अब हम यह सर्विस ले रहे हैं कि पापा कहां पर है हैं इंप्रोब सर्विस है बिना फ्री में ले रहे हैं यह सप्लाई ही नहीं सप्लाई ही नहीं फिर आर्किटेक्ट की सर्विस अपने भाई से ले रहे हैं दो लाक रपाय दे रहें पैसे दे रहे हैं तो यह तो पैसे नहीं दिए तो पहला कोशन हमारा यही था कि बताएं इन में कौन सा केस में सप्लाई है तो जो भाई से लिए सर्विस वो सप्लाई है एक्जम्शन का पूशा नहीं मैंने आज नीचे डिटेल में करके दिया दोनों ही नौट रेटेट परसन है लेकिन यह भाई सो जो लिया सर्विस पैसे दिया ना इसलिए सप्लाई है फिर आएंगे वापक इसके बाद इसने बोला मनोज फ्रीलांस टेश्टाल डेजाइनर है इनके लिए और उनकी यह डेट ही है मैशीन 6 जून को इंस्टॉल की 15 जून का इन्वाइस है तीन अगस को बुक्स में एंटर करा हमने पेइमेंट का चेक मिला हमें और 9 अगस को में बैंक में क्रेड हुआ है इसके बाद नहीं लगेगा तो 3 अगस और 9 अगस बुक्स में एंटरी और बैंक में क्रेड विचावी दर लिए तीन अगस हमारा डेट अगस होगा हमारा इसके बाद आगे बढ़े फिर इसने नेक्स फञेंशल एर की हमारी ये टर्वर बताई थे हम टेक्सिबल सप्लाई एक्जम सप्लाई यह कर रहे हैं अगले साल के लिए इसने बतादे हम अगर आप इंटरस्ट्रेट सेल करते हैं तो आपको कमपेस्ट्रेम अलाव नहीं है तो इसने क्वेशन पूछा था कि क्या हमें कमपेस्ट्रेम मिलेगी क्वेशन 3 नहीं मिलेगी क्योंकि हम इंटरस्ट्रेट सेल कर रहे हैं इंटरस्ट्रेट सेल कर रहे हैं हमने एक लास्ट इसने टीडियस का क्वेशन पूछा हुआ और उसी पर वही ही पॉइंट है लास्ट बचा हुआ कि महात्मा गांदी की जनम दिन पर बर्स एन्वर्सर इसके पर एक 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 यजड लिमिटेट से हमें कॉंट्रेक्ट मिला है यह एक डेली की कंपनी है रिसीपेंट के हैं और हम यह गुजरात नहीं करने है तो यहां पर हमें बोल दिया क्वेशन लास्ट क्वेशन था कि बताएं टीडियस क्या होगा निल हो गई अब के सेनारियो नुबर 23 अगें पहले इसके हम एम से क्यों पढ़ देते हैं क्या पूछा वाई जी पहला पूछा है प्लेस वाली कहानी है फिर इसके बाद सेकेंड टाइम पूछा हुआ है गोड्स के लिए देट पन वाइस से लास्ट देट वाई पूछा हुआ है और अब इसे करने से पहले एक बार मैं पहले आपको कुछ चीज़े याद दिला देता हूँ क्या जैसे यह हाजी के सेनरियो 23 प्लेस अप्लाई 10-1-b का यह यूद होगा हाजी किट ने ऐक सेल कर दी है Cisco किट ने टी एमटे आगे सेल कर दी है Cisco अब इस टी एम्टे ने इंस्ट्रक्शन दी इसे किट को कि तुम बिल तो हमें बना कर दे दो और शिप्टू कर दूँ तो यह वाली जो ब्ल्ट ट्राजेक्शन है और उसके बना के है ईलोट है अंद्रपदेश है हैजरबाद इंट्रसे सप्लाई यह यहां यहां फैस यह यहां इसमें हम प्रिज यह जहां शक्रेय कंक्प्लीट हो रही है गुझा मैंने चार्ट आपको बनाकर दे रखा वैता है इसका पूरा तो अगर आप यह वाला चार्ट देखें पेज देंबर 71 पर किट ने टीम्टी को बिल बना कर दिया है तो जिसको बिल बना कर दिया है है तो अगला पहला क्वेशन यही है कि टो टीम्टी के लिए अगला टीम्टी ने जो साक्ति को सेल करी है इसके लिए यह आपका भोनेश्य पूरा डिटेल में आपको सोल दर करें रहे हैं अब अब इस क्वेश्चन में हमारे को अगर पढ़ेंगे पांच मई को अपने इन्वाइस की लास इन डिलिवर हुआ लिमूव हुआ चे मैं को तो लास्ट इड़ों कितनी है जी चे मैं तो इन दोनों में जो अर्लियर है पांच मोश्य में यह मारे टाम सप्लाइए होगा तो साइकन कोशन में टाम सप्लाइए हमारा पांच महीं होगा अब वेल्ली की बात पूछी है जी अब मैं पहले और कंसप्स आपको रिकॉल करा देता हूं और फिर हम यहां से पढ़ लेगी जीद को ठीक है तो और कंसप्स एक बर आप देख लीजिए टाइम और सप्लाइए का मैंने आपको बता ही दिया गुर्ष के एडवांस पर GST नहीं जाता जिरा ध्यान नहीं क्यो कोई ट्रक में लोड करना पड़ा ट्रांसपूर के पैसे लिए अगर वो हमसे रिकवर किये गए हैं वह हमनी वेल्यू मैट होगी नेक्स लेट पी का इंट्रस्ट वेल्यू मैट होता है जी फिर इसके बाद डिसकाउंट पोस्प्लाई वाला सप्लाई करने के बाद दिया अगर वायर उसका क्रेट डिवर्स करता जो क्रेट नोर्मल कारगो एक दिन में 200 क्लिमेटर चलना अगले पार्ट ऑप 200 क्लिमेटर के लिए आपको एक दिन एडिशनल विल जाता है जीटे के हम बात कर चुके हैं क्या कि आप खुद फूर्वर्वर्ट चार्ज में देना चाहें को 5 बारा अगर नहीं देना चाहते है आप डिवर्स चार्ज में 5 को यह पांंच से देख लीजिए तो विए को सेल करिए 60 लाग की फिर क्या कॉंट्रेक्ट है एडवांस हमारे को हम दे रहे हैं उसको साथ लाग का तो गुर्ष की अडवांस पर घीएस्टी नहीं होता अगर 30 माई तक पेमेंट हमने दे दी तो कोई लेट चार्जज नहीं 30 माई के बाद डिले हुआ तो पहले 10 दिन के डिले के लिए 5,000 पर डे फिर इसके बाद हमने 30 मां को कर दी है तो हम ने तो कोई डिले किया नहीं तो हमें इंटरस्ट नहीं दा दे अच्छा पिर डिसकाउंट की बाद हाष में अगर आपने 100 प्रसेंट और यह अंटायर प्रसेंट अगर इनलों के भीश में मिला तो आपको डिक्राइट मिलेगा पहले पांच दिन पेट और इंवारेस बना एंवारेस बनने के पहले पांच दिन दिन में अगर आपने पेमंट कर दी तो 15,000 का डिसकाउंट है, 6 से 10 दिन में 10,000, 11 से 15,000, 8,000, 15 दिन के बाद कोई डिसकाउंट नहीं मिलेगा, हाँ जी हमने पेमंट कब करिये, हमने पेमंट अठारा मही को सारी कर दी जी, इस सेकंड में को अडवांस दिया था, फिर 30 परसं पांच मई से 18 मई, पांच मई से 18 मई कों सा दिन बना, तेरवां दिन बन रहा है थी, तो हमने 13 दे को सारी पेमंट कर दिया, तो हमें 8,000 का डिसकाउंट बिलेगा, तो जो 50,000,000 की वशीन थे, इसमें 8,000 का डिसकाउंट मिलेगा, अच्छा, और बायर इसका क्रेट रिवर फिर अगली बात हमने ये गुष्ट ट्रांस्पोर्टर के थ्रू भेजिया है, ट्रांस्पोर्टर ने सप्लायर से 1,500,000 ये चार्ज की है, तो हमसे रेकवर करेगा, फिर उसके बाद ये इवेबल के बाद पूछ रखी है, 445 किलोमेटर की हमने 445 किलोमेटर दूर भेजा हमा कि श्माए को एवेबल बना तो पहले 200 किलोमेटर के लिए एक दिं अगले 200 किलोमेटर के लिए दूसरा दिन पाट ऑफद 0 2,500 के लिए तीसरा दिन तो तीन दिन मैं हमारा एवेबल वहलेट रहेगा, तो 6 मही को हम से जो बिल ये वे energ हुआ, पहले दिन 7 मही राद 12 नो मई एंड हो रहे होगी दस मई शुरू हो रहे हैं तो इवेबल की नो मई की रात बारा बजी दस मई शुरू हो रहे हैं अब हमारे पास question में और question बस जी अब इतनी कहानी थी खदम हो गए अब इसने हम से question क्या पूच यह है प्लाइब पूचर यहां थी जो वेल्यू थी एक तो यह साट लाग तो थी इसमें से 8 जार माइनस करना है प्लस करना है तो हम नहीं देखो शाट लाग में अगर बताईए तो बताइए value supply क्या होगी अब जिल ध्यान से देखिए हाजी पांच मही का बिल था पांच मही का बिल था पंदरा जिन एड किया बीस माई तक अगर हमें payment मिल जाती तो डिसकाउंट मिलता बीस माई के बाद payment मिली तो कोई discount नहीं है अब एड़े पेमट मतरी है तीन जुन को 20 मही के बाद 28 मही को 20 मही के बाद 20 जुन को यह आपका 20 मही के बाद तो discount किसी भी case में नहीं लेगा हमने लिए payment in in date को है क्योंकि 20 मही के बाद आ रही है discount किसी भी case में लेगा अब interest कि बात कर लेते हैं interest किब लगेगा हमारा पांच माई प्लस 25 दिन का उसनी टाइम दिया था में तो 30 माई तक पेमिट आ गई तो कोई इंटरस्ट ने लेता था तो अब उस टेवल से देख लेते हैं कितना कितना इनका दिले है तो निया चार दिन का डिले है तो कहां गया दो यह तो हमारा 20,000 घी होगा डिले वाला अब जिरा 21 दिन का डिले है तो यह यहां पर फूल कर आए बीस दिन के लिए तो एक दिन के लिए दजार पर दे तो एक लाग चालीस हजार हमने लिख दिया अब इसके बाद हमें क्या करना है अब तो हमें वहल्यू निका रहेंगे यहां पर इसमें हम डिसकाउंट लाइस करेंगी सब्सक्राइब करना है यहां कुछ सीधा क्योंकि ना इंट्रस्ट है और यहां पर एक सब्सक्राइब किया यह यह चले आगे जी आई एक पर केस नेरें नेक 24 करें जी 24 में पहले इसके पढ़ लेते हैं क्या पूछे हुए हैं पहला कुष्चन है ब्लॉक बताना है मोटर वहिकल पैसेंजर वहिकल ब्लॉक रहे होता ना तेरा से कम वाला सेकेंड एलेक्टनेक कैश लेजर से स्टेपेल को क्या पे करना पड़ेगा अगर यह रूबा के थू सप्लाई कर रहा है मतब एको के थू सप्लाई कर रहा है तो नेक्स टीसियस कितना क्लेक करना होगा रूबा यह एको मर्स अपरेटर है इसके लिए जुलाई अगर सेप्टेंबर तीनों के लिए पूछा है उपर जो पूछा था वह सि तो वापस आ जाते हैं हम अपने case scenario number 24 पर एक बार इसमें जो concept यूज हुए हैं मैं आपको recall करा देता हूं case scenario number 24 में हाँ जी आपको दिहान हो आपने ऐसा 17.5 में पढ़ा हुआ है क्या कि अगर 13% से कम वहीकर है तो credit block है लेकिन तीन cases में मिल जाता है इसमें अगर आप परचेज करके आगे further sale करते मिल जाता है second यह वाला हमारे में यूज है कि passenger transport की service अगर आप दिया करते हैं तो मिल जाया करता है हमारा यहां पी यही वाला यूज है यह कार चलाना से जाते मिल जाता है तो हमारे यहां पी यह वाला यूज है कि अगर अपनी वेबसाइट से जमान बीच रहे है अपनी वेबसाइट के त्सु लोगों को सप्लाई करने दे रहे हैं ऐसे खुद भी बेज सकते हैं अपनी वेबसाइट से या औरों को भी बेजने देते हैं कि इन्होंने क्या बोला जो और अपनी वेबसाइट से बेंडर बेजता हूं मैं इक वेबसाइट है वो उसको और ऑपरेट मैनेज करता है फिर इसके बाद एक चीज में आपको याद दिला दू हमें ऐसा कुछ चार्ट किया था क्या अगर आब बुर्च की सप्लाई इकॉ जैसे फ्रेशल लेमेट क्रोस करें फिर आपको इंत्रा के लिए रस्टीशन कराना जरूरी है अगर आप रस्टीशन करा रही है तो फिर आप धी चार्ज करेंगे सप्लाई और इकॉमर्स ऑपरेटर क्या करेंगा टीस इसको मैं एक बार रिकॉल करा दीता हूं ऐसा आपने से किया हुआ है क्या हाँ जी मिस्टर ए ये अमजन के सुगोर्स ब्रूर्स बेचना चाहता है अगर यह इंट्रा यहां देखो मिद्ध देली अमेजन को इसने ओडर दिया कि मेरे को ये फॉन मिस्टर ए इक था इममजन इसको forward कर दिया कि भी अपना फोन भेज दी अब मिस्टर ए भी देहली का है मिस्पी भी देहली के इंट्रा से सप्लाइए मिस्टर एक को कराने जूरत नहीं है जब तक इसके सब्सक्राइब नहीं कर जाती है अगर एक बार क्रोस कर देखे तो फिर से जी एस्ट में करा रहा ह अब यह इन्वाइस में जी चार्ज करेंगा और यहां पर अमेजॉन यह क्या करेगा यह टीस क्लिक करेगा वन परसंट जी पर फाइप परसंट सी जी एस्ट जी अगला एक एक ग्जंपल देखिए मिस्टर ए अब यूपी वाले को यूपी वाले यहां से उड़ रहा है य आई जी एस्टी चार्ज करेका और यहां पर टीसिय पर तीसियाध करेगा वन परसंट आई-जी एस्ट वाला अब आपको एक और चीज Mmm स練 पर यहां फर्क आइमबला करने के जोड़ा कुर सब्सक्राइब आपो अगर द explosive है भूर आपने की जले लिया फिर यह तरह है एक जाओगे चार सर्विस को छोड़ करेंगे और जम्मा कराएं तो यही आपको चार्ट में था क्या अगर यहां पर यहां पर यूद भी है पसंजर ट्रांसपोर्ट की सर्विस इसमें पर आइए यह ओमनी बस को छोड़ कर अगर आप ओला उबर के सुझे रहे हैं यहां कोई टीस की बात नहीं है यहां इस एकॉमर्स अप्रेटर ओला उबर को ही जीस्टी दिना होता है याद आ गया जी अब भले हमारी टर्नओर कितनी हो यह हम रस्तर भी है हमारी टर्नओर तद्विस लाग से ज्यादा भी है हम ड्राइवर की या कंपनी जो है इसके टर्नओर तो प्रेश के पे रहेंगी यहां कोई टीस की बात नहीं आएगी एक आपने पॉइंट पड़ा था किसके लेकिन अगर कंपनी यह कंपनी सर्विस दे रही है इस अबर क्वेशन नहीं है कि अगर हम ओला उबर के थू के जगह रूबा लिखा हुआ है अगर आप एक चार्ट कंप्रीट हो गया गुड़ अगर आप एक ओमर्स अपरेटर के थू बेच रहे हैं आप दे रहे हैं अगर पहली चार सर्विस जिसमें एक मैंने पैसंजर ट्रांसपर्ट अपको याद दिलाई एक रेस्परेंट वाली है एक होटल रूम बुकिंग इन के लिए इको ही रेस्ट कराता है इको ही घेस्ट पे करता है कोई टीचर्ट के बाती बाकि सर्विसें के लिए वही गुड्स जैसा ही सप्लायर जीएश्ट पे करेगा और वो जमा कराएगा ठीक है अच्छा जी फिर इसके बाद एक दो चीज़े और मैं आपको याद द लिए अंदर्स्टर रसीफन घौण आपने सर्विस भी तो जहां से परेंटर करेगा और इसी से कनेक्टेड यह था रिटर जर्न जर्न वाला रिटर जर्न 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 जा रहे हैं आप अन्रस्टर रहे हैं तो पहले केसमें देली से मुंबई में देली पीर्स होगा जब वापस आएंगे तो रिटर्न जर्न जर्न है तो मुंबई में बात यहां पर कहना जा रहा है फिर इसके बाद में टाइम उस अप्र जानती है इन्वाइस आपको 30 दिन में इस्यू करना होता है अगर आपने 30 दिन में इस्यू किया तो सक्षिन 31 के टाइम आपके साब से इस है अब हम आते हैं अपने के सेनरियो पर हाँ जी के सेनरियो 24 में इसमें बोला कि हम एसी पॉन्टेक्ट कर इस प्रसेंजर ट्रांसपोर सर्विस दिया करते हैं हेलो तो क्या जो हम मोटर वहिकल पर चीज़ कर रही है क्या वो 13 से कम भी क्यों ना हो हमें क्रेट मिल जाएगा तेरह से कम प्रसेंजर वहिकल का क्रेट मिल जाएगा लेकिंगे इसमें प्रसेंजर 844पय क्या होगा पहला ब्लॉक क्या होगा वाटर वहिकल के जो अपने पार्षेंज करीं कोई भी की ब्लोक्त नहीं हो गया दे रहते कम भी हैं तो भी कर्ड मिल जाएगा फिर बढ़ते हैं आगे फिर हमने आगे पढ़ा इस क्वेश्चन को इसके पास यहां से बोला जुलाई महीने थी रूबा ने एसुसेट कर लिया है अपने बिजनस को बढ़ाने के लिए यह कंप्री जो थी इसने रूबा के तर अगले पैर में रूबा के थे रहे हैं अपनी बुकिंग की बात करते हैं अब यहां पर कुछ ओडर नंबर दिया है और नीचे एक लाइन दिया है कि हम इन्वाइस उसे दिन इशु कर देते हैं जिसन ट्रेवल वाली डेट होती है मतलब यह सर्विस देने वाली डेट 30 डेज में इन्वाइस इशु हो गया तो हम टाइम से स्क्षिन 31 के टामने वड़ी के हिसाथ से इसु कर रहे हैं तो सेम डेट जो डेट ऑप ट्रेवल है वही हमारी डेट ऑप इन्वाइस हमारे पास अब यह कुछ डेट ओडर और डेट के रखे हैं डेट अप ट्रवल की स यह वाले दो कुलम्स इस से हमारा टाइम सप्लाई निकलेगा और उसने इन तीन ओडर के पूछ जो मैंने रेट से टिक किया है CA 234 यूव 777 यह यह डबल जी नोगर इन तीन के लिए उसने टाम सप्लाई पूछा था तो पांच जुलाई और तीन जुलाई विज़वर 6ES-3 जुलाई सफ्लाई शो आप पंश की देगलें यह हम्सर को टाइम सप्लाई का था ताइम सप्लाई और फैव था थालय हमने नीची एव ही डेट ट्रेवल ही हमारे डेट ऑप्एक्आ निकाल दिया अब प्लेजर विजी स्पलाई पूछा लिए हमारे पास प्लेस अपलाई पूचा हुआ या टिक किये इसका हम से पूचा हुआ है अब प्लेस रप्लाई के लिए पसंजर ट्रांस्पूर्ट सर्विस है तो हमें देखना है customer का status जो first और third है यहां unregister unregister है तो जो starting city होगी वहीं से वो convince में एंबास कर रहा होगा जी तो बैंगलोर और हैदराबाद पहले case में प्लेस अप्लाई होगा यह first और third case में है जो second case है इसमें वह registered है तो registered person का प्लेस हम प्लेस अप्लाई लिया घाज़ा है तो हमारा बैंगलोर हैदराबाद है यह हो रहेगा प्लेस अप्लाई तो देखेंगे हमारे पास यह प्लेस अप्लाई का जो question पूछा था question अब इसके बाद यहां तक हो गया अब अगली डिटेल दे रहा है कि प्रसंजियर ट्रांस्पोर की सर्विस यह सब्सक्राइब प्रसंजियर त्रांस्पोर के सर्विस जो रूबा के थू दे रही है यह चार सर्विस जो नोटीफ है नहीं से एक सर्विस है ना प्रसंजियर ट्रांस्पोर सर्विस हम रूबा के थू दे रहे हैं जी अगर क्वेशन में जैसे अब अगर आए तो अमेंडमेंट हुई है वह ओमनी बस वाला पूंट पूर सकता है हम चूके कंपनी है स्टी पील कंपनी है लिमिटेड है अब यह इसमें डाल सकता है अभी टीसेस की बात नहीं आएगी वह खुद GST दे रहा तो खुद का टीसेस कैसे काटेगा टीसेस की बाद तो चार सर्विस के अलवा आती है तो यह जो आप क्वेशन जो बच्यों को कर लेती है हां यह ब्लॉक कर पहला हो चुका है सेकेंड जीस्ट पेबल स्टी पेल ने कितन है टीसेस क्लेक करना रूबा को जो सर्विस उसके थू दी गई है जुलाई अगस्तों वही टीसेस की बात ही नहीं है सारा टेक्स इसी रूबा को देना तो टीसेस काटेगा तो निल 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 आ गया फोर्थ हम आल्रडी कर चुके हैं प्लेस अप्लाइगा पांच वाम हम सब्सक्राइगा कर चुके हैं अब इसके बाद में हम केसरियो नुबर 25 पर आ रही है हां जी ध्यान दीजिए इसमें हमसे क्या पूछा गया है हमारी से पूछा है कितने समय तक हमें वुक्स मेंटेन करका रखनी होती है सेक्शन 36 शे सालों तक वहत्ता में तक संभाल कर संभाल कर रखनी होती है इसमें छे साल की यहां तक लेकुट संभाल कर रखनी है एग्रीकेट ट्रणोवर का थर्ट ट्रॉण फारनेशन ईयर फॉर्ट लोट नोका सप्लाई और पांच्मां इंटरस्च के उपर में है है जी जब ध्यान दीजिए यह जो एग्रीकेट ट्र सब्सक्राइब करना पड़ेगा तो यह ज्यान लगना ऐसी चला की खिल सकता है तो आई यह वापस आते हैं एक बार हम देखते हैं कि हमारे पास कौन से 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 वन नंबर 25 में पुछेके हैं उनको रिकॉल कर लेती हैं अप जानते हैं कि अगर आप हो अगर आप ITC ले रखे अपने consent का schedule 1 मेंeden PCR के सप्लाइय के अब वागी बिजसर असेट जिसका ITC ले रखा तो सप्लाइए Chip नहीं ले रखा है यह से अगर आपना अपने घर पर दो AC शिफ्ट कर दिये अपने अपने ओफिस में दस कंप्यूटर या एसी रखे हुए थे उसमें चेज दो अपने घर शिफ्ट कर दिये तो अगर उनका आईटी सी ले रखा होगा तो सप्लाई माना जाएगा फिर सेक्शन सब्सक्राइब बता चुके हैं और दूसरा इंवर सप्लाई देवर चाहिए यह में आड़ नहीं करने होता है और यहां में जो सारी टिनवर देखनी है ओल इंडिया बेसिस पर जितनी भी हमारे उनकी देखनी होती है अच्छा जी एजुकेशन सर्विस के रिगार्डिंग अपने एक्जम्शन एंट्री 66 मे यहां पर सिर्फ स्पेसिफिक जो पॉइंट यूज है वो बता देता हूँ एजुकेशनल इंस्ट्यूट तीन होते हैं प्री स्कूल स्कूल पहला दूसरा क्वालिशन रेक्नाइट बैलो और तीसरा अप्रोल वोकेशन एजुकेशन को अधिरा ध्यानते देगी यह अगर दो आउट्पूट स़रविस दें तुम हाप ये लेकिन पांच इनपूट सर्विस रिसीव करें तुम हाप ये वाला डिटेयल में एग्ज मचिन इस के उपर में जो सिंस्ट्यूट अपने तीस case scenario में नहीं डाले, कुछ additional case scenario में इस booklet में दी है, उन में इसमें detail में आएगा, तो वह इसका exemption का detail में point वहां discuss करेगे, यहां जो use है, वो input service कौन से इस पे है, exam conduct कराने के relation में, यह 5 input services है तो इसमें एक यह वाली है, यह तीर education institute, exam conduct कराने के relation में कोई service receive करते हैं, यह admission के relation म माप है, जैसे CE institute में exam conduct कराने के लिए paper check कराया, paper print कराया, exam center के लाए पर लिए, यह exam conduct कराने के relation में, तो यह c institute is second point में आ रहा है, तो यहां पर service माप होगी, तो CE अगर कोई paper बना कर दे रहा है, c institute को, क्योंकि उसे exam conduct कराने है, उस पे GST होगा माप, चलते हैं आगे, interest का 18% interest देना होगा, जितना भी delay होगा, जितना भी delay होगा, जितना भी delay होगा days का, वापस आती है, इसमें इसने पहला, क्वेश्च, केसे लिए 25 में, इससे बुला है, current financial की detail है, audit की, assurance की, हमने इस year की, current year की, यह taxable है, फिर हमने examiner की तरह act की है, तो exam conduct कराने के relation में, यह वाली services है, इस सजी estimate होगा, rental income, commercial property की है, taxable होगा, इसके लावा, हमने 10 परचेज करें से computer, हमने ITC ले रखा है, इस में से 10 में से 2 हमने अपने घर शिफ्ट कर दी, अपने बेटे के लिए, हाजी shift की है, तो हमने ITC ले रखा, permanent transfer कर दिया है, उस business set का, जिसमें ITC ले रखा है, schedule 1 मे तो एक computer 10,000 का था, open market value, तो 10,000 into में 2, कितना होगा जी, 20,000, 20,000, यह हमारी value होगे, एक हमने return late file करी है जी, 3B, 5 दिन का delay है, कौन से महीने की, दिसम्बर महीने की, 5 दिन का delay है, तो, 10 लाग का इस दिसम्बर महीने में GST बनता था, नहीं, 10 लाग की value थी, 18% GST का rate है, अब 10 लाग वाला उपर जो year की turnover बताई दूसमों अरड़ी include माने, जी हां, include माने, अब GST के अधारा है, बाकी कुछ ओर, ITC बाइटी से निल है, पुराने वाले, कोई opening balance नहीं है, इन वाड़ावर supply कुछ ओर में, बैची, इतना ही question है, अब हमें क्या करना है, अब हमें, पहला question उसे पूछा था, यह हम लिए कर लिया, कितने साल तक संभाल कर रखना है, दूसरा aggregate turnover कुछिए, अग्रिगेट turnover में, हम पहला 1.86 लाग लेंगे, exempt वाला भी aggregate turnover में आएगा, जी, 5.5 लाग भी आएगा, 13.90 रेंट आएगा, फिर उसके बाद 20 जार आएगा, तो हमने देख turnover का पूछा है, हाँ जी, बस यह exempt वाला हटा दो, बागे सब taxable के, तो हमने बस यह exempt वाला हटा दी, अब बागे सब taxable के, यह आगे दो करोट 10 जार, ठीक है, फिर इसके बाद कौन सी इसमें सप्लाई नहीं है, हाँ जी, आपने exam conduct कराने के relation में service दी थी, यह supply तो है, लेकि पूछे बस क्या supply नहीं है, सभी supply नहीं है, नोट supply कोई भी नहीं है, next, interest इसने पूछा था, interest हमने निकाला, हाँ जी, 10 लाग को, 18 परसें एक लागा रखती आजा, into में interest करेट 18%, interest निकालने के लिए into में 5 देज जोए 10 दे, 60 बाभी आगे, 444, 444, ठीक है, ओकी, अच्छा अब एक चीज ध्यान रखना, वो क्या, 23, 24, 24 चल रहा है, जब तो फरवरी लीप येर, लीप येर है, तो फरवरी में 29 दिन होगे, तो 366 करना पड़ेगा, ध्यान देना, अगर ऐसा कोई question आता है, तो, okay, फिर इसके बास case scenario 26, एक बार देखेंगे, इसमें हम से क्या महीने की detail हमें अलग इस chart बना लेंगे, मार्च की detail अलग लेंगे, हलक इसमें कुछ खास है नहीं, मार्च में export, export है, second point, ITC पूछा है, अप्रेल 2-5 का, अप्रेल 2-5 का ही ITC, तो वहाँ ऊपर net GST पेबल पूछा रहा है, यहाँ ITC, तो पहले हम ITC निकाल लेंगे, फिर इ net GST पेबल क्या होगा, अगर कुछ नहीं, जो finance department को sale करी है, वो 10 लाग की जगा, 1 लाग value होती, तो, और वो भी July 2-5 के लिए निकालना, अप्रेल 2-5 नहीं, ओहो ओहो ओहो, यहाँ July 2-5 के लिए निकालना, किसके लिए निकालना है, July 2-5 के लिए निकालना है, अब इसमें जो concept है, mix-up है, यह chart से मैं आपको इसमें बता दीता हूँ, क्या-क्या इसमें बाते बता ही हैं, एक बार, पहले हम इसमें जो use हूँ है, concept वो recall कर लेती है, हाजी, IT से आप कैसे utilize क्या करते हैं, पहले आप IGST के लिए बचा हुआ CGST, IGST कहींगे, फिर IGST पूरा खतम होने के पहले CGST, पहले CGST के लिए बचा हुआ IGST के लिए, फिर SGST, पहले SGST के लिए बचा हुआ IGST के लिए, अगर आपकी प्रिवेस एर की aggregate turnover देड करोड से कम है, तो आप कमपेशन स्कीम के लिए लेकिन अगर आप सत्नम वाले state में हैं, तो आपकी turnover कितनी 75 लग, प्रिवेस एर क ज्यान दे, 10-1, 10-2 ये वाले में, सिरफ रेस्टरंट सिरफ एक ही service provider है, जो यहां commission team में covered है, बाकी service provider 10-2, A में covered है, अब हम तीनों मिलकर थोड़ी सी service भी दे सकते हैं, वो कितनी, प्रिवेस एर के state की turnover का 10% और 5 लाग विजए वीज़ा है, हमारे आप question में ये वाला point देना होता है, ध्यान रहे हम interest rates apply ना करते हो, interest rates apply करते होंगे तो हमें commission नहीं मिलती, और बाकी service provider को 10-2, A में commission के मिलती है, जहां 50 लाग से कम के turnover की बाती है, तो वो concept use नहीं है, बस यही use है, अब ध्यान दीजिए, डेड़ करोड जैसे ही cross हुआ, मैं उस year में फिर नॉर्म दे रखता हूं, उसके बाद मेरे को normal scheme में जो भी मेरे पर GST rate applicable होता होगा, वो मेरे को देना पड़ेगा, फिर अगर अब section 18 में चार cases में आपको create stock का मिल जाता है, चार special cases है, इसमें यह दो point हम अलड़ी कर चुके है, नए registration की, वोला concept कहा पन नहीं है, concept कौन सा usage है अगला कौन से वाला, हाजी यह, अगर आपकी turnover देड़ करोड़ से cross कर देए, आप competition team में आ गए, या फिर आपकी supply पहले एक्जम थी, अप टेक्न बलोगी, तो आप credit ले सकते हैं, किसका stock का, हाजी, stock का credit किसका, यहाँ पर, यहाँ यहाँ नया रस्चिन लेते थे, input का credit मिलता था यह capital goods, जब से purchase करिया, उसके बाद जितना समय साथ कि competition scheme में रही, उतने period का 5% per quarter के साथ के हटा देए, जितना समय एक्जम में रही, उतने समय का 5% per quarter के साथ के हटा देए, अच्छा, यह stock देखना कब है, input और capital goods का, यहाँ में देखना, अगर competition scheme से normal में आयो, तो जिस दिन साल से पुराने होंगे तो प्रेंडिम देखा, अब मैं April to June तक competition scheme में था, तो competition scheme में एक annual return जाती है, 9 है, July to March तक मैं normal supplier की तरह था, तो उसमे annual return जाती है 9, तो क्या मेरे को दोनों जमा करानी पड़ेगी, April to June के 9 है, और July to March के 9, इसके लबाद एक 9C भी होती है, वो होती है जब आपकी aggregate turnover पांच करोड से उपर हो जाती है, तो आप अपनी self-certificate reconciliation statement submit करते हैं, जिसमें आपकी books के turnover और दूसरे आपका यह return आपने फाइल करें, उससे match करते हैं, कुछ mismatch है के नहीं, फिर तो refund का अगला point आप वो हम बाद में दिसक्स करेंगे, आज इए, तो मैंने क क्या किया उस question से April to June, फिर एक जुलाई से कमिसंस किन से बाहर हो गया, तो मैंने यहां कहानी अलग चार्ट में बनागर लिख लिए, जो उपर detail दे रखेंगे, ना लेको तो भी आप वहां से question से देखते, मैं यहीं से आपको चार्ट में दिखा रहा होगी, अप्रल to June में इन्वाइस है, चार माई की, हाँ जी, एक जुलाई से मैं कमिसंस किन से बाहर होगा हूँ, तो previous year के एक जुलाई से पहले का कोई स्टोक होगा तो क्रेट नहीं मिलेगा, लेकिन यह तो current year की चार माई गई है, एक साल पुराना नहीं है, तो यह वाला input का पूरा क्रेट में है, यह भी input का क्रेट आपको मिल जाएगा, फिर machinery हमने previous year के 15 मार्च, एक जुलाई से पहले वाला अगर होगा तो नहीं मिलेगा, एक साल पुराने का नहीं मिलता, यह तो अभी मिश्कल से दो ही quarter हुए है, छे महिने, छे महिने भी नहीं हुए, पंदरा मार्च को purchase किया था तो यहाँ पर 5th quarter लेने है, जन फर मार्च, त्री वेसर का यह वाला quarter हो गया, और इस year का अप्टरल टु जून क्योंकि एक जुलाई साम कमिस्न किम में आगे न, तो हमें machine का credit भी मिलेगा, लेकिन इसमें से 5% दो quarter का हटाना पड़ेगा, 5% दो quarter का हमें हटाना पड़ेगा दस लाग इंटो में 12% यह GST आएगा, GST इंटो में 5% इंटो में 2 quarter का 10% दो हटाना पड़ेगा, बात की credit हमें मिल जाएगा, फिर इसके बाद एक जुलाई से हम कमिस्न किम से बाहर आगे, नॉर्मन में आगे तो 10 अगस को हमने सेल करी है, SMC को, 15 अगस को, हमने बता रखा है कि यह सारी सेल परचेश इंट्रा है, बस एक मार्च महिने की एक्सपोर्ट को छोड़ गए, इसके लाब परचेश दी रखी है, हाँ जी मार्च मिने मैं एक्सपोर्ट हुई है, उसके एक्सपोर्ट की बाद में बाते करें, GST का रेट 12 बता रखा है, अब ज तो अप्रल तो जून तक मैं कमिशन में रह सकता हूं, जी एक्सपोर्ट तो मार्च में करिया ना, इसमें कोई भी इंत्रेस्टेट सेल ने करें, मैं कमिशन की में ले सकता हूं, अब ध्यान दीजिए, अगर उसने अप्रल तू फैब का टेक्स पूछा, अब पहले तो इस प्रचेज है यह वाली इसका क्रेड ले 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 लिए अपनल तो पहले आप इंपूट का 10 यार और यह इंपूट सेमिशन उसका पांच यार पांच यार यह ले लिए अब जो कैपिटल बुट्स था इस में पांच प्रसंद दो कॉटर का हटाना था ना उन्हां में एक लाक 20,000 निकाला इस में पांच तन से 2 कॉटर काť ऑला है 1 लाक 8,000 आया तो मिलाकर दू करें आपकें क Deshalb TO हम एत टॉटर आगिया जी न्यूरूमी परचीस इस के लवाब बाद लाक हुथी यह बशलुए परचीस हैं इस बार लाकश का हमारी इंट्रा है तो हमारा पास यह आ गया जी 31 141 एक तालिस आ गया हमें अलग रंग निकालने की पूछत नहीं थी क्वेस्ट हमने कंसेप्च बताने के लिए है आप चाहओ तो एक अठ्ठत निकाल सकते हैं टिक है तो यह ranked तालिस एक तालिस हमारा यहां ध SUPER आ गया 2 बीज तो हमारा यह वाला क्वेशन हो गया अब पहला क्वेशन उसे पूछा था हमें अप्रेल करोड पर तो हम एक परसंट देंगे जो बाकी सेहर है हमारा में बारा परसंट देगे तो हम न्याची सेबल में सब से नीचे स्कूनिस के निकाल दें मैं यह जो नॉर्मल है दो लक चालीजार दाग और पंदरा लाग दो लग 40 जार 10 लाग पंदरा लाग इसके ज्शी परसंट दें ऐसे यह दॉझे हैं माइनस किया यह मारारा थेग से इसमें कमिशन वोला टेक्स एड करेंगे तो यह है 196,800 इसमें एक पॉइंट और यह जो Finance Government का Department है गुजरास Government का यह 2% TDS काटेगा 2% TDS काटेगा तो 2% इस इस पे यह 10 लाग पर 2% यह भी ज़राता है अगर हम इसमें से मैनिस करते हैं तो 300 का आंसर 16800 मिल जाए अच्छा फिर इसके बाद इसने कुश्चन अब जिरा ध्यान दिना यही सेम ऐसा ही कुश्चन हमारे एक लास्ट वाला कुश्चन भी था ना कुश्चन 5 इसमें से पूछा है कि यह बताएं जुलाइ टू फैब की हलो अपरेल टू जून का टेक्स नहीं निकालना हमें हमें निकालना है नेट जीस्ट पेबर जुलाई टू अपरेल टू जून के वाला था तो वह छोड़ दो जो नॉर्मल सेल है उस पे टेक्स निका आपको तो हमारे पास जो पुश्चन था इसमें यह वाली दो लग चालीजार पर अगला यह एक लाग पर निकालेंगे और यह 15 लाग पर तो दो लग चालीजार एक लाग और 15 लाग तो दो लग कि इवन आप 2% TDS भी मैनस कर सकते हैं हमारा पहले ही नहीं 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 है तो हमारा यह दी अंतर हो जाएगा अच्छा जी अब इसके बाद सिरफ रिफंड वाला यह थर्ड क्वेशन ही बचा ना जी थर्ड क्वेशन बचा इसके लिए पर जो डिटेल है मार्च महिने के वह जला समझी जी क्या है हाजी हमने 1500 मेटर एक्सपोर्ट किया है 200 रुपय पे 1000 मेटर इंडिया में सेल किया है 200 पर मेटर के उपर में ही और इस मार्च महिने का ITC हमारा CGST इस पर जान से समय है रूल 18-4 आपने पड़ रखा होगा जब हम रिफंड निकालती है हमने एक्सपोर्ट किया है यह एक्सपोर्ट किया अंडर बोर्ड तो जी एस्ट नो दिया नहीं पर चेजित का रिफंड नल सकता है पर चेजित कोंसी जो एक्सपोर्ट से रिलेटेट और इसके लिए हमारा रूल इतने हैं में फॉर्मला होता है नेट आइटी सी इंटुम एक्सपोर्ट टर्न और डिवाट तो इसलिए क्रेट हमें अलग से रखा है हम उपर वाले क्रेट ओपनिंग बैलेंस नहीं जी हमें इसी मार्च महिने की पर्टेज जो आगे एक्सपोर्ट हो गया हुँ यही क्रेट जी है इसलिए इसने स्पैसिविक में दे लिया तो नेट आइटी से कितना हो गया जी इंपुट इंपुट सर्विस का टेक्स देख है तो आइए फोर्मिला लगा देते हैं हमारा पर जो थर्ड क्वेशन बचा हुआ था तो हमारा यह हमने डमस्टिक सेल पर जीएस्ट निकाल दिया जी एक्सपोर्ट पर कोई जीएस्ट नहीं इसमें से इसी पीरड का हमें 55 जार देखा था तो नेट या जो आइटी सी बै इसमें और भी कंसेप्स नहीं है तो मैंने डिटेल में डिसकस नहीं किया चलिए इसके बाद हमारा यह कुश्चन हो गया अब आते हैं के सेनरियो 27 पर एक बार इसमें देख लेते हैं हम से क्या-क्या पुछा गया है इससे पुछा नित्या को कितने समय तर गुक संभाल कर रखनी होगी पहला केस दूसर के से बना कर दिया है कि इन्वस्टिग अब टोटल टेक्सेबल आउटवर्स अप्लाई करन्ट फानेशिल एर के पुछी है टोटल क्रेट पुछा है मार्च महीने का ओहो तो में मार्च महीना अब यह अलग कर रहा है तो अगले में फिट टेक्स पर मार्च महीने का पूछ रहा है तो हमें कुश्चन में चार्ट बना लेना है, वैसे चार्ट की जरूरत होती नहीं थी, लेकिन यहां में चार्ट बना लेना है, हम मार्च के अलग डिटेल लिख रहे हैं जी, और अप्रेल टू फेब की डिटेल अलग लिख रहे हैं, यह उपर जो कॉशन दे रखा था, इस से हमने च्छान कर यहां निकाल तो अप्रेल टू फेब की इसने टर्न आवर दी हमें 40 लाग की, और अप्रेल टू फेब में हमारे पस कुछ इन्वर्स अप्लाई दे रहे हैं, हमने एक मोटर कार परचेज करी, हजी, जिसकी कैपसिटी पांच परसंग की है, एक बर मैं इसके कंसेप्ट जो यूज हूँ ह की सर, वो पहले आप हमें बता दे हैं, तो हम के सेनरियो नुबर 27 के कंसर्ट को रिकॉल करने जा रहे हैं, पहला सेक्शन 36 कहता है, हमें बुक्स कप्र संभार रखनी, ये 6 साल या 70 मिन है, फ्रम आपको पता था, इसके अलावा, अगर आपके अगेंस में कोई रिवीजन, क एक साल तक, दूसरा, छे साल के अबहतर मिने, जैसे इस क्वेशन में इसने पहला केस बोला है, कि इन्वेस्टिकेशन आपकी किसमबर 21 को घशाम आपको घशाम पाई, एंसे अगला है किसमबर 26 को अगले, इसके अलावा, छे साल अला पाट और देख लो, ये कौन से ये थ जैसा मैं, तो आते हैं वापस, अब इसके बाद, आप जानते हैं क्या झालच जी आप और आपकी वाइफ और बच्चे यह क्या है जी रिगी फेंड़ लेकिन आपके भाइबेन्द ग्रैंड फादर और यह सिस्टर ये क्या है जी बाइबेन्द ग्रैंट ड्रेंड फेंडने इन इंत्व पर पांड़ यह तो फिर इसक अगर scripture attached पर आपने भाई को दे रहा था फिर वह वह ईटीद ले रहा था एगर नहीं प्थीर पर स्पाइट ऑप ऑप गुष्चाजयृत के लिए अब सेक्शन बारा में आपने प्लेश अप्लेट प्रपरटी । यहां इम्मोबल प्रपरटी लोग करेड़ग होती है अब आप कहां के हो हाजी आप हो गुजरात के और आप रह रहे हो मुंबई में जाके हुटल में तो जो बिल में CGST, HGST जो महाराष्टर GST लग क्या आया होगा उसका आपको ग्रेट नहीं मिलेगा किसी दूसरे सेट की आपको आपके सेट की इंट्रस अप्लाई का क्रेट नहीं मिलता अगर 13 से कम है तो अगर 13 से कम प्रसेंजर वहिकल का क्रेट नहीं मिलता अगर लोग दर अब्लिगेटरी हो एक बार देख लेते हैं अप्रेल टू फेब की टर्न वर इसमें एक मोटर कार प्रचेज करिए पांच परसन वाली आई डिसी नहीं लिए चार लैप्टोग क्रेट मिल जाएगा एसी का क्रेट खुद क्वेश्चिन में दे रखा ओहो बहुत चाला कैसी यहां बोला एसी हम बिजनस परफस से हम यूज करें ट्रेड में जाना चाहिए लेकिन यहां नोट में नीचे दे रहे हैं हमने खुद से नहीं लिया है फिर इसके वाद हमने अपने ब्रदर को जो की वेल एस्टबेश्च बिजनसमन है इसका मदब यह इंडिपेंडनेंट नहीं है तो यह रि इस ले रखा था यह फृणि अपन्दरा जारी तो यह 30,000 का रली सप्लाई माना जाएगा फिर एक एक अच्मिन यूद लिया था यह फ्री में तीआ है क्योंकि यह रिलेकी परसुन नहीं है क्योंकि अब यह ईटिसी ले नहीं रखा था तो यह आपको पहचान नहीं होगा फिर इसके बाद सारी सप्लाई एंट्रा है यहां पर एक होटल वाले को छोड़ कर फिर मार्ज मिने के अलग डिटेल दिया यह आउट्वर्ड सप्लाई पांच लाज की मिल्सपेक्ट टक्स रेकवर्ड यहामली वाल्यू में अड़ होती है फिर इसके बाद हमें इनवर्ड स संब साथा है तो हमें करिया दूसरा कुछा था कौन सी सिस्मेंट सही है अब यह जानते है अक साय हुआ सिर्व एक laptop supply है ठीक है laptop supply है इस से पूछा है कौन सेस्मेंट सही है पहला motor car कह रहा नहीं जी सिर्व laptop supply है AC supply है नहीं जी क्योंकि इस नहीं ले रखा incorrect यह दोना इनकरेक्ट है फिर laptop supply है हां यह correct है AC supply नहीं है यह correct है तो third और fourth हमारा क्या होगे जी यह correct होगे त्री स्टेटमेंट करेक्ट वाले पूछी तोटल टेक्सेबल आउपर सप्लाई की पूछी है तो इसमें मार्ट मार्ट सब कुछ है देना जी अब अप्रेल टू फेब के लिए हमारे पास टॉन ओवर चालिस लाग ती बाकी तुछ सब पर चेज ती एक इसमें के दो लैप् मार्ट महीने का करे चाए मार्ट म महिने का सबक्राइट है आपक यह चैंड पारे नहीं मिलेगा है यह दो तो हमने यह भी निकाल लिया जी यह हमारा दो लाग पर छे शे परसेंट और यह दधाजार पर शेशे परसेंट क्योंकि सारी एंट्रा थी ना तो यह आ गया 1260-1260 सेटेज अब एक क्वेशन से पुछा मार्च महिने का ही सिर्फ टेक्स निकाल कर बताना इसने टेक्स पेबल पूछा तो हमने पांच लाग दो हजार पांस्तो पर छे परसेंट निकाल आई और इसमें से आईटी से आपने और वेड़ी ऊपर निकाल आई था बारच तो यह हमें जी एस्टी पेबल कैश लाइजर से देना है अब इसके बाद हमारे पास के सेनरी नमबर 28 पहले हम इसके पढ़ लेती हैं क्या क्या पुछे गए हैं पहला इसने पूछा ग्रोस अक्टूबर महिने के लिए मंस डेट यह ध्यान से पढ़ नहीं होती है इसमें सीजी एस्टीज से इक ठाब बता दो हमें अलग से बताने जी होती है फिर इसके बाद अगला इसने पूछा है क्या अगर कोई इसके बाद रिवर्स चाज वारा अटेक्स है तो वो भी हमें याड करना होगा दूरूस्ति इसलवेटी बूछी है विजब का फोरिंस स्टेट्मेंट इसने नॉट करेक्ट कोई सबसीडी स्टेट गोवर्न से मिली है कोई सर्विस इंपोर्ट हुई है टिक टैक्स सी फिर अक्टूर डिसम्बर की कोई ओर ट्रांजेक्शन यह तो टोटल आईटी सी अवलेबल बताईए सारा सारा आईटी सी बताना है और अगर टिक टैक सबसीडरी नहीं होती तो आप बताईए टेक्निकल कंसिल्टन से सर्विस स्टेक्सिबर होती के नहीं वापस आते हैं अपन क्या केस सेरे नुबर 28 वेल्यू में आपने पड़ रखा है यह टेक्स एड होते हैं तो मिन्सपर टेक्स वाला पॉइंट है यह हम एड कर देगे जी नेक्स इसके बाद 152C में जो इंसिडेंटल एक्सपेंस हैं इसमें पैकिंग वाला पॉइंट पूइचा हुआ हुआ है इसमें हमारा इसमें हमारा से कोई लोडिंग अन्लोडिंग देगा तो हम एड कर देंगे एक इसने ट्रांस्पोर इंश्रंस का पाइंट या ट्रांजिट इचनूंस का क्योंकि गुड और यह सर्वेस है यह कंपोजिट अप्लाई है तो पूरी वेल्यू पर प्रिंसिपल स पुछ होए कि हमने कुछ इंप्रीटी रिमूव करिया है उतकी कहने पर उतके हमने एक्स्ट्रा चार्ज दी है यह वेल्यू में एड कर दें इंट्रस्ट लेट पी आपकी वेल्यू में होती है और इंट्रस्ट लेट पी का टायम सप्लाई आपने पड़ा हुआ है जो इसमें अगर आपने कंसिट्रेशन दिया है तो फिर बिजनस के लिए दिया हो यह यह पूछ नहीं करें क्योंकि वह कुछ नहीं हुआ है विदाओर कंसिट्रेशन यहां पर कॉस्ट्रेशन है हमारी सबसेड़ी है हमारे रिलेटिट इस से अपने सर्विस लिए है इंपोर् लेकिन अगर एक कोशिशन पुछा था अगर वो सबसेजिश ना हो कोई और अन्रेलेटिटिट तो फिर सप्राइब नहीं ठीक है अच्छा फिर इसके बाद पसंजर वहीकल अगर आपने किराए पे दिया तो रिवर्स चार्ज की बाते आती है किराए पर दिया किराए पर आपको या सद्ध ध्यान आगया होगा फिर इसके बाद आप जानते हैं अगर आप जानते हैं मोर्स वहीकब करेड नहीं मिलता अगर तेरह या 3 से कम प्यज़ वाला वह सेरा वहीकम हो यहां खास बार अगर मोर्स वहीकल करा है हमने किराए पर ले लिया 30 से कम प्रेसेंजर वाला तो भी वाला कर वगोडह मri वर्क्स कंट्रक्स सर्विश अगर आपने का भडिद करी है तो प्रेट मिलेगा तो अगर आपने और आपने और उसका अपने कॉन्स करें सिता ही जो आप का में चुछ सक्षिन का चुरू बीज इस इंटरस में एक वहाड है तो अब हमारे पास इस question में क्या-क्या पूछा था जी हमारे पास यह October की डिटेल है विज़त देसंबर की डिटेल हैं अक्टूबर में हमने like कि अब हम अगर हम इंट्रस्त के लिए हम कैने हम इंट्रस्त के लिए हम १ं १ं कि क्योंकि यही यही हमारा प्रिंसिपल प्रिंसिपल की प्ले सप्लाइब कर रहे है अब यह हमने 20 एक लाग पर टन बेचा तो 20 लाग वैल्यों आगी अब इसमें पैकिंग चार्ज होगा एक्स्ट्रा चार्ज 152C में एनी अमॉंट चार्ज पर एनिधिंग यह एड़ होगा ट्रांजिट इंशिनन्स और यह ट्रांस्पोर्ट यह कंपोजिट सप्लाई के वज़ा से एड़ होगा टैक्सस इमेंट पर हर प्रकार की टैक्स आड़ होता है जी अस्ट को थोड़गा कि सब एड़वने यह ए नहीं होगा फिर मौटर वहिकल नस्पल हम नहीं है कमपनी हैं अन्सकिराएं पर ले रहे हैं और यह बिजून्स मिटिंग के लिए इस ने इंक्लूड करी है एनसे ने इस ने चार्ज़र लिए तो अब हमें रिवर्फ चार्ज़िंगिए खिए की डिटेट है ईट्टिफ डिशंबर को स्ट्रिव किया इसलिद एक्टूबर में तो हमारे पास पहला कैशिग उसमें सिटक्रों करीपिर इंसलिदेट है इंपॉर्ट करका सिस्जेड़ीगी कि अपनी सब्सेट्री इस फिर हमारे पास GST का रेट दे रहें तो हमारे पास chemical product का रेट चाहिए हमें हमें hiring का रेट तो हमने 5 परसंट अगर ना भी दिया होता तो यहीं लिए रहे थे अगला क्वेशन हम से पूछा था विजो फिलिंग से नौट करेक्ट सबसीडी स्टेट गोवर्न से इंकलूड होती वेल्यमें ना इनकरेक्ट इनकरेक्ट आई लिए इनकरेक्ट है तो हमारे इसने पूछा था नोट क्रेक्ट कौन थे हैं यह पहला दूसरा और चो था यह आपका और प्ले सप्लाइब क्या होगा यह धूले मारास्ता होते हैं इस में पूरे पीरिट की जितने वह हाँ जी हमारे पास ये थी परचेस थी वॉट्र वाहक क्रेट, इसके किराइस क्रेट मिलेगा सिर्फ इसका मिले इंपोर्ट ऑप सर्विस इसका मिलेगा इंपोर्ट गया रेनुट किया था ये क्लिया तो सिर्फ-सर्फ इंपोर्ड पचाशाजार ओपन मार्केट वैल्ल्यू है तो इसकम नौ-Noh पूछा है अगर ये टिक टिक सब्सेडरी नहीं फिर बताईए बिना कंजेशन फिर रेलेटेड परसन ही नहीं फिर अनुलेटेड परसन से रतीव कर रहे हैं फ्री में मिली है तो सप्लाई नहीं फिर यह सप्लाई नहीं इसके बाद अब आईए केस सेनरिया 29 पर एक बार पह करने करना है एक बताऊंगा एक डिटेल इससने एक महीनेकी दिया तो हमें व साल भझ की निकालना है। जो इसने current financial year के लिए पूछा है और फिर इसके बाद कौन से state में इससे correct है aggregate turnover के उपर में है तो आते हैं वापस अपने case scenario के तो एक बार इसमें जो पहले concept यूद हूँ है मैं एक बार आपको recall करा देता हूँ case scenario number 29 पर हाँ जी आप जानते हैं section 12-2 player supply का हम निकालते हैं कब लगाते हैं जिए और section 12 की specific subsection में आपका supply नहीं निकाल रहे हैं तो आप यहां लगा रहे हैं बारत 2 यह क्या बुलता है अगर अगर रिकोर्ड में तो ले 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 लिए अगर उसका address हमारे रिकोर्ड में नहीं है तो हम व्हाने पैकेश हमने पैकेचे तूर पैकेच़ रिकोर्ड दिया है मिस्टर विजे को यह रेजिडर्स का हम माण रहे हैं अन्रिस्टर है अब जिरा ध्यान के सुनना अब इस केस में अन्रेस्टर तो बारत दो बी में आ जाए इसका अड्रस हमारे रिकोर्ड में नहीं है तो फिर पीर स्कार लेंगे लोगीशन कि पास ऐर यहां से प्री में चलेगा इसी के लिए अन्रीट केसे रिटोगी वापारा अगर पचाज अरते हैं तो यह सप्लाई कर रहे हैं तो यह सप्लाई माना जाएगा थिक्ट की वल्यू का आप आप अगर तिकेट बॉकिंग की धिया करते हैं और उसमें अगर आप इंट्रेश विकिंग करते हैं तो इसमें पांच पसन निकालेंगे वह वैल्यू होगी फिर इसके बाद सेक्योर्टी की सर्विस अगर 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 के सब्सक्राइब कर रहे हैं और इसको आप कर रहे हैं तो यह वक्राइब कर रहे हैं इसका आपको नहीं अगर आप इसमें सभी आपको रहते हैं टेक्सेबल एक्सपोर्ट इंट्रस्टेट चोक ट्रांसफर क्या नहीं आता जी नहीं आता इन्वर्स अप्लाइब रिवर्स आज वाली नहीं आती और हमें ओली डिया बेसित पर देखना होता है और इंट्रस्ट भी एगरीकर टर् होता है किस्को दätी कुरें के सर्विस करेंड इंटर्स चौक उन इनकसे अलावा बताता है हमने रिखें रह डिया है यह 7,88 विजय को विजय कहा? सुरत गुजरास का एक इस पर M-CQ था उमारा सी तो यहां पर 12.02 में हम प्लेस आप्लाई निका लेगी VTTL हम कहा के है, सुरत गुजरास के है हम विजय को सर विजय को था विजय को लीजय ने अगला पूछा है इसमें हम चार्ट से नहीं हम सीधा क्वेशन को पढ़के बता रहे हैं आपके रिटर्न जर्नी मिस्टर विजे वापस आ रहा है इसने दो टिकेटली एर एंडिया की मुंबई से चूरत वापस आ रहा है वापस आते हैं अब हमारे पर इसके बाद अगली कहानी बताता है कि हमने एंप्लोई को गिफ्ट दिया 65,000 की टिकेट गुफ्ट कर दे तो 50,000 से उपर है तो यह सप्लाई माना जाए बाकी रिलेटेट के लिए 50,000 वाली बात नहीं देखते एंप्लोई के लिए देखते हैं फिर इसने बोला VTTL ने बुक कि है ट्रेवल के टिकेट इश्वर के लिए और देहरी टू सूरज जाएगा डॉमस्टिक बुकिंग है टिकेट के वेल्यू 8,000 इसमें बेसिक फेर 55,000 है इसमें हमारे से कुछा था कि इश्वर के लिए वेल्यू बताईए हम किस वेल्यू प तो अब हम देखेंगे हमारे पास case scenario नमबर यह इसका थर्ड हैं सेक्यू जिस्ट लिएबिल्टी पूइटि पूछे जो पिशतर सो इंटू में पाइंटू में पाइंटू में पाइंटू में तिन्सों पिजस्तर आया है इस पर 18 से निकरा है इस सिस्वर फिफ्टी नेक् पॉइंट है यहां तक हो गया था अगला हमने security agency को hire किया है अच्छा उने है किया है हम अब यहां देखो आहां मंतली किनों युआ संदरहाजार기न होली कट्रेंट इयर की उसने क्वेश्ट धाग जी एक वहीने का हमें कॉन्ट्रेक्स एक अप्राल हो ऑप्राल को एक अप्राल को है कप्रेइल warmer पर कि कॉन्ट्रेक्ट पर हायर किया है तो साल भर एक आपारन hoping एक गरी the सेक्योरिटी ओफिस रेड़ेट किया है इसको केपलाइज कर लिया तो इसका हमें कोई क्रेट नहीं मिलेगा हमने कपलाइज कर दिया इस खर्चे को अब हमारा पास जो बचे हुआ पूरे फानेशलियर की लाइबिल्टी निकाल लिया हमें ग्रूस पूछी है तो एक करोड़ पिचानवे लाग पर यह पहली आउपट सप्लाइज दी इसको में फिर इसके बाद हमने यह जो टूर का पैकेज दिया थे अटेक्टिबल था दस जार पर हम देंगे फिर इसके ब पर देंगी फिर तो एक रिवार्ट चार पर देना है और फिर रिवार्ट चार वाला 15,000 बारा इंटू-माट-कर देना है तो आईए जरा देखते हम हाँ जी हमने एक करोड़ पिचानवे लाग लिया यह टेक्सिबल टर्ण वर आ गया जी इस पर GST निकाला इसके अलावा जो सेक्योर्टी थर्विस्ती 15,000 मंथ लीन वाज था इंटू में 12 साल बर का निकाला क्यों क्योंकि हमें करेंट पूरे साल का निकालना बाकी सब डिटेल हमारी yearly यह वन टाइम पेमंट थी ठीक है तो इंटू में 12 इंटू मठारा पसंट यह आगया बत्तिस चार्ट तो यह हमने एड के हमारी ग्रोस टक्स लाविल्टी पुछी थी यह आगया फिर इसके बाद कॉन से सेटमन सही है एग्र सेटमन सही है दिनेश के लिए ITC जो वर को जो वर को कुछ कहानी है बड़ा ही मस्क्वेश्चन है इसके बाद सेकंड कॉन सही है है एड ऑफिस जो ITC डिस्टिबूट करेगा कोई को मतब सेक्शन 20 ISD वाला इंपुट क्रेट के चैप्टर में पड़ा था उतके ओपर कोई क्वेश्चन है फिर थर्ड क्वेश्चन है ITC जो हम बड़ेगा या नहीं बड़ेगा है इसके बाद आई एक चार्ड बना रखा है और मैं चार्ड बता दूंगा कैसे बना रखा है एक बार मैं पहले इसमें जो इसमें बात करते हैं पहले इसबी वाला हाँ जी हमारी तीन ब्रांचेज है एक दर्श है एक कुझ है और एक निट्या है यह मुंबई महराष्ट्रा में यह रेजिस्टर नहीं है क्योंकि हम गुजरात के हैं अब हम सर्विस यूनिट्स पर रिसीव कर रहे हैं लेकिन बिल किसके नाम का ले आ जाता हमारी बिल इसके नाम का जाता है तो इन ब्रांचेज ने इस हैड ऑफिस को खूब सुनाया बोरे नालाइक बिल हमें अपने नाम से लेने देता तो हम क्रेडिट ले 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 दे या फिर हमारी कोस्त में अगर मैं एक्जम्ट इंट तो मेरी कोस्त मेरे हो जाता वो खर्चा तो बिल हमें हमारे नाम से लेने देता तू बढ़ाया आपने मूठा की अपने नाम से कॉमन रजवित का बिल ले लिया तुम्हें अपने नाम से बुरे चंता मत करो तूम मैं ISD वाला रहस्टेशन करा लेता हूं फिर मैं तुम्हें जो क्रेड मेरे पास बिल आया उनका क् कर सकते हैं जी कर सकते हैं कर सकते हैं अब क्या किया जो आपको क्वेशन ड्राफ करके दिया है इतनी कहानी सुनाई यह जो ऊपर वाली में टेवल बदाई है यह टेवल नहीं बदाई इतनी कहानी सुना के फिर कुछ जोबर की कहानी सुनाने चला गया वह चाहता है कि आप IS प्रेज़ेसल की कहानिय सुना के फिर आई एज़़ी कहानी शुरू कर देता है तो वह पहले ही देता हमने इसलिए चार्ट अलग बना दिया है तो आपको दिखाऊंगा वह अच्छा यहां तक हमारी कहानी हो गई हमारी प्रीवेस एर की टर्न ओवर दे रखियो यह प्रीवे यहां पट्रण को ही to kya यहां पर सिर्फ दर्ष को ही डिस्टिपूट करें अगल्ला सवाल हाँ हम हैं कहां के हम रिस दिखिपट दो अलग अलग स्टेट हो गई तो यह जो cgst sgst है क्या इते igst के रूप में बाटना होगा जी हाँ आपने पड़ा हुआ है अगर दो अलग स्टेट है तो अब यह cgst sgst और यह नित्या है यह पहली और तीसरी उनिट तो हम यहां यहां पर इसे क्या करेंगी यहां यहां पर कैसे प्रीविएस यह की तो यह दर्श की 15 राख है नित्या की दर्श लाग तो 15 is to 10 की रेशियो में इस लेग लाग बीजार को हम सर्विस जड़ सर्विस जड़ यहां पर हमारे पास अगें सीजिये स्टेश निया है यह यूनिट को जी के लिए यह सेकंड यूनिट के लिए यह सेकंड यूनिट जो बच्छोई थी एक मोटर बाइक है एक तो भी सी सी की आपको मैं याद दिला दू 25 सी से ओपर का वहिक वैसे कर रखा हमें 25 से कम का मोटर वहिकल एक ओटो था 25 से कम का है अगर 25 से कम का है लेकिन यह ब्लोग क्रेट है लेकिन क्या इन एलिजिबल क्रेट को भी आप डिस्टिब्ट कर सकते हैं तो हम यह बाटना क्या है यह और गुजरात से बाटना भी गुजरात में हम भी गुजरात के हैं और यह यूनिट भी गुजरात की है तो हमने सर्विस जड़ का यहां पर बाट दिया तीजिएस्ट आजएस्ट के रूप में ही तो इतना पार्ट कोश्चन में है ठीक है इतना पहले मैं आपको दिखा दू फिर जोबर की कहानी शुरू कर दियो फिर उतने जोबर की कहानी शुरू कर दिया अब अब यह हमारी इंपूर सर्विस के में रिटेल देए बस इसी के बेसे पर इतना क्वेश्चन करना था तो यहां से जोबर की कहानी और कुछ बाके रिटेल कर देता है तो यह वाली तीन चीजे छोड़ दें फिर यह आई एस्टी किद्धा दुबारे यहां पर कहानी शुरू कर दीता है तो मैंने यह वाली दो कहानी और यह जो पहले दो पैरा में जो रजिस्ट्र अंडिस्टर्ड हैड ऑफिस का इस्ट्रू सब बताया था तो मैंने आपको है एड ऑफिस गुजरात का हमें बाटना है महाराश्ट का तो हमें CJST-LGST को किस रूप में बाटना होगा यहां एक लाग आई-जी-एस्टी के रूप में बाटना होगा तो एक बबर मैं आपको question दिखा तो मैंने solve करके दिया आपको कहां यह दिखिए यह आपका question number two जो ह इसमें से कुछ पूछा था मैंने पहले एक बर पूरी टेबल बना दी तो हमने दर्श को IGST-LGST बाटती और देख लेते हैं फिर देख लेता है फिर अगला था यह एक लाग बीजर नित्य और दर्श के लिए था यह दर्श और यह नित्या के लिए तो दर्श-Nित्या दर फिर इसके बाद लास्ट इंपूट सर्विस जड़ है इनपूट सर्विस जड़ है यह इनलिजिबल करेंगे यह कहां का यह कुझ के लिए तो यह कुझ गुजरात की है तो यह तो इसने पहला सही है यूनिट को इन इन इलिजिबल करना तो इन इन इलिजिबल करना तो इन इसके बाद एक इसमें थर्ड पॉइंट था अब आगे की कहानी एक बार दिखा देता हूं आपको और पिर इस पर हम तंस भी रिकॉल कर लेती हैं तो इतनी कहानी तो हमारी हो गई यहां तक हमारी कहानी अब जिराज यहां से लेखें आगे कहाने तो हम क्या करते हैं मिस्टर जएश जो परचेश के वह डिरेक्ट्ली जोवरकर कर लिए इस आप परकाऊगा यहां जो आपने डिरेक्ट्ली जो वरकर के पास भीज आ यह जो आप रिक्ति कि अंदर यह वापस आजाना चाहिए यह वहां से बेग जाना चाहिए अब मैं आपको रिकॉल कर आता हूं यह वहला कंदर तो 16 अपरल से में टाइम देखना होता है अचा दूसरा हम मान लीजे मैंने कपड़ा पर टेज किया और टेलर जो वरकर है उसके बेज दिया तो डिर आप कर देखना है कि हमने वहां से बेज दिया तो 16 अपरल को जो वरकर रिचीव क्या था वहां से उसे पैंट्शन बनाई और एक साल के अंदर वहां से वापस ना नहीं रहा है वही किसी को बेख बेख दिया जी अश्टू पे करकर आपको कहानी याद गिला देता हूं जो दो फीर के वर कांता है और आजम सुछा एक सब्सक्राइब करने देडव चाहिए सब्सक्राइब यहां प्रविद्ध करने के पास में यहां अपने पास रिसीव करने के पास कपड़ा तो जो भी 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 बेज़ा हम उसक्राइब लिया सकते हैं जब क्या है दिन वान ये कि अगर काइब लिए व्य में सब्सक्राइब आख नहीं होता एक तीन साल में तो इसे लिए अगे की बात हाँ जी एक पॉइंट यह वाला कि आप जो वरकर के प्लेश से कब बेसक्ते हैं तीन ने यह तो आप उसके प्लेश को अधिशनल ब्लेशिन दिखा लो हमारी इस question वह है ने दूसरा जो वरकर रजिस्टर्ड हो हमारी तो आम बेज सकते हैं भले उसको प्लेस को में प्लेस सकते हैं अगर आप किसी के यहां पर मशीन हैं यहां प्लेस अप्लाई होता है एक प्वाइंट और मजेदार है जो इसमें आपने पड़ा हुँआ तो तेरा पसंजर से कम वाले वहीकल का including driver जो तेरा पसंजर देखने होते हैं का credit नहीं मिलता हमारे इस question में से बोला तेरा पसंजर उसकी capacity है excluding driver तो फिर हमें credit मिल जाएगा तो आईए जर आप देखते हैं हम बाकी बचे हुए question को हां जी तो हमने चार्ट यहां पर बना कर देए रखा था तो हमने 16 अप्रेल को उसने जोवर का रेसी क्या डारेक्ट भीजवा दिया तो 16 अप्रेल से एक साल में या तो वापास आ जाना चाहिए या बेग जाना चाहिए उसके प्लेस को हमने एडिशन पेस नहीं दिखा रहा सब्सक्राइब है कोई बात नहीं ले ले सकता जो जो बेशने की बात नहीं है प्रेट लेने के लिए वह कोई रेलवन नहीं नहीं है ठीक है next VTPL को reverse करना पड़ेगा क्रेट क्योंकि इसने एक साल में वापस नहीं ले आया या फिर वाते पेज तो हमें रिवर्स नहीं करना यह सही है next VTPL नहीं बेज सकता अब इस तरफ देखें और कुछ डिटेल क्या है हमने इस तरफ देखें और कुछ डिटेल क्या है हमने एक नया मोटर वहिकल 13% excluding driver मतब तेरा प्लस एक चोधा हो गया तो तो तेरा ड्राइवर इंक्लूड करके देखना होता है तो फिर तेरा प्लस ज्यादा वाला इसका में क्रेंट मिल जाएगा यह हमने बारा लाग के पर्चेज करी है और इस पर जीए अश्टिक रिए वैसे जेनरली रेट 6-6-12% देरी करें लिए और हमने पुरानी मोटर वहिकल उसको देजी थी बदले में नहीं मोटर वहिकल दिया और कुछ पैसे दिया तो हमने बारा लाग में पर चाहिए लगेगा इसका में क्रेंट मिल जाएगा क्योंकि 13% इसके बाद हमने बहुबली यह इंस्टोल कर देर है धान रहे है हम कहां के थे व्痱 में अब एक से एक आय पर था कि यह प्ले सप्लाई निकालना था हमें फॉर्थ प्वाइंट में जो हमें बहुबल ने इंस्टॉल करी है तो यह सतारा बाना स्ट्राउग और चीज़ यह से लगिए अब हमसे मोटर वहीकल का क्रेड मिल देगा क्योंकि 13 से ज्यादा वला है आगे बढ़ते हैं वह इतना ही हमें करना था बाकी additional case scenario या इसके लाव additional case scenario है दस दस additional case scenario में इस bookland में दिये हैं जो स्ट्राइब के bookland में नहीं है प्लस आपकी RTP May 22, November 22, May 23, November 23 और May 24 में दो हैं वह हम अलग revision class में आपको देगे ठीक है थैंक्यू झालिया है आपको